cbse ने आप सभी का सैंपल पेपर है उसको रिलीज कर दिया। इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन के अंदर अगर हम लोग जाते हैं तो हमारा पोटेंशियल क्या करता है, डिक्रीज करता है। इस केस में आप लोग क्या करोगे, बोले सर यहां पे हम लोग इसको डेल की फॉर्म में लिख सकते हैं और डेल की फॉर्म में लिखोगे तो आपका काम हो जाए। ऑब्वियसली बात है सर, ये तो कांस्टेंट रहने वाला है, यानी कि इसके अंदर चेंज नॉट नेसेसरी है, तो बिल्कुल सही है, यानी कि ये तुम्हारा क्या है, एकदम करेक्ट कह रहा है, एकदम करेक्ट है। क्या फॉर्मूला होता है, बोले सर ये हो जाएगा K Q one divided by R one is equal to आप सभी का हो जाता है K Q two divided by R. Hello students, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगा कि आप लोग बहुत अच्छे हैं। तो मैं गजेंद्र शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं Adda247 CUT के इस प्लेटफॉर्म के ऊपर। सबसे पहले मैं आप सभी को बता देता हूं कि cbse ने आप सभी का सैंपल पेपर है उसको रिलीज कर दिया है। तो आज हम लोग उसी के लिए मिले कि कंप्लीट उसका डिटेल सोल्यूशन क्या होना चाहिए, किस तरीके से अगर आप लोग पेपर के अंदर बैठे हुए हैं तो आप लोगों को इसको अटेम्प्ट करना चाहिए जिससे आप लोगों को मैक्सिमम मार्क्स मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं, और सेशन अच्छा लगे तो इसको लाइक जरूर कीजिएगा। सबसे पहले मैं आप सभी को यहाँ पे बताना चाहूंगा कि इसकी मार्किंग स्कीम क्या कहती है। आप सभी को बता रखा है कि भैया मैक्सिमम मार्क्स आपके 70 हैं, टाइम अलॉटेड 3 घंटे का है। यहां पे आपको 33 क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड किए गए हैं, सारे क्वेश्चंस को करना कंपलसरी है। साथ ही साथ 5 सेक्शंस आप सभी को दिए गए हैं, ए बी सी डी ई, और उसके अलावा सारे सेक्शंस को करना मैंडेटरी है। और यहां पे आप लोगों को बोला गया है कि सेक्शन ए के अंदर टोटल 16 क्वेश्चंस है, 12 उसके अंदर एमसीक्यूज है, 4 असर्शन रीजन है और 1 मार्क्स का हर एक क्वेश्चन है। सेक्शन बी के अंदर हम लोग बात करेंगे तो 5 क्वेश्चंस है, 2 मार्क्स ईच है। और इसके बाद सेक्शन सी की मैं बात करता हूं तो 7 क्वेश्चन से 3 मार्क्स ईच आप सभी को देखने को मिलेंगे। सेक्शन डी की मैं बात करता हूं तो 2 केस बेस्ड स्टडी आप सभी को दे रखी है और 4 क्वेश्चंस, अ, 4 मार्क्स का ईच है, ठीक है। इसके अलावा सेक्शन ई की बात करते हैं तो टोटल 3 लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस आप दे रखे हैं जिनका 5 मार्क्स का ईच है। ये पूरा का पूरा है। साथ ही साथ इन्होंने बोला है कि यार यहां पे आप लोगों को there is no overall choice, however and आप लोगों को internal choice has been provided in 1 question in section B, 1 question in section C, 1 question in each CBQ, यानी कि आप लोगों का केस बेस्ड स्टडी क्वेश्चंस जो हैं डी सेक्शन के अंदर उसके अंदर, और, और उसके अलावा all 3 questions in section E. You have to attempt only one of the choice in such questions. Use of calculator is not allowed. यानी कि सर आप लोगों की सारे इंस्ट्रक्शंस हैं जो हमने पढ़ ली हैं। अब चलते हैं सवालों के सिलसिले की तरफ कि सर सवालों के अंदर क्या करना चाहिए, किस तरीके से। तो सबसे पहले पहला सवाल आप सभी के सामने आ गया है। देखो यार, इस सवाल की अगर हम लोग बात करते हैं ना तो बेसिकली आप लोगों को इलेक्ट्रिक फील्ड और जो पोटेंशियल है ना उसके बीच की रिलेशनशिप की बात इसके अंदर आप सभी से की गई है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन के अंदर अगर हम लोग जाते हैं तो हमारा पोटेंशियल क्या करता है, डिक्रीज करता है। अगर ये चीज है तो यहां पे आपको क्या बोला गया, पढ़िए, बोला गया कि uniform electric field pointed in positive x direction. तो आप लोगों को बोला गया कि अगर ये आप लोगों का यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है जो आप लोगों को एक्स डायरेक्शन के अंदर बताया गया है, तो ये आप लोगों ने देख लिया भैया यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म है तो यूनिफॉर्म होना चाहिए, ठीक है जी। अगर ये यूनिफॉर्म है तो हमने ये बोल दिया। अब यहां पे क्या बोला गया सुनिए, यहां पे आप लोगों को बोला गया है कि exist in a region let आप A be the origin, ठीक है, ए क्या है, ओरिजिन के आसपास है यहाँ पे, ठीक है, मैंने बोल दिया कि यहाँ से ओरिजिन है तो ए मैंने यहाँ पे रख दिया, ठीक है। बोला गया कि B be the point on the X axis at X बराबर वन सेंटीमीटर, तो कहीं भी है उसको आप लोग मान लीजिए बी एक्स इस पे है, और C be point on the Y axis at plus Y जो आपका है ना प्लस वन सेंटीमीटर का है, तो then the potential at the point A B C satisfy. अब मुझे एक चीज बताइए, आप लोगों को पता होना चाहिए कि जब भी आप लोग इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन के अंदर जाते हैं, आप मुझे बताइए जब भी इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन के अंदर जाएँगे आपका पोटेंशियल क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, ठीक है जी। अगर डिक्रीज करेगा तो मुझे बताइए, आप लोग जानते हो कि सर देखो एक तो आप लोगों का वाई एक्सिस के ऊपर है जो आपको बोला गया कौन सा, जो आपको वाई वो जो पॉइंट बोला गया है यानी कि कौन सा सी पॉइंट है, ठीक है। दूसरा आप लोगों का यहां पे कहीं पे है, ठीक है, यहाँ पे मान लो कहीं पे भी एक ले लो, उठा लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहाँ पे मैंने मान लिया बी पॉइंट है, ठीक है। अगर ऐसा है तो मेरे को एक चीज बताइए, आप देखो सी से आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ही नहीं है क्योंकि सर वो तो परपेंडिकुलर टू दी जो सरफेस है। अब यहां पे आती है ए और बी की बात। अब आप मुझे बताइए ए के कंपैरिजन में बी दूर है, यानी कि सर अगर आप लोग इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन के अंदर जाएंगे तो पोटेंशियल क्या होगा, डिक्रीज होगा, यानी कि बी का जो पोटेंशियल होगा एज कंपेयर टू ए कम होगा। यानी कि आप लोग सीधा सीधा कहोगे कि भैया यहां पे वी जो है वी ए है वो ज्यादा है एज कंपेयर टू वीबी, क्योंकि वीबी का पोटेंशियल कम होगा एज कंपेयर टू वीए। आगे अगर हम लोग अगले सवाल की तरफ चलते हैं तो अगला सवाल क्या कह रहा है उसकी तरफ आइए। अगला सवाल आपके सामने आ गया है, इसको देखते हैं। यहां पे ये सवाल बहुत प्यारा है बेटा, इसको भी आप लोग देखिए, समझने की कोशिश करिएगा। बोला गया है कि conducting wire connects two charge conducting sphere such that they attain equilibrium with respect to each other. अब इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होता है, बोला सर दोनों का पोटेंशियल क्या होगा, बराबर होगा। तो मैं सिंपली यहाँ पे पहले पोटेंशियल की बात कर लेता हूं। भैया वी ए बराबर क्या होगा, we one बराबर क्या हो जाएगा, we to हो जाएगा, ठीक है। आगे बोला गया है कि with respect to each other the distance of the separation between two sphere is very large as compare to either of their radii. तो मतलब दोनों की डिस्टेंस ज्यादा है रेडियस से, तो रेडियस के कंपैरिजन में ज्यादा है तो ऑब्वियसली बात है, ये तो आपको पता ही है। अब यहां पे बोला गया कि the ratio of the magnitude of the electric field at the surfaces of two spheres. अब आपको बोला गया है कि रेशियो बताइए इलेक्ट्रिक फील्ड का, यानी कि आपको पता है E one by E two की बात आप सभी से की गई है, बोलो ठीक है। अब मुझे बताइए यहाँ पे बोला गया है टू चार्ज है, अब दोनों का चार्ज उसने यहाँ पे अलग अलग बताया। भैया यहाँ पे उन्होंने बोल देते अगर वो सिमिलर करवाना चाहते हैं तो आप सभी को बोल देते, लेकिन यहाँ पे क्या है दोनों अलग अलग है। अगर अलग अलग है तो आपको पता होना चाहिए कि सर यहां पे अगर मैं पोटेंशियल की बात करता हूं तो किसी भी पॉइंट के ऊपर आप लोग पोटेंशियल निकालते हो, क्या फॉर्मूला होता है, बोलो सर ये हो जाएगा K Q one divided by R one is equal to आप सभी का हो जाता है K Q two divided by R two आप सभी का हो जाता है। अगर यहां से आप लोग निकालना चाहते हो Q one by Q two का रेशियो अगर मैं यहां से निकालना चाहता हूं तो क्या हो जाएगा, देखो भैया के से के कट गया तो ये आ जाएगा क्यू टू यहाँ जाएगा तो ये आ जाएगा आपका R one by R two, ठीक है जी, R one by R two है तो ये आप लोगों का Q one by Q two का रेशियो बन गया है। मैंने बोला ठीक है। अब सबसे बड़ी बात की तरफ आइए, मुझे बताइए, आपने ये तो देख लिया है कि यार किसी भी पॉइंट के ऊपर पोटेंशियल कितना होता है। अगर मैं यही चीज कहूं कि यार किसी भी पॉइंट के ऊपर इलेक्ट्रिक फील्ड अगर आप लोग देखना चाहते हो तो कितना होता है, बोलो sir K Q by R square, बोलो हाँ या ना, K Q by R square. अगर मैं किसी भी पॉइंट के ऊपर बात करता हूं तो ये क्या हो जाएगा, K Q by R square. तो यहां पे अगर मैं ई की बात करता हूं तो कितना हो जाता है, बोलो sir E is equal to हो जाएगा के क्यू बाई आर स्क्वायर, बोलो हाँ या ना। अगर मैं यहाँ पे ई वन की बात कर रहा हूं तो ये कितना हो जाएगा, बोलो sir K Q one by R one का स्क्वायर, ठीक है। ई टू की बात करोगे कितना हो जाएगा, बोलो सर ये हो जाएगा K Q one divided by R, Q two divided by R two का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। दोनों का डिवाइड करो क्योंकि आपको मैग्नीट्यूड्स का रेशियो पूछा गया है, तो यहां से आप सभी बोलोगे कि K Q one by R one का स्क्वायर हो जाएगा, इनटू में हो जाएगा are to का स्क्वायर डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, के क्यू टू आप सभी का हो जाएगा। भैया के से के चला जाएगा। अब यहां पे देखो क्या बन गया, बोलो सर यहां पे देखो ये हो जाएगा Q one by Q two और इनटू में कितना हो जाएगा बेटा, इनटू में आप सभी का हो जाएगा ये are to का स्क्वायर डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, आर वन का स्क्वायर। तो भैया इन दोनों का रेशियो की बात करोगे क्या हो जाएगा, R one by R two आप सभी का हो जाएगा, इनटू में क्या हो जाएगा, are to का square divided by R one का स्क्वायर। तो भैया एक से एक गया, एक से एक गया, यानी कि सर ये आ जाएगा R two by R one आप सभी का आ जाएगा, जो ही आप सभी से पूछा गया, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बी आप लोगों का इसके लिए करेक्ट हो जाएगा। सवाल को अच्छे से करना जरूरी है बेटा, क्यों? क्योंकि देखो हर एक कॉन्सेप्ट आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो आप लोगों को यहाँ पे इक्विलिब्रियम की कंडीशन बोली गई है, तो भैया एक की वजह से जो पोटेंशियल है वो दूसरे की वजह से जो पोटेंशियल होगा उस पॉइंट के ऊपर, वो दोनों के दोनों क्या कर रहे होंगे, उसको इक्विलेट कर रहे होंगे, तब जाके। क्योंकि आपने देखा होगा कि घरों के अंदर भी अगर मैं बाल्टी की बात करता हूं तो एक बाल्टी से दूसरी बाल्टी के अंदर अगर पानी आपको लेना है तो एक में ज्यादा होना पड़ेगा, एक में कम। अदरवाइज इक्विलिब्रियम का मतलब क्या होता है, ना तो इधर से फ्लो हो रहा है ना इधर से, वो बिल्कुल क्या है, स्टेबल है आप सभी का। तो ये आप लोगों ने दूसरा क्वेश्चन कर लिया। अब चलते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है, ये बोला गया कि long straight wire of this circular cross sectional area radius A carries a steady current I. The current is uniformly distributed across it cross section, ठीक है। The ratio of the magnitude of the magnetic field at a point A by two above the surface of the wire to the that of point A by two below the surface. अब देखो अगर आप लोगों को याद हो, यहां पे दो कंडीशंस बन रही हैं, क्या बन रही हैं, दो कंडीशंस बन रही हैं और सर्कुलर क्रॉस सेक्शन की बात की गई है। तो मेरे भैया दो कंडीशन बन रही है, कौन सी बन रही है, बोलो सर यहां पे आपको बोला गया है, देखो क्या बोला गया है कि a point A by two above the surface, यानी कि अबव the surface है, यानी कि एक तो बन रही है तुम्हारी आउटर सरफेस का, ठीक है जी, क्या बन रहा है, आउटर सरफेस पे बन रहा है, यानी कि आउटर सरफेस की अगर बात करोगे तो आप जानते हो कि भैया मैग्नेटिक फील्ड का रेशियो क्या होता है। अगर मैं मैग्नेटिक फील्ड की मैग्नीट्यूड की बात करता हूं तो बी is equal to क्या होता है, mu naught I divided by कितना हो जाता है बेटा, टू पाई आर आपका हो जाएगा, बोलो हाँ या ना।
टू पाई आर हो जाएगा। अगर मैं बाहर की बात करता हूं क्या हो जाएगा, टू पाई आर आपका हो जाएगा, ठीक है। और अगर मैं यहां पे बात करता हूं कहां की, बोलो सर अबव द सरफेस की बात कर रहे हो, इसके अलावा अगर मैं यहां पे बात कर रहा हूं कि सर बिलो द सरफेस की बात है, बिलो द सरफेस की बात होती है तो आपको पता है बिलो, बिलो का मतलब क्या होता है, इनर सरफेस की बात कर रहे हो। किसकी बात कर रहे हो, इनर सरफेस की बात आप लोग कर रहे हो। तो इनर सरफेस के लिए क्या होता है, बोलो sir B is directly mu naught I directly proportional to R divided by क्या हो जाएगा, टू पाई कैपिटल आर का स्क्वायर। ये तुम्हारे पास आ जाता है। बोलो हाँ या ना, कैपिटल आर का स्क्वायर आप सभी के पास आ जाता है। अगर ये आप सभी के सामने आ जाता है तो अब देखिए क्या हुआ। बोलो भैया मेरे एक चीज मुझे बताइए, अगर मैं यहां पे बात कर रहा हूं आर की, तो भाई ये आर क्या होता है, उस पॉइंट की डिस्टेंस है, यानी कि एक्चुअली में ये आर क्या हो जाएगा यहां पे ए प्लस में ए बाई टू, क्यों, क्योंकि रेडियस की बात की है तो ए प्लस में ए बाई टू यानी कि सर ये हो जाएगा थ्री ए बाई टू, ठीक है जी, मान लिया है थ्री ए बाई टू। इसकी बात करोगे तो ये आर जो होगा, ये तो आर है, रेडियस है, तो ये तो आर की जगह क्या आ जाएगा, ए आ जाएगा यहाँ पे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और अगर स्मॉल are की बात करोगे तो ये हो जाएगा A minus A by two, ठीक है, A minus A by two हो जाएगा, तो यहां से आ जाएगा ए बाई टू, ठीक है, ए बाई टू आप सभी का आ गया। तो रख दीजिए इसके अंदर, आपसे रेशियो ही तो पूछा गया है, तो यहां पे आपका हो जाएगा भैया mu naught I divided by कितना हो जाएगा टू पाई, और स्मॉल are का मतलब क्या हो जाएगा, बोलो सर थ्री ए ऊपर जाएगा टू, तो ये आ जाएगा two mu naught I divided by six pi A. बोलो हाँ या ना, किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर नहीं होनी चाहिए तो अब यहां पे रख लीजिए। बोलो सर क्या हो जाएगा, बोलो सर ये हो जाएगा यहाँ पे म्यू नॉट I, R की जगह क्या आ जाएगा ए बाई टू, तो ए बाई टू आपका यहाँ आ जाएगा टू और इंटू में क्या हो जाएगा टू पाई, और ये कितना हो जाएगा, बोलो सर ये हो जाएगा आर, तो ए का स्क्वायर, ठीक है जी, ए का स्क्वायर। अगर ये कंडीशन है तो यहां से देखिए इस ए से ये ए कट गया, सीधा सीधा कितना बच गया भैया mu naught I divided by कितना हो जाएगा फोर पाई, ठीक है। अगर यहां से तुम देखोगे तो इससे काट दो, ये ये कट जाएगा तीन बार, तीन बार जाएगा और ऊपर नीचे क्या आ जाएगा ए आ जाएगा, इसमें नीचे ए आ जाएगा ना क्योंकि ए स्क्वायर था, ठीक है। अब यहां से इसको सॉल्व करोगे आप सभी तो क्या आ जाएगा भैया mu naught I divided by three pi A आपका हो जाएगा। तो इन दोनों का ही रेशियो पूछा है, यानी कि इसको ए वन बी वन मान लीजिए, इसको बी टू मान लीजिए, इन दोनों का ही तो रेशियो आप सभी से पूछा गया है। अगर इन दोनों का ही रेशियो आप सभी से पूछा गया है तो बस अब कुछ नहीं है, काटा पीटी करनी है और काम हमारा बन जाएगा। कैसे, बोला भैया B one by B two आप सभी को करनी है तो सीधा सीधा काटा पीटी करनी पड़ेगी। यह आपका हो जाएगा mu naught I divided by three pi A आपका हो जाएगा और इनटू में आप सभी का हो जाएगा, यहां पे उल्टा लेके जाओगे तो four pi A divided by mu naught I, ठीक है जी। यहां से अगर इसको आपको सॉल्व करना है तो देखिए मेरे भैया क्या हो जाएगा, इससे ये कैंसिल आउट हो गया, इससे पाई ए से पाई ए गया, ये आपका आ जाएगा फोर एस टू थ्री, कितना आ जाएगा फोर बाई थ्री आप सभी का आंसर आ जाएगा, जो आपका रेशो है, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या आ गया बेटा यहां पे आप लोगों का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो C is the right answer regarding this question. समझ में आ गया होगा, कोई ऐसा है जिसको नहीं समझ में आया तो सी आप लोगों का क्या है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। I hope कि आपको देखो एक एक सवाल समझ में आ रहा होगा। मैं आपको ज्यादा तेजी से इसलिए नहीं करा रहा क्योंकि आपको कॉन्सेप्ट जानना जरूरी है, और जब एक बार कॉन्सेप्ट आपने सीख लिया ना फिर कोई दिक्कत नहीं आती है। चलिए आइए अगला सवाल। अगला सवाल में बोला गया कि the diffraction effect can be observed. भैया वेव नेचर की बात है तो दोनों में आप लोग बता सकते हो किसके अंदर, देखो साउंड में, इसमें साउंड वेव में, लाइट वेव में हो सकता है, यानी कि आप लोग दोनों के अंदर आप सभी इसको बता सकते हो, ठीक है जी, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि आप लोग डिफ्रैक्शन देखते हो, इंटरफेरेंस देखते हो, तो भैया आप लोग साउंड भी तो वेव की फॉर्म में होता है, लाइट की बात आप लोग करते हो तो दो पॉइंट्स के ऊपर मानते हो कि किसी सोर्स से आप लोगों ने वेव को देखा है, तो यार sound wave as well as तुम्हारा लाइट वेव दोनों के लिए आप लोगों का क्या है ये होता है, ठीक है। अब चलिए अगला सवाल। अगला सवाल थोड़ा सा ट्रिकी है जहां पे आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। अब यहां पे ये इसके अंदर देखो, ये मैंने मेरी पेड क्लासेस के अंदर बहुत ज्यादा ऐसे सवाल कराए गए हैं, क्योंकि यहां पे देखो आपको क्या बोला गया है, डिस्प्लेसमेंट करंट का कॉन्सेप्ट में आपको पैरेलल प्लेट कैपेसिटर को क्या कर दिया गया है, इंट्रोड्यूस कर दिया गया है, और उसके बेसिस पे आप सभी से सवाल पूछ रहा है। तो आप देखिए, आप मेरे को बताइए, आप सभी जानते हो कि अगर मैं आईडी की बात करता हूं, सिंपली अगर मैं आईडी की बात करता हूं तो क्या होता है, बोला sir epsilon naught D phi E by D T आप सभी का हो गया। बोला बिल्कुल ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है, मान गए। लेकिन सबसे बड़ी बात, इस सवाल को एक बार पढ़ोगे तो आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। क्या देखो, बोला गया कि capacitor consist of the two parallel plate with an area of cross section of, ये आपका एरिया क्रॉस सेक्शन दे रखा है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना दे रखा है, बोला सर 0.001 मीटर स्क्वायर है, ठीक है। आगे बोला गया है कि separated by a distance of इतनी, तो भैया डिस्टेंस भी आप सभी को दे रखी है, अगर डिस्टेंस दे रखी है तो इसका मतलब क्या हुआ, बोला सर इसका मतलब ये है कि यहां पे जो ये आपको फॉर्मूला दे रखा है ना, इससे काम नहीं चलेगा, कुछ और लगाना पड़ेगा। If the voltage across the plate varies at the rate of, यानी कि आपसे बोला गया है कि वोल्टेज आपका क्या कर रहा है, वेरी कर रहा है। अगर वोल्टेज वेरी कर रहा है किस रेट से, ten to power eight volt per second से, तो आपसे पूछा गया then the value of displacement current through the capacitor. अब देखो सबसे बड़ी कहानी ये आएगी कि सर यहां पे तो कुछ और ही दे रखा है, डिस्प्लेसमेंट में हमने कुछ और पढ़ा है। तो अगर मैं आपको याद दिलाऊं, मैंने आपको बताया था ना कि इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी की बात की जाती है। किसकी बात की जाती है? इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी की जब बात की जाती है तो आप सभी जानते हो कि आईडी बराबर किसके हो जाता है, आईसी, यानी कि कंडक्शन करंट के बराबर हो जाता है। बोलो हाँ है ना। तो आप बोलोगे क्या हो जाता है, बोलो sir ID is equal to किसके हो जाता है, बोलो सर आईसी के बराबर हो जाता है, जो आपका कंडक्शन करंट होता है। और आप जानते हो कंडक्शन करंट जो है इसको क्या लिखते हो, बोलो सर डीक्यू बाई डीटी आप लोग लिखते हो, और डीक्यू बाई डीटी है तो आप जानते हो क्यू बराबर क्या होता है, सीवी आप सभी का होता है। अगर क्यू बराबर सीवी है तो आप मुझे बताइए सी और वी की बात करोगे तो यहां पे चेंज किसके अंदर आ रहा है, वोल्टेज के अंदर आ रहा है। क्लियर कट बोला गया है the rate of voltage varies with the rate of इतनी इतनी। तो अगर चेंज इसके अंदर आ रही है यानी कि कैपेसिटर आप सभी का क्या है, आ, कोई वैल्यू चेंज नहीं हो रही है, तो ये आपका हो जाएगा dv by D T C के जी। तो इसको क्या लिख सकते हो, बोलो sir C dV by D T आप सभी लिख सकते हो। और सी की अगर मैं बात करूंगा क्या होता है, epsilon naught A by D, और ये क्या हो जाएगा डीवी बाई डी टी। तो ये कॉन्सेप्ट एक और आप सभी का है बेटा। देखो कई बार आपको वो हो सकता है कि फ्लक्स की वैल्यू को रखवा के सॉल्व करवा दे, एप्सिलॉन not a करवा दे, या फिर ई की वैल्यू को रखवा दे कि भैया सिग्मा अपॉन आप लोगों को क्या लेना है, एप्सिलॉन not लेके सॉल्व करना है। तो वो कई बार अलग अलग तरीके से आप सभी को इस सवाल को दे देता है। तो अगर वो इस तरीके से दे रहा है तो आपको उसके कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा। अगर है तो आइए अब इसकी वैल्यूज को रख लेते हैं। एप्सिलॉन not की वैल्यू क्या होती है, बोला sir 8.85 into ten to power minus twelve है, और यहां पे कितना आ जाएगा इंटू एरिया। एरिया की बात करोगे तो सीधा सीधा क्या दे रखा है, बोला देखो मैं इसको एक काम करता हूं ना, इसको लिख सकता हूं one into ten to power minus three, क्या दिक्कत है किसी को, one into ten to power minus three लिख दूं, किसी को प्रॉब्लम नहीं आएगी। और डिवाइडेड बाई अगर मैं करता हूं तो इसको लिख देता हूं one into ten to power four, ten to power minus four, और इंटू में क्या हो जाएगा, किस रेट से चल रहा है, बोला sir ten to power eight. अब ये तो कंफर्म है, देखो यहां से वन वन है, ये तो कंफर्म है कि आपका जो आंसर आने वाला है ना वो 8.85 की फॉर्म में आने वाला है। यानी कि जो ये दो ऑप्शंस आप सभी को दे रखे हैं ये तो खत्म है, ये दोनों तो खत्म है, या तो ए आएगा या तो बी आएगा, या तो पावर माइनस थ्री आएगी या पावर माइनस फोर आएगा। तो अब देखते हैं क्या है। देखो अगर इसको ऊपर लेके जाओगे, अगर इसको ऊपर लेके जाओगे तो प्लस का होगा, प्लस का होगा तो आठ ये चार ये बारह हो गया, और माइनस माइनस की बात करोगे तो माइनस का बारह माइनस का तीन माइनस पंद्रह, तो 12 अगर ये है 15 वो है, तो सीधा सीधा आप समझ जाओगे कि भैया ये कितना आ जाएगा 8.85 into ten to power minus three आप सभी का है, और क्या आ रही है तुम्हारा करंट आ रहा है, यानी कि एम्पियर के अंदर ये वैल्यू आ जाएगी। तो इस तरीके से आप लोग इसको कर पाओगे। तो 8.85 into ten to power minus three. देखो यहां पे हो सकता है बेटा कि कोई कैलकुलेशन ज्यादा बड़ी आएगी तो मैं कैलकुलेटर की हेल्प से कर दूंगा। क्यों? क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप लोगों का टाइम ज्यादा लगे, मैं ये चाहता हूं कि तुम ज्यादा चीजों को सीख पाए कम टाइम के अंदर, ठीक है जी। तो यहां से आप लोग बोलोगे क्या आ गया है, ए आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा रिगार्डिंग this. अब चलते हैं एक तगड़े सवाल पे, ये भी बहुत प्यारा सवाल है, पढ़िए। बोला गया कि इन सीरीज एलसीआर सर्किट की बात की गई है। किसकी बात की गई बेटा? सीरीज एलसीआर सर्किट की बात की गई है। और जब सीरीज एलसीआर सर्किट की बात की गई है तो इसको थोड़ा सा समझना पड़ेगा हम लोगों को, जिससे थोड़ा सा आइडिया चीजों के बारे में हम लोगों को लग जाए, ठीक है जी। चीजों के बारे में क्या है, आइडिया लग जाए। तो चलिए अब देखते हैं इस सवाल को कि सर बोला क्या गया है इस सवाल के अंदर, जिससे आप लोग चीजों को बहुत आसानी से समझ पाए। तो सबसे पहले देखो बोला गया है in a series LCR circuit. भैया देखो एलसीआर सर्किट की जब भी बात की जाती है तो आपको दो तीन चीजें दिमाग में आना चाहिए, जेड, वी और जो आपका बाकी और डेटा होता है। अब यहां पे बोला गया कि the voltage across the resistor, capacitor and inductor is 10 volt. अगर भैया वोल्टेज आपका सेम है, मैं सिंपल बोलूंगा, अगर वोल्टेज आपका सेम है तो ऑब्वियसली बात है कि सिंपल आप लोग क्या बोलोगे, बोलो सर वोल्टेज अगर सेम कर रहा है, मैं बोलता हूं कि रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो बराबर किसके है, कैपेसिटर के, किसके नहीं, कैपेसिटर के बराबर किसके है, बोले सर इंडक्टर के, इंडक्टेंस बोलोगे, ठीक है जी, वोल्टेज इंडक्टेंस की बात है, ठीक है।
ये कितना दे रखा है, 10 वोल्ट दे रखा है। मैंने बोला ठीक है, 10 वोल्ट दे रखा है। अब मेरे भैया मुझे एक चीज समझा दोगे आप लोग? मैंने बोला सर क्या समझा देंगे आप, मुझे एक चीज सिंपल मुझे बताइए। अगर मैं यहां पे आपको बात करूं, देखो आई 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 है सब में, अब आप मुझे बताइए सीरीज के अंदर लिखा हुआ तो आई तो करंट सेम होगा, यानी कि अगर करंट सेम है तो ऑब्वियसली बात है रजिस्टर की वैल्यू आप लोगों की क्या होगी, सबके बराबर होगी। यानी कि हम लोग बोलेंगे कि यहां पे आपका आर एक्सएल और एक्स सी है, इनकी वैल्यू भी बराबर होगी, बोलो हाँ है ना। और इनकी वैल्यू मैं मान लेता हूं कितनी है, आर, कितनी मान लेता हूं आर, किसी को दिक्कत नहीं आने वाली। क्यों? ऑब्वियसली बात है क्योंकि सर यहां पे हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि देखो आप इसको लिखोगे क्या लिखोगे, I R, ठीक है जी, I R लिखोगे, इसको क्या लिखोगे, आई एक्स सी लिखोगे, इसको क्या लिखोगे, आई एक्स एल लिखोगे, बोलो हाँ है ना। तो आई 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 तो तीनों में है ना यार, और करंट सेम है, तो बाकी जो आर है, एक्सएल है, एक्सी है, तो मैं मान सकता हूं कि आर है, बात खत्म, कोई दिक्कत नहीं आएगी। मैंने बोला ठीक है, अगर जेड की वैल्यू निकालनी है तो जेड is equal to क्या होता है, बोला सर अंडर रूट का आर स्क्वायर प्लस में एक्सएल माइनस एक्सी का क्या हो जाता है बेटा स्क्वायर, और आपकी जब दोनों वैल्यू बराबर है, यानी कि सर सीधा सीधा हमें समझ में आ गया रेजोनेंस की बात कर रहा है, तो ये कंडीशन कौन सी आ गई है, रेजोनेंस की कंडीशन है, जेड बराबर आर है, ठीक है जी। अब सबसे बड़ी बात की तरफ आओ, इसने बोला गया है if the capacitor is short circuited then the voltage across the inductor will be. अब आपने बोला कैपेसिटर को आप लोग शॉर्ट सर्किट कर रहे हो, तो इसका मतलब क्या हुआ कि कैपेसिटर से करंट है वो सीधा पास कर जाएगा, यही बात है। बोलो शॉर्ट सर्किट कर रहे हो, ठीक है जी। अब बात आती है फिर कौन कौन बचा आपके पास, बोला सर एक तो इंडक्टर बचा है और एक रजिस्टर बचा है, उसके बेसिस पर आप चीजें निकाल लो। तो मुझे क्या पूछा गया है, मुझसे पूछा गया induct capacitor short circuit then voltage across inductor. तो वोल्टेज अक्रॉस इंडक्टर की बात की है तो क्या होता है, बोला सर आई क्या हो जाएगा, आई, और अब क्या हो जाएगा, I dash हो जाएगा क्योंकि चेंज हो रहा है करंट, एक्सएल हो जाएगा, क्यों, क्योंकि अब तो दो ही चीजें बची है ना। अब मुझे बताइए क्या लिखोगे इसको, बोलो सर यहां पे देखो अब दो चीजें बची हुई हैं, तो z is equal to क्या हो जाएगा, बोलो सर ये हो जाएगा आर स्क्वायर और दूसरा भी क्या हो जाएगा आर स्क्वायर। तो सीधा सीधा क्या लिखोगे, बोलो सर अंडर रूट के अंदर टू, क्योंकि दो, दो आर स्क्वायर हो जाएगा अंडर रूट के अंदर टू और बाहर आ जाएगा आर, तो z की वैल्यू क्या आ जाएगी अंडर रूट टू आर, ठीक है। ये तो तेरे पास z की वैल्यू आ गई। अब और किसकी वैल्यू निकालनी है, बोलो सर अब हम लोग अगर बात करें तो और क्या निकाल सकते हैं। मैंने बोला यार सिंपली I dash क्या होगा, I dash की बात करोगे तो भैया वोल्टेज डिवाइडेड बाई जेड होगा, बोलो हाँ है ना। अगर I dash की बात करोगे, करंट की बात करोगे तो एक तरीके से ये क्या है, बोलो सर एक तरीके से एक रेजिस्टेंस ही तो है, बोलो बिल्कुल ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा वोल्टेज, वोल्टेज कितना है दस है, डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा अंडर रूट के अंदर टू are. बोलेंगे सर दस कहां से आया, अरे भाई अभी तो आपने देखा voltage across resistance, voltage across capacitor, voltage across inductor कितना दे रखा है, दस दे रखा है, सीधा सीधा दे रखा है। अगर दस दे रखा है तो कर दीजिए दस अंडर रूट का कितना हो जाएगा बेटा टू इंटू में आर इंटू में क्या हो जाएगा कैपिटल आर। क्यों, क्योंकि एक्सएल की वैल्यू आपको आर है, आर से आर चला जाएगा, कितना आ जाएगा बेटा दस बटे में अंडर रूट टू, और ये तुम्हारा आ जाता है वोल्ट, अंडर रूट टू वोल्ट आपका आ जाएगा। जो आपका आंसर है कौन सा आ गया भाई, देखो हाँ ये सी ऑप्शन आप सभी का बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा रिगार्डिंग this.
तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अगर इसको सॉल्व करते हो, अदरवाइज क्या है ये वैसे की वैसे हो जाएगा। बोलो है ना। अब चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल को देखते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। यह सवाल आपके सामने है, इस सवाल को देखिए और मुझे बताइए कि यहां पे देखो पता है क्या बोला गया है, यहां पे बोला गया है कि आप लोगों के सोर्सेस कौन-कौन से हैं उनकी बात की गई है। बस यहां पे आप लोगों को सोर्सेस की बात की गई है और आपको सोर्सेस को समझने की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। अगर मैं यहां पे बात करूं, देखो यहां पे बोला गया कॉलम विथ को कॉलम टू से क्या करिए, आप कनेक्ट करके सॉल्व करिए। कॉलम वन को कॉलम टू से क्या क्या चीजें रिलेशन दे रखी है। तो सबसे पहले देखिए, अगर मैं माइक्रोवेव्स की बात करता हूं तो इतना तो आपको पता होना चाहिए कि अगर मैं माइक्रोवेव्स की बात करता हूं तो ये हमारे किससे होती है, या तो मैग्नेट्रॉन से या फिर ये रहा क्लिस्ट्रॉन वॉल्व से, ठीक है। अगर मैं लाइट की बात करता हूं तो किसकी वजह से होती है, बोला सर वाइब्रेशन ऑफ, अ, किसकी बात है, नहीं नहीं लाइट की बात करेंगे तो लाइट तो कब होगा, बोला सर इलेक्ट्रॉन है जो मूव करेगा ऊपर से नीचे की तरफ, तो यानी कि सर इसका क्या हो जाएगा, सी का क्या हो जाएगा थ्री। भैया आप जानते हो ना लाइट कब मिलती है, बोले सर या तो वो ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है तो रिलीज करेगा, रिलीज करेगा तो आप लोगों को कोई ना कोई स्पेक्ट्रम मिलेगा। अब यहां पे आ गया है, बोला सर देखो थ्री का क्यू हो गया है और यहां पे देखोगे थ्री का एस है, थ्री का एस है, ये खत्म, ये खत्म, ये खत्म, तो भैया इसको क्यू मान लीजिए, ये कितना है बी, तो बी आप सभी का आंसर हो जाएगा। तो B is the right answer regarding this, ठीक है। बाकी आपको पता ही है कि इंफ्रारेड की बात करते हैं तो आप लोगों का क्या आ जाएगा, इंफ्रारेड की बात करेंगे तो मॉलिक्यूल्स की आ जाएगी और रेडियो की बात करेंगे तो ये आपके सामने। अगला सवाल रेडियो की क्या आ जाएगा, टू का क्या हो जाएगा पी और ए का क्या हो जाएगा एस, ठीक है। अगला सवाल है ये, ये थोड़ा सा अच्छा सवाल है। देखो यार आपको यहाँ पे एक चीज पता होनी चाहिए, ये किसके लिए दिया गया है उसको समझ लीजिएगा। आपको मैं सिर्फ देखो आप लोगों को यहाँ पे बोला गया कि डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच, यार देखो किसकी बात की गई, डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच की बात है। अगर क्लोजेस्ट अप्रोच की बात करते हो तो आप लोग क्या लिखते हो, बोला sir two K Z E square divided by kinetic energy. अगर मैं सिंपल लिखता हूं तो किसकी बात की गई है, बोला सर यहाँ पे लिखा हुआ है क्लोजेस्ट अप्रोच की बात की गई है। किसकी बात की गई है बेटा, क्लोजेस्ट अप्रोच की बात की गई है। अगर ये क्लोजेस्ट अप्रोच की बात की गई है तो क्या हो जाएगा, बोलो सर क्लोजेस्ट अप्रोच को अगर मैं देखना चाहता हूं तो ये हमारा क्या हो जाएगा, क्लोजेस्ट अप्रोच की बात है, ठीक है। अगर क्लोजेस्ट अप्रोच है तो आइए देख लेते हैं क्या होता है क्लोजेस्ट अप्रोच। बोले सर क्लोजेस्ट अप्रोच हम लोग ये देखते हैं कि जब हम लोग अल्फा पार्टिकल को मूव करा रहे हैं तो वो न्यूक्लियस के कितने नजदीक जाता है, वो जो छोटी सी डिस्टेंस बचती है उसको हम लोग बोलते हैं क्लोजेस्ट अप्रोच। तो ये क्या हो जाती है, ये आप लोगों की होती है two K Z E square divided by क्या हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी, ठीक है जी। क्या हो जाएगा, two K Z two K Z E square divided by kinetic energy. और काइनेटिक एनर्जी और इसकी बात करोगे, देखो क्या यहाँ पे दो चेंज हो सकता है, नहीं। क्या के चेंज हो सकता है, नहीं। जेड भी नहीं हो सकता, ई भी नहीं हो सकता। तो काइनेटिक एनर्जी की बात करोगे तो ये क्या होती है, हाफ एम we square. क्या होती है, हाफ एम we square. अगर हाफ एम we square है तो आप लोग बोलोगे अगर इसको क्लोजेस्ट अप्रोच को अगर मैं डी से लिख देता हूं तो क्या हो जाएगा, बोलो sir D is inversely proportional हो जाएगा we square के। क्यों? क्योंकि बाकी चीज चेंज नहीं हो सकती, सिर्फ यहां पे we change हो सकता है कि तुम कितनी तेजी से उसकी वेलोसिटी जो है ना उस पर बात कर सकते हो, ठीक है। अब बोला गया है पढ़िए, the closest approach of the an alpha particle is D. अगर मैं इसकी बात करता हूं क्या दे रखा है अल्फा पार्टिकल की, अगर मैं बात करता हूं क्या दे रखा है बेटा, डी आप सभी को दे रखा है। और when it move with the speed v towards a nucleus, यानी कि जब आपने क्लोजेस्ट डिस्टेंस की बात कर रहे हो तो डी है, जब आप क्या कर रहे हो वी से ट्रेवल कर रहे हो, यानी कि सर अगर मैं डी वन को यहां पे बोल देता हूं, डी वन, डी वन है, है ना, डी वन है, थोड़ी देर के लिए मैं इसको बोल रहा हूँ, ठीक है, डी वन, डी वन हो गया, या फिर मैं आपको इसको बोल देता हूँ कि भैया डी है तो डी के केस में कितना हो जाएगा, इसको प्रोपोर्शनलिटी को हटा के मैं वन अपॉन में क्या लिख रहा हूँ, वी लिख रहा हूँ, ठीक है, किसी को दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है, ओके। या फिर एक काम करो, इसको वेलोसिटी हम बाद में लिख लेंगे, तो D one directly proportional to one upon V one, ठीक है। अब दूसरा बोला गया है another alpha particle is projected with high energy such that the new distance of the closest approach is d by 2। तो मैं इसको लिख लेता हूं d2 inversely proportional v2, ठीक है जी। तो यहाँ पे आप लिख लीजिए d1 by d2 का अगर आप लोग रेशियो निकालोगे तो ये हो जाएगा कितना, वन अपॉन we one उल्टा हो जाएगा ये v2 divided by one, तो यहाँ से क्या हो जाएगा v2 by we one आप सभी का हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप पढ़िए, बोला गया है कि अगर मेरी क्लोजेस्ट अप्रोच d है, यानी कि अगर मैं पहले केस की बात करता हूं, अगर मेरी क्लोजेस्ट अप्रोच d है तो मेरी वेलोसिटी कितनी है, v है, यानी कि स्पीड कितनी है, v है। और अगर मैं d2 की बात करता हूं, अब यहां पे बहुत सारे बच्चे सोच रहे हैं सर वेलोसिटी बार बार क्योंकि बेटा सीधे जा रहे हो, रेक्टिलीनियर मोशन है, तो आप बोलोगे कि डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस की बात करोगे दोनों बराबर है, उस केस की बात हम लोग कर रहे हैं। तो यहां पे अगर इसको क्या लिखोगे, d by two लिखोगे, अगर ये d by two हो गई है और यहाँ पे आप मुझे ये we square है, सॉरी सॉरी we square है ना, v square v square v square लिख लेना, क्या है we square है, सॉरी we square है, तो ये क्या हो जाएगा we square, तो ये भी कितना हो जाएगा we square, तो यहाँ से ये हो गया। और ये कितना है, इसका मुझे पूछा गया है कि बताइए कितनी स्पीड होगी, तो ये नहीं पता मुझे। यहाँ से डी से डी कट जाएगा, डी से डी कट जाएगा तो ये बन जाएगा two is equal to V two का square is equal to V square, तो यहां से लिखोगे we to का square is equal to two V two, ठीक है, we to हो जाएगा। देखो यहाँ पे कितना हो जाएगा टू we to का स्क्वायर, ठीक है। अब मुझे बताइए we to यानी कि सेकंड की बात कर रहे हो तो V two is equal to कितना हो जाएगा, बोले सर अंडर रूट के अंदर जाएगा तो अंडर रूट टू और वी आप सभी का हो जाएगा, बस ठीक है, under root two V two आपका वी आपका हो जाएगा। तो ये आप लोगों का हो गया ऑप्शन नंबर बी। तो बी इसका बिल्कुल करेक्ट है, जो आपके पास सही है, एकदम करेक्ट आपने इसको सॉल्व कर लिया है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है जी। आपको समझ में आ गया होगा। अगर इस सवाल की मैं बात करता हूं तो, तो यहां पे क्या आ गया अंडर रूट टू we, यानी कि बी ऑप्शन आ गया। चलो अगला सवाल, इस सवाल को पढ़ो, ये थोड़ा सा अच्छा सवाल है, थोड़ा सा अच्छा है, यानी कि लेवल थोड़ा सा प्यारा है इसका। कैसे है देखो, यहां पे बोला गया कि एक ऑब्जेक्ट है, a object, a point object is placed at the centre of the glass, ठीक है, ग्लास स्फीयर। अब जैसे ही स्फीयर पढ़ा, बात खत्म, जैसे ही तूने स्फीयर पढ़ा तेरे दिमाग में फॉर्मूला आ जाना चाहिए बेटा, कौन सा वाला, जो स्फेरिकल सरफेसेस के लिए था, चाहे कॉन्केव की बात करोगे कॉन्वेक्स की बात करोगे, दोनों के लिए फॉर्मूला सेम है। क्या होता है, बोला sir mu two by V है, माइनस क्या हो जाएगा म्यू वन बाई यू है, is equal to क्या हो जाएगा भैया mu two minus mu one divided by क्या हो जाएगा ये आपके दिमाग में चलना चाहिए था, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बोला गया है, बोला गया है कि ग्लास है और ग्लास स्फीयर की बात कर रहे हो, उसकी रेडियस सिक्स सेंटीमीटर है। और देखो एक ऑब्जेक्ट प्लेस्ड एट, क्या लिखा है, a object, a point object is placed at the centre of a glass sphere. अगर ग्लास स्फीयर की बात कर रहे हो तो उसके सेंटर पे आपने क्या किया है, आपने उसके सेंटर के ऊपर क्या किया है बेटा, अगर मैं सिंपल बोलूं तो उसके सेंटर के ऊपर आपने रख रखा है ऑब्जेक्ट को, और रेडियस कितनी हो, छह सेंटीमीटर। यानी कि सर यहां पे दो कंडीशन बन रही है कि अगर मैं ऑब्जेक्ट की बात करता हूं वो उसकी सेंटर के ऊपर रखा है, यानी कि हम लोग पोल से कैलकुलेट करेंगे तो रेडियस के बराबर होगा, और आप बोलोगे आर भी उसके बराबर ही होगा, दोनों चीज बराबर है। अगर दोनों चीज बराबर है तो आप बोलोगे कि यू कितना होगा। अब यहां पे बोला वर्चुअल इमेज की बात की गई है, तो देखो यू की बात करोगे तो यू भी कितना है, माइनस का सिक्स हो जाएगा, और वी अगर मैं आर की बात करूंगा तो ये भी क्या हो जाएगा, माइनस का सिक्स हो जाएगा। यानी कि दोनों के दोनों माइनस के हैं। क्यों? क्योंकि देखो अगर मैं एक सिंपल बोलता हूं, सुनना, अगर मेरे पास ये स्फीयर है, अगर इसके सेंटर पे ऑब्जेक्ट रखा है, सेंटर पे क्या रखा है, ऑब्जेक्ट रखा है, तो यहां से हम लोग अगर इसको डिस्टेंस को कैलकुलेट करेंगे तो ये क्या कहलाती है, यू। और आप जानते हो आर क्या होता है, radius of, radius of curvature, तो ये भी तो रेडियस ही हुई, बोलो हाय ना, तो दोनों बराबर है, बराबर है, ठीक है। आपको बोला गया है भैया देखो म्यू वन तो आप जानते हो, यहां पे क्या बोला गया देखो सुनो, यहां पे बोला गया है a object is placed at the centre of glass, यानी कि ग्लास के सेंटर पे रखा हुआ है, यानी कि यहां पे म्यू वन का काम कौन कर रहा है, ग्लास कर रहा है। और बाहर की अगर बात करोगे तो म्यू टू का काम कौन कर, म्यू टू का काम कौन कर रहा है, म्यू टू का काम कर रहा है एयर, ठीक है। ये मैंने मेरा जो बैचेस है ना बेटा उनके अंदर इस तरीके के बहुत सवाल कराए हैं, बच्चे ऐसे सवालों को उड़ा देते हैं क्योंकि ऐसे सवाल में कंफ्यूजन बनती है, और जब कंफ्यूजन बनेगी तो तुम लोग फंसोगे, ये कंफर्म है, तुम लोग फंसोगे, ये दिमाग में बिठा लेना, ठीक है। आ गई है, चलो देखो यहाँ पे क्या है, म्यू टू की बात करोगे तो वन हो जाएगा, वी हमें निकालना है, माइनस का क्या हो जाएगा, बोला सर ये हो जाएगा वन पॉइंट फाइव डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, बोला सर माइनस का सिक्स है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। यहां से अगर तुम देखोगे तो पॉइंट फाइव बचेगा, क्यों? क्योंकि सर देखो यहाँ पे म्यू टू है, माइनस का बचेगा और माइनस माइनस ये भी प्लस हो जाएगा, माइनस का ही बचेगा ना, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। वैसे तो देखा जाए तो एक बार देखो क्या हो जाएगा, बोला सर म्यू टू। अब यहाँ पे केस दूसरा है, यहाँ पे क्या है, केस जस्ट अपोजिट, यहाँ पे केस क्या है बेटा, जस्ट अपोजिट है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे माइनस का पांच प्लस का पांच हो जाएगा, पॉइंट फाइव हो जाएगा, और नीचे क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस। क्यों? क्योंकि म्यू वन हमने कंसीडर किया है पॉइंट वन पॉइंट फाइव, तो माइनस का पॉइंट फाइव बचेगा और नीचे बचेगा सिक्स, ठीक है। तो सिक्स है, माइनस का सिक्स होगा तो ये प्लस का हो जाएगा, याद रखना, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा साठ, इस पॉइंट को हटाओगे तो ये कितना हो जाएगा साठ, तो one upon V is equal to क्या हो जाएगा बेटा, पांच बटे में साठ माइनस का पंद्रह बटे में साठ। तो भैया एलसीएम ले लो साठ, साठ एलसीएम लोगे तो यहाँ पे ऊपर बचेगा माइनस का दस, क्यों? क्योंकि सर देखो ये पांच प्लस का है, माइनस का पंद्रह है, तो माइनस का दस, तो v is equal to क्या आ जाएगा बेटा, माइनस का एक जीरो से एक जीरो गए तो माइनस का सिक्स सेंटीमीटर, और माइनस का सिक्स सेंटीमीटर है तो इसका मतलब है कि इमेज वर्चुअल बन रही है, और वर्चुअल बन रही है तो ये सी हो जाएगा, ठीक है।
चलिए चले आगे, माइनस का सी आप सभी का आ जाएगा, ठीक है जी, माइनस का सी आपका आंसर आएगा, दिमाग में बिठा लीजिए अच्छे से। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं, ठीक है। अब आते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल क्या कहता है ये ना, बोला गया कि, अ, colours observed on a CD is due to. भैया सीडी के ऊपर है तो सीधा सीधा आपको पता होना चाहिए कि एप्लीकेशन है किसकी, डिफ्रैक्शन की। आप लोगों की ये एप्लीकेशन होती है और यहाँ पे डिस्पर्जन तो हो ही नहीं सकता। अगर इंद्रधनुष की बात होती तो हम लोग सोच भी लेते एक बार, नहीं हो सकता। बाकी अब्जॉर्प्शन क्या होता है, जब आप लोगों का कोई भी इलेक्ट्रॉन होता है लोअर स्टेट से हायर स्टेट पे जाता है तो वो क्या करता है, रिक्वायर्ड जो उसके लिए लाइट होती है ना उसको वो क्या करता है, अब्जॉर्ब करता है और बाहर निकल जाता है, ठीक है। इसके बाद में रिफ्लेक्शन है, तो रिफ्लेक्शन की तो बात ही नहीं है, यानी कि diffraction is the process of which हम लोग सीडी को क्या करते हैं, कलर्स ऑब्जर्व्ड करते हैं। अगला सवाल है ये, पढ़िए, बोला गया है कि the number of electron made available for the conduction by the dopant atom depend strongly upon, किसके ऊपर डिपेंड करता है स्ट्रांगली की अगर मैं बात करूँगा तो देखो कभी भी वो डिपेंड नहीं करता है, वो उसके जो है ना इंडिपेंडेंट रहता है। किससे, ये जो टेम्परेचर रहता है, ये जो है ना एम्बिएंट जो टेम्परेचर है इससे इंडिपेंडेंट रहता है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे डोपिंग लेवल की बात करता हूँ ना, उस पर वो डिपेंड करता है कि किस तरीके की तुमने डोपिंग की है, ठीक है। इस पे क्या रहता है बेटा, इंडिपेंडेंट रहता है, इसके ऊपर कभी भी डिपेंड नहीं करता है। तो ये आ गया इंडिपेंडेंट की बात यहाँ पे आ गई है, ठीक है जी। अब आओ अगले सवाल पे। अगला सवाल है ये, इस सवाल को पढ़ो, ये बहुत प्यारा है। देखो बोला गया है if copper wire is stretched to make its radius decrease by 0.1%, ठीक है, डिक्रीज बाय 0.1%, ठीक है, ओके। अब डिक्रीज की बात की रेडियस की, तो क्या आ गया सिंपल, इसको क्या लिख सकते हो, बोलो sir del R by R कितना दे रखा है, बोलो सर 0.1% दे रखा है, ठीक है। आगे बोला गया कि then the percentage change in its resistance is approximately, कि कितना परसेंटेज चेंज होगा इसके, इसके अंदर, आप बताओ। तो सबसे पहले मुझे एक चीज सिंपल मैं आपसे पूछे पूछना चाहूँगा, सुनना, अपने रेजिस्टेंस की बात करते हो, आर इज इक्वल टू क्या होता है, रो एल अपॉन ए होता है, बोलो ठीक है जी। अब मेरे को एक चीज बताओ, बोलो सर ऊपर लेंथ की तो बात नहीं है, अब आपको पता है कि आपका वॉल्यूम जो रहता है ना वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा, वॉल्यूम पे कोई इंपैक्ट नहीं आएगा, तो वॉल्यूम के लिए मैं क्या करता हूं, बोलो सर इसको ऊपर नीचे ए से मल्टीप्लाई कर लेता हूं, ए से मल्टीप्लाई, अगर ए से मल्टीप्लाई कर लूँगा तो ये ऊपर वाला क्या बना लेगा, बोला भैया वॉल्यूम बना लेगा। अगर ये वॉल्यूम बना लिया तो आर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, रो अपॉन में क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर। और आप जानते हो रो हमारा कांस्टेंट है, ए स्क्वायर की बात करोगे तो पाई आर स्क्वायर होता है, और पाई आर स्क्वायर है तो इसका होल स्क्वायर, यानी कि आप बोलोगे कि R is inversely proportional R की पावर 4 है, बाकी सारा कांस्टेंट है। बोलो हाँ या ना। अब बोला गया कि चेंज बताओ कितना होगा। अगर इस तरीके का कभी भी सवाल आता है जहाँ आप सभी से चेंज पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है बेटा, जहाँ पे आप सभी से अगर चेंज पूछा जा रहा है तो उस केस में आप लोग क्या करोगे, बोले सर यहाँ पे हम लोग इसको डेल की फॉर्म में लिख सकते हैं और डेल की फॉर्म में लिखोगे तो आपका काम हो जाएगा। डेल की फॉर्म में आप लोग लिखोगे, सीधा सीधा चेंज की बात आ रहा है तो परसेंटेज चेंज क्या हो जाएगा, बोले सर परसेंटेज क्या हो जाएगा, परसेंटेज अगर चेंज की बात करोगे तो ये आप लोगों का इलेवंथ का सीधा सीधा कॉन्सेप्ट है, परसेंटेज चेंज की बात करते हैं, ठीक है। परसेंटेज चेंज की मैं अगर यहाँ पे बात कर रहा हूं रेजिस्टेंस के अंदर तो भैया क्या हो जाएगा, बोले सर देखो ये चार है पावर, ये बाहर आ जाती है अगर आप, आपको पता हो, और इंटू में क्या आ जाता है, बोले सर जो आपको ये दे रखा है तो कितना आ जाएगा, zero point one is equal to zero point four percent आप सभी का हो जाता है। तो ये छोटी छोटी चीजें जो आपको याद रख लेनी है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, प्लस का 0.4%, ठीक है, परसेंटेज चेंज की बात है तो आपको याद रखना है कि जो भी ये पावर होती है ये ऊपर आ जाती है, पावर ऊपर आ जाएगी और जो मल्टीप्लिकेशन में चल जाएगी, यानी कि आप लोग लिखोगे del del R by R is equal to four into में डे वो del capital R by R is equal to four into में del small R by R, क्योंकि वो रेडियस की बात कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग इसको कैलकुलेट कर पाओगे। चलिए अगला सवाल, अगले सवाल पे चलते हैं। अगला सवाल है ये, अब यहां से आपको पता है, देखो कुछ स्टेटमेंट बेस्ड सवाल दे रखे हैं, बोला गया है फोर क्वेश्चन थर्टीन टू सिक्सटीन, ठीक है, two statements given, one labelled as assertion, यानी कि तुमने क्या किया है, एक को लेबल्ड किया है एज अ असर्शन, ठीक है, दूसरे को तुमने क्या किया है, लेबल्ड किया है एज अ रीजन, ठीक है। Select the correct answer to the these questions from the options are given below. पहला बोला गया कि if both assertion and reason are true and reason is correct explanation of the assertion. If the both assertion and reason are the true but reason is not the correct explanation of the assertion. बोला गया कि दोनों क्या बोलते हैं, assertion is true but reason is wrong, या दोनों wrong। चलो ठीक है, देखते हैं सवाल पे। पहले बोला गया रीजन असर्शन की बात करते हैं, देखो क्या बोला गया, on increasing the current sensitivity. Word आया करंट सेंसिटिविटी। क्या होती है करंट सेंसिटिविटी, पहले तो ये पता होना चाहिए। देखो आप जब गैल्वेनोमीटर पढ़ते हो ना तो वहां पे आप लोगों का थीटा आता है, थीटा को जब तुम लोग डिवाइड करते हो आई से, तब आपका क्या कहलाती है, वो करंट सेंसिटिविटी कहलाती है। यानी कि आप लोग क्या लिखोगे, या आप लोग लिखते हो ना स्प्रिंग कांस्टेंट के बराबर ये टॉर्क लिए, और ये आप लिखते हो एन आई बी ए लिखते हो, ठीक है जी। यहां से अगर मैं थीटा बाई आई कर देता हूं तो ये क्या हो जाएगा, बोलो सर ये हो जाता है N B A divided by K, बोलो हाँ ना। अब यहां पे आप मुझे बताइए क्या बोला गया है, of a galvanometer by increasing the number, यानी कि तुम लोग सेंसिटिविटी को इंक्रीज कर सकते हो अगर तुम लोग गैल्वेनोमीटर के जो नंबर ऑफ टर्न्स हैं उनको अगर इंक्रीज कर दो। तो यार आप जानते हो यहां पे क्या जानते हो कि बोला सर ये हमारा जो है ना डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एन के, अगर एन को इंक्रीज करोगे ऑब्वियसली बात है ये इंक्रीज होगा, यानी कि सर यहां तक तो स्टेटमेंट सही है। May not necessary increase its voltage sensitivity. अब देखो आप वोल्टेज सेंसिटिविटी की बात कर लो तो K theta is equal to क्या हो जाता है एन आई बी ए, ठीक है जी। यहां से थीटा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, बोलो sir N I B A ए डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा के। अब मैं अगर इसको वी से डिवाइड करता हूं तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, बोलो आई और आर जी गैल्वेनोमीटर रेजिस्टेंस। तो आई से आई गया, क्या आ जाता है N B A divided by क्या आ जाएगा के आर जी। भैया मेरे को एक चीज याद रखो, दिमाग में बिठा लो कि जब भी नंबर ऑफ टर्न्स को तुम लोग इंक्रीज करोगे, जब भी तुम लोग नंबर ऑफ टर्न्स को इंक्रीज करोगे तो ऑब्वियसली बात है तुम्हारा रेजिस्टेंस भी उतना ही इंक्रीज करेगा। तो भैया जब दोनों चीज इंक्रीज करेंगे, दोनों चीजों के अंदर जब इंक्रीज आ रहा है तो ऑब्वियसली बात है सर ये तो कॉन्स्टेंट रहने वाला है, यानी कि इसके अंदर चेंज not necessary है। तो बिल्कुल सही है, यानी कि ये तुम्हारा क्या है, एकदम करेक्ट कह रहा है, एकदम करेक्ट है ये, ये क्या है, करेक्ट है, ठीक है। दूसरा बोला गया क्या, बोला गया है the resistance of the coil of the galvanometer increase on increasing the number of turns. बिल्कुल ठीक है यार, तुम्हें बोला है ना कि अगर तुम नंबर ऑफ टर्न्स को इंक्रीज करते हो तो तुम्हारा रेजिस्टेंस भी इंक्रीज करेगा, ऑब्वियसली बात है, अगर इसको बढ़ाओगे तो ये भी बढ़ेगा। तो ये तो कहानी बिल्कुल सही है, यानी कि सर दोनों के दोनों राइट है, यानी कि करेक्ट है। और इसकी एक्सप्लेनेशन ये दे रहा है, इसकी एक्सप्लेनेशन दे रहा है, क्यों? क्योंकि उसने बोला है ना not necessary है, लेकिन एक्सप्लेनेशन दे रहा है, और एक्सप्लेनेशन दे रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ, करेक्ट एक्सप्लेनेशन दे रहा है तो इसका मतलब क्या हुआ सर, ये हमारा हो जाएगा ए, तो A is the right answer. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बेटा, करेक्ट, इसका आंसर जो हो जाएगा ना ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलो अगला सवाल, अगले सवाल में बोला गया है in an hydrogen atom there is only one electron but its emission spectrum shows many lines. बिल्कुल ठीक है, ऑब्वियसली बात है ना कि हो सकता है कि वो सेकंड थर्ड से आ रहा हो फर्स्ट में, सेकंड से आ रहा हो फर्स्ट में, फिफ्थ से फर्स्ट पे आ रहा हो, तो ये तो ऑब्वियसली बात है, यानी कि करेक्ट है, ये तो करेक्ट बात है। आगे बोला गया है in given sample of hydrogen there are many atoms each contain one electron, hence many electrons in different atoms may be in different orbits, so many transition from the higher to lower are possible. बिल्कुल ठीक है यार, हो सकता है, देखो मैं कहता हूं कि सर मेरे पास बहुत सारे हैं, मैंने बोला कि सर एक मेरी पांचवी स्टेट से फर्स्ट में आ रहा है, एक चौथी से फर्स्ट में आ रहा है, या तीसरी से फर्स्ट में आ रहा है, या इनफाइनाइट से फर्स्ट में आ रहा है, तो पॉसिबिलिटीज है, ऐसा नहीं है कि नहीं बोल सकते कि भैया एक ही इलेक्ट्रॉन होगा जो यहां से यहां जाएगा या वहां से आएगा, ऐसा नहीं है। अगर तुम अलग अलग एटम्स लोगे तो उस केस की बात आएगी, तो आएगी, तो यानी कि दोनों के दोनों बिल्कुल करेक्ट है। ये भी आप लोगों का क्या है, ए आ जाएगा आंसर, इसकी बात करोगे तो ये भी आंसर आपका बिल्कुल ठीक है, ए आंसर आपका इसका भी हो जाएगा, यानी कि अभी तक हमने जो दोनों देखे हैं उनके आंसर आपको क्या मिले हैं, ए ए। आइए आगे बोला गया है कि nuclei having the mass number about 60 are least stable. Least stable होता है अनस्टेबल होता है? लीस्ट स्टेबल है अनस्टेबल? अनस्टेबल आएगा ना भाई। आगे बोला गया कि when two और मोर न्यूक्लियाई are combined, यार दो छोटे छोटे को मिलाओगे, मिला के एक बड़ा बनाओगे तो दोनों को जोड़े रखने के लिए एनर्जी ज्यादा रिक्वायर्ड होगी। अब यहां पे क्या बोला है, are combined into a heavier nucleus then the binding energy per nucleon will be decrease. Decrease थोड़ी होती है, कम हो जाएगी भाई। जब दो चीजों को तुम मिलाओगे तो मिलाने के लिए तुम्हें एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी, और जब होगी तो ऑब्वियसली बात है ये तो स्टेटमेंट रॉन्ग कह रहा है। अगर रॉन्ग कह रहा है तो पहला वाला भी रॉन्ग है, दूसरा वाला भी रॉन्ग है, ठीक है, पहला वाला भी रॉन्ग है, दूसरा वाला भी रॉन्ग है, तो ये कौन सा है, क्या आएगा इसके अंदर, पहला वाला भी रॉन्ग है और दूसरे वाले भी रॉन्ग है, यानी कि डी, डी आप सभी का हो जाएगा इसका Right answer D. Answer क्या हो जाएगा? D. D is the right answer. अब आओ अगले पे। अगला बोला गया है कि de Broglie's wavelength of the freely falling body keeps decreasing with time. ठीक है, बोला गया कि the momentum of the freely falling body increase with the time. अब मोमेंटम की बात है, थोड़ा दिमाग लगाते हैं। बोला सर मैंने बोला कि अगर आपको पता हो, देखो अगर मैं फ्रीली फ्री फॉल कराता हूं, देखो अब क्या अगर आपको पता हो तो अगर मैं फ्री फॉल कराता हूं, फ्री फॉल की कंडीशन में क्या होता है, बोला सर उसका एक्सेलरेशन जो होता है ना वो बराबर रहेगा जी के, यानी कि ऑलमोस्ट क्या रहेगा, कांस्टेंट। अगर ये कांस्टेंट रहेगा और आपको पता है कि अगर वो ऊपर से नीचे आएगा, अगर वो ऊपर से नीचे आएगा तो उसकी स्पीड इंक्रीज होगी। अगर स्पीड इंक्रीज होगी तो v is equal to क्या है, mv। अगर v is equal to mv है तो p is directly proportional to v होगा, यानी कि ये बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा और ये भी कम होगा तो ये भी कम होगा। यानी कि सर यहां पे बोला the momentum of the freely fall body increase with the time, time के साथ तो इंक्रीज करेगा, ऑब्वियसली बात है क्योंकि वेलोसिटी चेंज हो रही है, ठीक है, यानी कि ये तो बिल्कुल ठीक है रीजन। दूसरा बोला गया कि de Broglie's wavelength of a free falling body keeps decreasing with time. यार देखो आप जानते हो लैम्डा is equal to क्या होता है, एच अपॉन पी होता है। अगर मेरे भैया मैं पी को इंक्रीज करूंगा तो ऑब्वियसली बात है लैम्डा तो कम होगा ही होगा, यानी कि सर ये भी सही है और दोनों सही है तो दोनों एक दूसरे की एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं, हाँ या ना? जल्दी बताओ क्या दोनों एक दूसरे की एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं नहीं दे रहे हैं? अगर दोनों एक दूसरे की एक्सप्लेनेशन दे रहे हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि सर इसका आंसर हो जाएगा ए, तो ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा रिगार्डिंग this. अब हम लोग चलेंगे सेकंड सेक्शन की तरफ और सेकंड सेक्शन के अंदर चीजों को देखने की कोशिश करते हैं कि क्या-क्या उसके अंदर है सेकंड सेक्शन के अंदर। चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट सेक्शन को। तो सेक्शन बी आ गया है जिसके अंदर आपको पांच क्वेश्चंस करने हैं और हर एक दो नंबर का है। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसी सवाल से। क्या कह रहा है, बोला गया है आप सभी के लिए a platinum surface having the work function of 5.63 electron volt is illuminated by a monochromatic source of 1.6 into 10 to the power 15 hertz. What will be the minimum wavelength associated with the ejected electron? यार देखो मिनिमम वेवलेंथ की बात है। देखो मैं आपको एक चीज और बता देता हूं, अगर आप लोग cbsE का जो इसकी मार्किंग स्कीम की तरफ जाओगे तो वहां पे चीजें थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड हैं, तो मैं जो आपको आंसर बता रहा हूं उसी तरीके से करिएगा, अन्यथा आप लोग फंस जाओगे, आपको समझ में ही नहीं आएंगी चीजें। तो देखो सबसे पहले आप मुझे बताइए, इसने मुझे बोला है कि मिनिमम वेवलेंथ मुझे बताना है, एसोसिएट कितनी है। तो देखो आपने पढ़ा हुआ है, बोला सर क्या पढ़ा हुआ है, लैम्डा is equal to क्या होता है, एच अपॉन में अंडर रूट के अंदर टू एम ई के। बोलो हाँ है ना, बोलो हाँ है ना। ई के मतलब काइनेटिक एनर्जी की बात कर रहे हैं। अब सबसे पहले मुझे बताइए यहाँ पे वर्क फंक्शन आप सभी को दे रखा है। बोलो सर वर्क फंक्शन कितना दे रखा है, वर्क फंक्शन दे रखा है 5.63 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। अब मुझे क्या चाहिए, बोलो सर काइनेटिक एनर्जी अगर मुझे चाहिए, काइनेटिक एनर्जी अगर मुझे निकालनी है तो एनर्जी माइनस में वर्क फंक्शन करना पड़ेगा, यानी कि मुझे एनर्जी चाहिए और एनर्जी चाहिए तो एनर्जी को किससे निकाल सकते हो, एचएफ से निकाल सकते हो। और एचएफ कितना दे रखा है, एच क्या होता है 6.63 into ten to power minus thirty four होता है, और इंटू में ये आपका कितना दे रखा है बोलो सर ये दे रखा है 1.6, कितना दे रखा है 1.6 इंटू टेन टू पावर फिफ्टीन, ठीक है। अब यहां से इसको सॉल्व करोगे तो इंटू में आ जाएगा ten to power minus nineteen और यहां पे आ जाएगा 6.63 इंटू में 1.6 आप सभी का आ जाएगा। बेटा मैं यहां पे इसके लिए आपके लिए कैलकुलेटर से कैलकुलेट कर देता हूं जिससे आपको समय ना लगे, क्योंकि देखो मैं तो यही चाहता हूं कि आपका समय जल्दी से जल्दी ये पूरा का पूरा हो जाए जिससे आपको दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। तो ये आपका आ जाएगा यहां पे सीधा सीधा अगर इसको लिखते हो तो देखो ये आ रहा है तुम्हारा ten point six zero eight into में ten to power minus nineteen है, ठीक है जी। और इसको अगर मुझे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करना है तो डिवाइड करना पड़ेगा 1.6 into ten to power minus nineteen से, तो मैं इसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट कर देता हूं। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट कर दिया है तो ये तुम्हारे पास आ जाएगा लगभग 6.63 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आप सभी के पास आ जाएगा, लगभग लगभग आ जाएगा, ठीक है। अप्रोक्सीमेटली ये आपके पास आ जाएगा 6.63 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के आसपास तुम्हारे पास आ जाएगा, ठीक है। अगर मैं इसको सॉल्व करता हूं तो कितना आ जाएगा अगर मैं रफली, तो देखो यहां से आपने इसको कर लिया है सॉल्व, और सॉल्व करने के बाद अब देखो कहीं पे आप सभी को हो सकता है ये टू सिक्स भी ले रखा हो, तो कहीं कहीं पे इसको ये टू भी ले लेते हैं, टू लोगे तो इसकी वैल्यू थोड़ी सी डाउन हो जाती है, जैसे कहीं कहीं पे ये टू भी कंसीडर कर लिया जाता है, तो मैं इसको इस तरीके से लिख रहा हूं। तो ये आ जाएगा six point six three electron volt है, माइनस में क्या हो जाएगा 5.63 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, सीधा सीधा कितना आ गया भैया 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट आप सभी का आ जाएगा, 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। अगर इसको मेरे को जूल में कन्वर्ट करना है तो सीधा सीधा मैं क्या बोल दूंगा, बोलो सर सीधा सीधा अगर मेरे को इसको जूल में कन्वर्ट करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, बोलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट को जूल में कन्वर्ट करना है तो मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये आ जाएगा 1.6 point six into ten to power minus nineteen आप सभी का आ जाएगा, ठीक है। यहां से आप लोगों ने ये जूल के अंदर निकाल लिया, ठीक है। अब आता है यहां पे बात, बोलो सर अगर ये जूल के अंदर आपकी काइनेटिक एनर्जी आ गई है तो यहां पे क्या लिखोगे, बोलो sir six point six three into ten to power minus thirty four आप सभी का है, डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, बोलो सर अंडर रूट के अंदर टू इंटू में कितना हो जाएगा nine point one into ten to power minus thirty one into में कितना आ जाएगा बेटा, यहां से आप देखो 1.6 point six into ten to power कितना आ जाएगा, बोला 19। अब मुझे एक चीज बताओ, देखो 19 और 31 कितना हो जाएगा, 50 माइनस का ऊपर लेके जाओगे प्लस का 25 हो जाएगा, क्यों, क्योंकि सर देखो जब भी अंडर रूट से बाहर लेके जाओगे पावर हाफ हो जाती है, तो कितना हो जाएगा 6.63 इंटू में ten to power minus thirty four आ गया है, डिवाइडेड बाई कितना आ जाएगा, बोला अंडर रूट के अंदर टू इंटू में नाइन पॉइंट वन है इंटू में वन पॉइंट सिक्स है, और इंटू में कितना आ जाएगा टेन टू पावर ट्वेंटी फाइव आ जाएगा ऊपर, तो सीधा सीधा ये कितना हो जाएगा, अगर इसको देखोगे तो तुम लोग ये बोलोगे देखो पांच और चार नौ, तो इंटू में आ जाएगा ten to power minus nine आपका आ जाएगा, और ऊपर आ जाएगा six point six three divided by क्या हो जाएगा अंडर रूट, तो ये हो जाएगा 18, अंडर रूट के अंदर कितना आ जाएगा 18.2 इंटू में 1.6, 18.2 इंटू में 1.6 आप सभी का आ रहा है। तो एक बार इसको मैं कैलकुलेट कर लेता हूं जिससे आपका काम आसान हो जाएगा। तो ये हो जाएगा बारह पॉइंट टू है इंटू में वन पॉइंट सिक्स है, उनतीस पॉइंट बारह है। अगर इसका अंडर रूट निकालेंगे, अगर अंडर रूट निकालते हैं उनतीस पॉइंट बारह का, तो उनतीस पॉइंट बारह का अगर अंडर रूट निकालते हैं तो फाइव पॉइंट थ्री सिक्स आ जाएगा। कितना आ जाएगा? फाइव पॉइंट थ्री सिक्स, ओ five point three nine, sorry five point three nine आ गया है, और फाइव पॉइंट थ्री नाइन आ गया तो six point six three divided by five point three nine, तो ये आप लोगों का आ रहा है अप्रोक्सीमेटली कितना आ रहा है बेटा, देखो ये तुम्हारा आ जाएगा वन पॉइंट टू थ्री इंटू में टेन एस टू पावर। अब यार एक बार देखना पावर में कहीं गड़बड़ हुई है क्या, कहीं पावर में गड़बड़ हुई है क्या, कहीं पावर में गड़बड़ हुई है क्या, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हुआ होगा। देखो पच्चीस, यहां से देखो कितना हो गया, देखो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ठीक है डन है, यहाँ पे थर्टी फोर है ठीक है, यहाँ पे कितना हो गया बोलो सर ये हो जाएगा चालीस, पचास हो गया ठीक है, पचास में से ऊपर जाएगा पच्चीस हो गया ठीक है, यहाँ पे कितना हो जाएगा पांच और छह नौ, माइनस नौ हो गया ठीक है, अगर ये माइनस नौ आ रहा है ठीक है, यहाँ पे कितना हो जाएगा वन पॉइंट थ्री, तो माइनस नौ है सीधा सीधा। अब मुझे बताइए ये किसके अंदर है आप सभी का, बोलो सर ये आ गया। अगर इसको सॉल्व करते हैं तो कितना आ जाएगा, बोलो सर इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं तो ट्वेल्व पॉइंट थ्री इंटू में कितना आ जाएगा, ट्वेल्व पॉइंट थ्री इंटू में कितना आ जाएगा, बोलो सर ट्वेल्व पॉइंट थ्री इंटू में आप सभी का आ जाएगा ten to power eight metre, यही लैम्डा आ रहा है। तो एक बार चेक कर लीजिए कहीं कोई पावर वावर में दिक्कत तो नहीं है। I think कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए पावर की अगर मैं यहां पे बात करता हूं तो। सो आंसर क्या है, यही है one, twelve point three into ten power minus eight metre. सबसे पहले एक चीज और मैं आपको बता देता हूं, देखो बुक के अंदर ये माइनस सेवन लिखा हुआ है, सॉरी बुक के अंदर नहीं, जो आपको दिया गया है cbsE की तरफ से, माइनस सेवन नहीं माइनस एट ही आएगा, तो उसको आप लोग चेक कर लीजिएगा ठीक है। आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। देखो अगले सवाल जो है उससे पहले मैं आप सभी को बता देता हूं कि आप देखो अड्डा 247 के ऊपर अगर आप लोग चाहते हो अपनी प्रिपरेशन को तगड़े लेवल पे करना तो आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हो अब हमारे प्रीमियम कंटेंट के अंदर, जिसके द्वारा आप लोग सिलेक्शन की तरफ अपना कदम है उसको आगे बढ़ा सकते हो। चलिए using the code Y four eight five. सबसे पहले अब यहां पे बात आती है, देखो ये दो सवाल यार, देखो इसके दूसरे सवाल की अगर मैं बात करता हूं ना बेटा, तो इसके अंदर थोड़ा सा मुझे जो लगता है वो डेटा जो है ना वो इनसफिशिएंट है, क्योंकि इसके अंदर डी और स्मॉल डी की वैल्यू नहीं दे रखी है। इस वजह से अगर, अगर जरूरत पड़ेगी तो मैं इसके अंदर आप लोगों को अजम्पशन कर्व के भी चीजें करा दूंगा, don't worry. आप ये सवाल देखिए, ऊपर की तरफ बोला गया है in Young's double slit experiment using the monochromatic light of the wavelength lambda. देखो यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट की जब भी बात की जाती है तो आपको पता है कि इंटेंसिटी क्या होगी, सेम होगी आपके दोनों सोर्सेज की। बोलो ठीक है सर, तो यहां से हम लोग बोलेंगे कि sir lambda the intensity of the two sources is I, ठीक है। What is the intensity of the light at a point where path difference between waves from the lambda by four is? तो देखो यार इसके अंदर सीधा सीधा आपको पता होना चाहिए क्या बोला गया, what is the intensity की बात की तो इंटेंसिटी को मैं यहां पे लिख देता हूं I dash. आपको देखो ये नहीं दे रखा है, जो आपको मार्किंग स्कीम दी है उसके अंदर नहीं दे रखा है सवाल, क्यों? क्योंकि इस सवाल के अंदर डेटा उन्होंने कुछ अल्टा पल्टा कर रखा है, ठीक है, तो इसलिए I dash is equal to क्या हो जाएगा, देखो ये तुम्हारा सेम रहेगा, फोर आई नोट की जगह आई आ जाएगा क्योंकि उसने पहले ही बताया हुआ है, आई आ जाएगा कॉस स्क्वायर क्या आ जाएगा भैया, del phi by टू आप सभी का आ जाएगा। डेल फाई की बात करते हैं तो डेल फाई क्या होता है भैया, डेल फाई की अगर मैं बात करता हूं तो इसी को बोलते हैं फेज डिफरेंस। क्या बोल देते हैं, फेज डिफरेंस हम लोग इसको बोल देते हैं। तो फेज डिफरेंस है इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, बोला sir phase difference is equal to क्या आ जाएगा, बोला सर ये हो जाएगा यहाँ पे two pi by lambda into में आपको पाथ डिफरेंस कितना दे रखा है, लैम्डा बाई फोर का दे रखा है, तो लैम्डा बाई फोर है तो लैम्डा से लैम्डा चला जाएगा, दो से ये दो चला जाएगा, कितना आ जाएगा पाई बाई टू आप सभी का आ जाएगा। अगर ये पाई बाई टू आ जाएगा तो यहाँ पे पाई बाई टू रख दो, तो सीधा सीधा कितना आ जाएगा फोर आई कॉस स्क्वायर कितना आ जाएगा पाई बाई टू इंटू में टू, तो सीधा सीधा पाई बाई फोर आ जाएगा। और पाई बाई फोर की बात करोगे तो one upon under root two यानी कि पैंतालीस हो गया ना भाई, एक सौ अस्सी डिवाइडेड बाई चार पैंतालीस, तो one upon under root two है, उसका स्क्वायर करोगे तो वन अपॉन टू हो जाएगा, तो सीधा सीधा क्या आ जाएगा फोर आई इंटू में वन अपॉन टू हो जाएगा, टू से ये टू काटोगे टू आई आ जाएगा, यानी कि सर सीधा सीधा आंसर कितना आ गया टू आई, तो I dash is equal to आ गया है टू आई आप सभी का, तो इसका आंसर हो जाएगा बेटा टू आई। इसकी बात अगर हम लोग करें तो ये थोड़ा सा बेटा इसके अंदर डेटा इनसफिशिएंट है, क्यों? क्योंकि डायरेक्ट आप लोग इसको सॉल्व नहीं कर सकते हो, जैसे मार्किंग स्कीम में आपको दे रखा है वैसा नहीं करना है इसके लिए, ठीक है, डेटा इनसफिशिएंट है। आइए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। यार देखो उससे पहले एक सवाल और था इसके अंदर ही, शायद नहीं हो गया, ठीक है। यहाँ पे देखो उनतीसवां सवाल है, चलो ये रहा, देखो मैंने आपके लिए यहाँ पे पूरा खोल रखा है पेपर, जहां जरूरत पड़ेगी उसको हम लोग यहाँ पे देख लेंगे, ठीक है, don't worry. सबसे पहले आप देखो अगले सवाल की तरफ अगर हम लोग जाते हैं तो अगले सवाल के अंदर क्या बोला गया है, सवाल को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले देखो सवाल के अंदर सीधा सीधा आप सभी को दे रखा है, क्या है आई बोला गया है कि सर P और Q are the two identical charged particles हैं ईच ऑफ द मास। देखो दोनों का मास जो आप सभी को दे रखा है ना, तो मैं यहाँ पे गिवन डेटा साथ के साथ लिखता जाता हूं जिससे हमें बाद में नहीं देखने की जरूरत पड़ेगी। तो मास कितना गिवन है बेटा, मास है four into ten to power minus twenty six K G आप सभी का है। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूं चार्ज की, तो चार्ज कितना गिवन है बेटा, अगर मैं सिर्फ चार्ज की अगर मैं बात करता हूं तो चार्ज आपको गिवन है four point eight into ten to power minus nineteen coulomb है, ठीक है। आगे बोला गया कि each moving with the same speed, अगर सेम स्पीड से जा रहा है तो v कितना दे रखा है two point four into ten to power five metre per second as shown in the figure. The two particles are equidistance, यानी कि डिस्टेंस की बात है तो आर मैं इसको कंसीडर कर सकता हूं, तो zero point five from the vertical y axis at some distance, some instant at magnetic field B switches on so that the two particles undergoes head on collision. तो यहाँ पे B की बात की आपसे पूछी गई है, ठीक है, B की बात की गई है तो ठीक है, तो B को अभी हमें हमें नहीं दिया गया, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे एक चीज बताइए, अगर पार्टिकल की बात कर रहे हैं, मूविंग किधर है, बोले सर इधर है, तो आपकी डायरेक्शन क्या होगी, बोले सर परपेंडिकुलर होता है लेकिन इनवर्ड डायरेक्शन के अंदर होगी। तो यहां पे तो पहली बात तो डायरेक्शन की बात की क्या आ जाएगी, इनवर्ड आ जाएगी, ठीक है जी। दूसरी की बात करते हैं, दूसरा आपको बोला गया क्या, बोलो सर यहां पे बोला गया कि find the magnitude of the magnetic field applied in the region, कि भैया मैग्नीट्यूड बताइए क्या होगा। तो आप सभी जानते हो यार कि अगर मैं यहां पे सिंपली बोलता हूं, क्या बोलता हूं बेटा, कि अगर आप लोग बोलोगे, देखो अगर मुझे यहाँ पे सारी चीज ऑलमोस्ट चार्ज वगैरह सब कुछ दे रखा है तो R R is equal to क्या होता है अगर आपको याद हो तो बोलो sir M B by Q B है। मुझे क्या चाहिए, बी चाहिए, तो बी इज इक्वल टू क्या होता है बेटा, M B by Q R हो जाएगा। और एम की बात करोगे, किसकी बात कर रहा है यहाँ पे, एम है। मास कितना दे रखा है, बोलो sir four into ten to power minus twenty six है, इंटू में वी, वी क्या है तुम्हारा, वी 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 ये रहा 2.4 है, 2.4 point four into ten to power five, ten to power five है, ठीक है जी, डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, बोलो सर डिवाइडेड बाई हो जाएगा ये क्यू, क्यू का मतलब क्या है, चार्ज, चार्ज कितना दे रखा है 4.8 point eight into ten to power minus nineteen coulomb है, ठीक है जी। और इंटू में तुम्हें क्या दे रखा है, आर, डिस्टेंस की बात है 0.5 दे रखा है, ठीक है। तो यहां से देखो ये दो बार जाएगा, इसको मिलाओगे एक हो जाएगा, तो ये आ जाएगा सीधा सीधा ऊपर जाएगा ये 24 4, तो 4 into ten to power minus two हो जाएगा टेस्ला के अंदर, तो 0.04 टेस्ला आप सभी का आंसर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 0.04 टेस्ला आप सभी का ये आंसर आ जाएगा सीधा सीधा, ठीक है जी। अब यहां पे देखो अगले सवाल पे चलते हैं, लेकिन अगले सवाल पे चलने से पहले ये देखो इसके अंदर आपको कुछ सवाल दे रखे हैं। जैसे देखो ये रहा, यहां पे दे रखा है फोर वीआई कैंडिडेट, यानी कि very important for the candidate. तो देखो यहां पे आप सभी को दो तीन चीजें दे रखी हैं, तो मैं इसको भी आपको कराई देता हूं जिससे भाई आपको थोड़ा बेनिफिट हो जाए। देखो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए हेलिकल पाथ क्या होता है। बोले सर हेलिकल पाथ का मतलब क्या होता है, बोले सर इस तरीके का जो पाथ होता है उसकी बात कर रहे हैं। जब हमारा यहां से क्या है कोई पार्टिकल है उसको हमने थीटा पर रखा हुआ है, तो जब ये मूव करता है तो इसको हम लोग बोलते हैं हेलिकल पाथ। इसके बीच की जो ये डिस्टेंस होती है ना इसको हम लोग बोलते हैं पिच, पिच बोलते हैं, ठीक है। पिच एक्चुअली में डिस्टेंस ही आप लोग बोल सकते हो। तो आप जानते हो स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, स्पीड इज इक्वल टू आप सभी का होता है डिस्टेंस अपॉन में क्या हो जाता है टाइम। अगर डिस्टेंस अपॉन में टाइम होता है तो आप जानते हो इसका टाइम पीरियड क्या होता है। बोला सर टाइम पीरियड की बात अगर मैं करता हूं तो time period is equal to क्या होता है, two pi R divided by क्या हो जाएगा we. Are की वैल्यू आप लोग जानते हो two pi divided by V into में आर क्या होता है, M B by Q B होता है। तो भैया यहां से वी से वी चला जाता है, सीधा सीधा two pi M divided by क्या आ जाता है क्यू बी। तो ये तेरा टाइम है। टाइम अगर तेरे पास है तो तुझे हेलिकल पाथ की बात की, हेलिकल पाथ क्या कितनी हो जाएगा, देखो पिच ऑफ हेलिकल पाथ है तो पिच निकालना है तो पिच इज इक्वल टू कितनी हो जाती है, बोला पिच इज इक्वल टू हो जाएगी सर, यहाँ पे देखो ये तुम्हारा टाइम है इनटू में स्पीड क्या होगी, बोलो सर आप जानते हो इधर वाले कंपोनेंट की जो बात की जाती है तो we cos theta से ये आगे बढ़ता है, तो ये आप लोग जानते हो क्या हो जाएगा टू पाई एम, ठीक है टू पाई एम हो गया है, और v cos theta divided by क्या हो जाएगा क्यू बी आप सभी का हो जाता है। बोलो हाँ ना, क्या हो जाएगा two pi M cos theta divided by Q B हो जाएगा। तो रख दीजिए वैल्यूज को और सॉल्व कर दीजिए फटाफट से। तो देखो आप जानते हो यहाँ पे प्रोटॉन से रिलेटेड चीजें की गई हैं, तो प्रोटॉन की बात की गई है तो ये हो जाएगा टू इंटू में थ्री पॉइंट वन फोर इंटू में कितना हो जाएगा नाइन, प्रोटॉन की बात है ना यार, प्रोटॉन की बात है, प्रोटॉन होता है one point six seven into ten to power कितना हो जाएगा minus twenty seven into में कितना हो जाएगा बेटा, इंटू में हो जाएगा एम वी, वी क्या दे रखा है two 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 into ten to power five, ठीक है, और इंटू में क्या दे रखा है कॉस थर्टी, कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, कॉस थर्टी की वैल्यू जल्दी बताओ कितनी हो जाएगी, कॉस थर्टी की वैल्यू की अगर मैं बात करता हूं तो इसको रख दीजिए एक बार, कॉस थर्टी रख दीजिए सीधा सीधा, चलो ठीक है। डिवाइडेड बाई क्या करोगे, डिवाइडेड बाई क्यू, क्यू क्या प्रोटॉन की बात है तो one point six into ten power minus nineteen है, और इंटू में क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वन पॉइंट फाइव, तो वन पॉइंट फाइव है, इसके अकॉर्डिंग आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा, तो two into three point one four into में one point six seven into ten power minus twenty seven है, two into ten power five है, कॉस थर्टी डिग्री है, one point six into ten power minus nineteen है, वन पॉइंट फाइव है, इसको सॉल्व करोगे तो अप्रोक्सीमेटली तुम्हारी वैल्यू आ जाएगी, जो भी आएगी एक बार चेक कर लीजिएगा बेटा, ठीक है। मैंने सॉल्व आपको बता दिया क्या होगा। अगर मैं यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी की बात करता हूँ हाफ साइकिल के लिए तो क्या हो जाएगा, हाफ एम वी स्क्वायर है, तो देखो आप जानते हो वन अपॉइंट टू हो जाएगा इंटू में one point six seven into में ten power minus twenty seven है, और वी की बात करोगे तो we square यानी कि स्पीड का स्क्वायर करोगे तो कितना आ जाएगा, चार गुणे में दस की घात दस, तो सीधा सीधा यहां से काटो दो, तो दो है तो इसको करोगे सोलह दूनी बत्तीस, सात दूनी चौदह, ठीक है, तो यहां पे लिखो चार एक बारह एक तेरह, एक गया दो और एक तीन, तो ये आ जाएगा into ten to power minus सत्रह, सत्रह ही आ रहा है ना यार, दस सत्रह, ठीक है सत्रह, तो ये तुम्हारा जूल में आ जाएगा, तो three point three four into ten to power minus सत्रह जूल, ठीक है। अब ये मैंने आपको करा दिया, ठीक है, इसका ध्यान रखना, मैंने आपको करा दिया वैसे तो ये, ठीक है। अब आइए यहाँ पे, अब इसके अंदर देखो क्या कर रखा है, देखो आप मुझे बताइए, यहाँ पे कुछ सवाल आपको दे रखे हैं, देखो क्या है, पढ़ो सवाल को। बोला गया है कि binding energy per nucleon versus mass number का कर्व आपको दे रखा है, nucleus is showing the figure, ठीक है, डब्ल्यू एक्स वाई जेड है, are four nuclei indicating on the curve, identify which of the following nuclei is most likely to undergoes, यहां पे बोला है न्यूक्लियर फिजन और न्यूक्लियर फ्यूजन। अब आप सबसे पहले मुझे बताइए न्यूक्लियर फिजन की बात अगर मैं करता हूं तो क्या होगी? बोले सर अगर मैं न्यूक्लियर फिजन की बात करता हूं तो जिसको एनर्जी पर न्यूक्लियंस लेस रिक्वायर्ड है उसकी बात कर रहे हैं, तो कौन सा ग्राफ कह रहा है? बोले सर यहां पे अगर इसके कंपोनेंट्स की बात करोगे कितना है यार, यहां पे ग्राफ में नहीं दिख रहा है, यहां पे देख लेते हैं, देखो कितना है ये, ये दे रखा है 190 और 190 के लिए कितना दे रखा है 7.5, यानी कि एनर्जी पर न्यूक्लियंस अगर आप निकालोगे तो बहुत कम आएगी, कम आएगी, तो इसका मतलब इसका आंसर क्या हो जाएगा, पहले वाले का आंसर क्या आ जाएगा, कौन सा है, न्यूक्लियर फ्यूजन की बात करोगे तो डब्ल्यू क्या आ जाएगा, डब्ल्यू, ठीक है जी। अगर मैं न्यूक्लियर फ्यूजन की बात करूंगा तो सबसे ज्यादा कौन है, जेड, बात खत्म, जेड है, क्यों? क्योंकि सर 30 और 5 यानी कि 5 mega watt, mega electron volt की एनर्जी की बात कर रहे हैं, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन्स की बात हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं, तो इसका क्या आ जाएगा, जेड आप सभी का हो जाएगा, ठीक है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं और जानने की कोशिश करते हैं। अगला सवाल यह है, बहुत प्यारा सा सवाल है, चलिए देख लेते हैं क्या कहता है सवाल। बोला गया है what should be the radius r of the nearest possible orbit of the satellite of the mass m, uh, revolving around the planet of mass m as per the Bohr postulate in the term of m, m, g, h and g, ठीक है जी, and gravitational constant and h Planck's constant की फॉर्म में आप सभी को इसको निकालना। तो सबसे पहले मुझे एक चीज बताओ, अगर बोहर के मैं सेकंड पोस्टुलेट की बात करता हूं तो आप जानते हो क्या होता है, बोलो sir N H by two pi is equal to क्या होता है, बोलो सर एम वी आर, ये होता है, ठीक है। और अगर मैं यहां पे बोल रहा हूं कि वो ऑर्बिट के अंदर मूव कर रहा है तो उस केस के अराउंड the orbit तो आप जानते हो सेंट्रिपिटल फोर्स किसके बराबर होगा, जो आप लोगों का ग्रेविटेशनल फोर्स है उसके बराबर, यानी कि सर यहां से आप बोलोगे small m v square divided by r is equal to क्या हो जाएगा, G capital M small m divided by क्या हो जाएगा आर स्क्वायर. एक आर से एक आर गया, ठीक है, और एक एम से एक एम गया, तो यार यहां से बोलोगे कि v square is equal to क्या आ जाएगा, G capital M divided by r, ठीक है जी। अगर ये तुम्हारे पास आ गया तो रख दीजिए। अब यहां पे देखिए ये रहा, अब यहां पे we square है, अब we square यहां से v निकाल लीजिए, क्या आ जाएगा, v की बात करोगे तो N H divided by small m r two pi, ठीक है। अगर इसका स्क्वायर करना है तो v square is equal to हो जाएगा N square h square divided by m square r square four pi square, ठीक है ये। तो इसको रख दीजिए और यहां से हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, आर की टर्म्स में वैल्यू निकालनी है, तो कर लो, रख दो इसको। यहां से कितना हो जाएगा, बोलो sir N square h square small m square r square four pi square और is equal to G capital M और ये आर। भैया एक आर से एक आर गया, एक आर बचेगा, उसको वहां भेज दो, तो आर is equal to आ जाएगा N square h square m square four pi square G capital M. तो यही तुम्हारी वैल्यू है, क्या आ जाएगा N square h square four pi square small m square G M. तो इस तरीके से ये तुम्हें प्रूफ करना था कि भैया ये तुम्हारी क्या है, चीजें हैं, ये तुम्हें क्या करना था, इसके अंदर प्रूफ करना था, ठीक है जी। I hope कि आप लोगों को ये समझ में आ गया है जिसकी बात हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं। अब आइए आगे चलते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। अब हमारा आ गया सेक्शन सी। यार देखो सेक्शन सी अगर आपका आ गया है तो यहां से इसको पढ़िए, क्या बोला गया, identify the circuit X and Y as show in the given block, ठीक है, diagram, and draw the output wave waveform of the X and Y. तो देखो आपको बोला गया है तुमने क्या किया है, इस एसी सोर्स को लिया, यहां से लिया, यहां से डीसी आपने इसको कन्वर्ट किया है, तो क्या हो सकता है, एक्स क्या हो सकता है, बोलो सर एसी को लिया, यहां से आगे बढ़ा, यहां से इससे गुजारा और तुमने डीसी में कन्वर्ट कर दिया है। किसके अंदर कर दिया, डीसी के अंदर। तो सबसे पहले मुझे बताओ, देखो यार एसी को आप आगे कर रहे हो, यहां पे कन्वर्ट कर रहे हो डीसी के अंदर, और डीसी के अंदर भी फिर कुछ कुछ कंपोनेंट हो जाता है जब जाके तुम आगे कर रहे हो। तो क्योंकि तुम लोग क्या करते हो, बोलो सर अगर मैं यहां पे बात करूं तो यहां पे आप लोग क्या यूज कर सकते हो, बोलो सर एसी को कन्वर्ट करना है तो भैया यहां पे तुम लोगों को रेक्टिफायर यूज करना पड़ेगा। बोला सर बिल्कुल ठीक है, अगर ये रेक्टिफायर तुम लोग यूज करोगे, ये तुम्हारा क्या है, रेक्टिफायर है, और रेक्टिफायर में आप लोग जानते हो क्या होता है, बोलो सर रेक्टिफायर के अंदर अब हमें तो पूरी वेव को करना है, जब तो डीसी कन्वर्ट करना पड़ेगा, अदरवाइज हाफ वेव के अंदर, क्योंकि input frequency is equal to आउटपुट फ्रीक्वेंसी होगी अगर हम लोग हाफ वेव लेंगे, और अगर मुझे फ्रीक्वेंसी को इंक्रीज करना है तो उस केस में मुझे क्या करना पड़ेगा, हम लोग क्या बोलेंगे, बोला output frequency is equal to two times of input frequency होती है फुल वेव रेक्टिफायर के अंदर। तो ये कौन सा है तुम्हारा, बोला सर ये होगा फुल वेव रेक्टिफायर, ठीक है। और फुल वेव रेक्टिफायर अब आगे क्या यूज करोगे, बोला सर आगे तुम्हें इसको अगर कन्वर्ट करना है कंप्लीटली तो उस केस के अंदर आप लोगों को फिल्टर्स को यूज करना पड़ता है। किसको यूज करना पड़ता है, फिल्टर्स। बेटा आगे जाके पढ़ोगे जब तुम इंजीनियरिंग करोगे तो फिल्टर्स आप लोगों का ट्रिपल ई के एक सब्जेक्ट के अंदर आता है, तो फिल्टर्स आप सभी को यूज करना पड़ेगा। यानी कि फुल वेव रेक्टिफायर एक्स हो गया, वाई आप लोगों का क्या हो गया, यहां पे फिल्टर्स हो गया। अब फिल्टर के अंदर भी कौन सा यूज कर सकते हो, बोले सर कैपेसिटिव फिल्टर को यूज कर सकते हो, तो यहां पे कैपेसिटिव फिल्टर भी आप लोग इसको बोल सकते हो। आगे बोला गया है if the centre tape क्या है, centre tapping is a shift towards the diode D1, ठीक है, as shown in the diagram draw the output wavelength of given. तो भैया आउटपुट वेवलेंथ क्या होगी, अब आपको पता है शिफ्टिंग कर रहे हो तो शिफ्टिंग के केस में क्या हो जाएगा, बोले सर शिफ्टिंग के केस में क्या हो जाएगा हमारी आउटपुट। देखो आपको ये तो कंफर्म होना चाहिए कि फुल वेव रेक्टिफायर की बात करते हैं तो नॉर्मली क्या बन जाएगी इसके आउटपुट जो आएगा, अगर मैं ये देखो इस तरीके से इनपुट देता हूं तो इसका आउटपुट क्या आता है, बोले सर आउटपुट इस तरीके से ही आपको देखने को मिलता है, ठीक है जी, ये आउटपुट आपको देखने को मिलता है। लेकिन जैसे ही तुम क्या कर रहे हो, इसको शिफ्ट, सेंटर टैपिंग को शिफ्ट कर रहे हो टुवर्ड्स the क्या है D1, और D1 की तरफ शिफ्ट करोगे तो उस केस के अंदर आप लोगों का जो वेवलेंथ है वो क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी D1 की, और D2 की क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। यानी कि फिर ये जो तुम्हारा फाइनल जो बनेगा, फाइनल जो बनेगा वो कैसा बनेगा, इस तरीके से मान लो, ठीक है, याद रखिएगा जिधर भी तुम शिफ्टिंग करोगे, मान लो इसको D2 की तरफ शिफ्टिंग करते तो D2 कम होता, D1 क्या होता तुम्हारा ज्यादा होता। ठीक है जी बेटा, समझ में आ गया है, D1 तुम्हारा कम होता, D2 तुम्हारा ज्यादा होता। अब मेरी बात एक और सुनिएगा, मैं आपको यहां पे एक और चीज बोलना चाहूंगा, सुनो। जैसा आप लोगों ने देखा होगा कि सर अगर मैं हाफ वेव रेक्टिफायर लेता हूं तो आपको पता होना चाहिए हाफ वेव रेक्टिफायर की बात करते हो तो हाफ वेव रेक्टिफायर की अगर मैं यहां पे बात करता हूं तो क्या होता है, अगर मैं हाफ वेव रेक्टिफायर की बात करता हूं तो क्या होगा भैया, हाफ वेव रेक्टिफायर की जब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि इनपुट फ्रीक्वेंसी जो होती है ना वो आउटपुट फ्रीक्वेंसी के बराबर होती है। क्यों? क्योंकि सर हम लोग जानते हैं उसके अंदर ग्राफ कैसा बनता है, इस तरीके का ग्राफ बनता है, ठीक है। वहां पे क्या होता है, इस तरीके से देखो, इसमें काम करेगा, इसमें काम नहीं करेगा, फिर इसमें काम करेगा, इसमें काम नहीं करेगा, तो इस तरीके से तुम्हारा ये बनता है। और अगर मैं यहां पे बात करता हूं इसके अंदर फुल वेव के अंदर, तो आप देखोगे जब उसकी इनपुट की एक वेव आ रही है उस टाइम पे इसकी दो आ चुकी है, तो यानी कि वेव का मतलब क्या हुआ कि सर कहां से वो अपने आप का रिपीटिशन कर रहा है, ठीक है। तो यहां से कितना हो जाएगा, बोलो sir F naught is equal to two times of of input की बात हम लोग यहां पे कर रहे हैं, ठीक है जी। तो इस तरीके से तुम्हें इनको करना था। आगे आइए, आगे अगर हम लोग चलते हैं 23 की तरफ, तो 23 के अंदर बेटा ये तो ये मान लो कि फिक्स्ड सवाल है, ये तुम्हारा क्या है, फिक्स्ड सवाल है, हर साल आता है, फिक्स्ड क्वेश्चन है भाई ये तो, ये तो फिक्स्ड क्वेश्चन है। या तो तुम्हारा न्यूमेरिकल आएगा, फिक्स्ड क्वेश्चन है, या तो तुम्हारा न्यूमेरिकल आएगा, न्यूमेरिकल आएगा, या फिर क्या है बेटा इसके अंदर आप सभी को क्या देखने को मिलेगा, या तो न्यूमेरिकल आपको देखने को मिलेगा या आपको थ्योरी देखने को मिलेगी, हर साल का फिक्स है ये। चलिए क्या बोला गया, पढ़िए। बोला गया है find the expression for the capacitance of the parallel plate capacitor, plate area ये है, सेपरेशन डी है, dielectric slab of thickness D. देखो आप लोग इसकी डेरिवेशन कर सकते हो, मैं मानता हूं, मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट है ना प्योरली मैं उसकी बात कर लेता हूं। मुझे पता है कि डेरिवेशन आप में से 100% बच्चा इसका कर लेगा, लेकिन जो इसके तीन केसेस होते हैं ना उन केसेस को मैं समझाना चाहूंगा, क्योंकि देखो अगर मैं इसकी डेरिवेशन कराऊंगा उतना ही टाइम लगेगा, लेकिन उन तीन केसेस को जब आप लोग एक बार देख लोगे ना उसके बाद में आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो इसके अंदर देखो क्या तीन केसेस है। देखो एक होता है जब हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे डायलेक्ट्रिक को इंट्रोड्यूस करते हैं, तो डायलेक्ट्रिक, ठीक है, डायलेक्ट्रिक इंट्रोड्यूस करने के बाद हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है, इंट्रोड्यूस करने के बाद में कैसे देखो, सबसे पहले मैं बोलता हूं कि मान लीजिए सर मेरे पास क्या है एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, ढंग से सुनना कैसे लगाया जाता है, फिर तुम दिक्कत करते हो। बोलो मान लीजिए सर मेरे पास क्या है, ये पैरेलल प्लेट एक कैपेसिटर है, ठीक है, यहां से मैंने एक पैरेलल प्लेट कैपेसिटर ले लिया है, ठीक है। अगर ये पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है, देखो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर अगर है तो ऑब्वियसली बात है एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, तो मैंने इसकी चार्जिंग कर दी है, ये लो, किसको दिक्कत होएगी, नहीं होएगी, ठीक है जी, या फिर अंदर की तरफ ले लो, अंदर की तरफ फिर वो बेस्ट है, ठीक है। अब देखो क्या होता है, सुनना ढंग से मेरे भाई। सबसे पहले एक चीज याद रखना, देखो आप जब भी किसी चीज को इंट्रोड्यूस करते हो ना उसकी दो कंडीशंस होती हैं, या तो वो पार्शियली फिल होगी, ठीक है, आपको जो पहला केस बोला है ना वो पार्शियली फिल का ही बोला है, जब भी आपको बोला है ना पार्शियली फिल की कंडीशन ही बोली है। दूसरे में बोला है कि अगर मेटलिक स्लैब को इंट्रोड्यूस कर देते हो तो क्या होता है, तो उस केस को भी हम लोग देखते हैं, ठीक है। One by one between plates capacitor, in which of the case would be capacitance will more and why, ठीक है। तो देखो पार्शियली फिल होता है और एक होता है फुल्ली फिल की कंडीशन होती है। क्या होती है बेटा, फुल्ली फिल की कंडीशन होती है। अब मेरे भाई देखो तुमसे बोला गया ना, उसने क्या बोला है, तुम्हें यह नहीं बोला कंप्लीटली फिल करना, उसने बोला कि तुम्हें इसके अंदर क्या करना है, इसके अंदर एक स्लैब को इंट्रोड्यूस करा देना है। तो ये तुमने क्या किया, स्लैब को इंट्रोड्यूस कर दिया मान लो, ठीक है जी। इसका क्रॉस सेक्शनल एरिया कितना है बेटा, ए है, ठीक है, क्रॉस सेक्शनल एरिया ए है, इसकी थिकनेस कितनी है, टी है, और इसकी बड़े वाले की कितनी है, डी है। याद रखना हमेशा कि जब डी है, अगर मैं डी की बात कर रहा हूं तो एक चीज दिमाग में बिठा लो कि आप लोगों का जब D should be greater, D, अरे यार हाँ, D should be greater than T होता है ना, उस कंडीशन की बात कर रहे हैं, इसी को तुम लोग बोलते हो पार्शियली फिल, ठीक है, इसी को बोलते हो। इसको जब तुम लोग सॉल्व करते हो ना तो उस केस में तुम्हें कैपेसिटेंस की जो वैल्यू मिलती है ना वो मिलती है एप्सिलॉन not a divided by D minus T one minus one upon K. इसी की वैल्यू को सॉल्व करने के लिए वो तुम्हें कह रहा है। यही जो वैल्यू है ना epsilon naught A D minus T है वन माइनस, ये जो पूरा फॉर्मूला है ना इसी को वो सॉल्व करने के लिए आप सभी से कह रहा है। क्या बोल रहा है, epsilon naught A D minus T one minus one upon K. अब चाहोगे अंदर मल्टीप्लाई करोगे तो डी माइनस टी हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टी बाई के हो जाएगा। ये तुम्हारा है मेनली, इसी को वो तुमसे सॉल्व करा रहा है। लेकिन ये कब लगाना है बेटा, ये फॉर्मूला तब लगाना है जब तुम्हारी कंडीशन कौन सी है, पार्शियली फिल। अब कल को हो सकता है एग्जामिनर थोड़ा सा स्मार्ट बन जाए। मैं देखो तुम्हें एक्स्ट्रा चीज बता रहा हूं, मुझे पता है ये डेरिवेशन तुम लोग कर लोगे, डेरिवेशन तुमसे हो जाएगी, लेकिन मेरे एक्स्ट्रा चीज बता रहा हूं जो तुम्हारे लिए बहुत जरूरी है जानना। अगर कोई भी फुल्ली फिल की कंडीशन आ जाएगी तो क्या होता है, बोला सर फुल्ली फिल का मतलब क्या होता है, what is the meaning of fully fill. बोला फुल्ली फिल का मतलब होता है सर जी जब डी बराबर किसके हो जाता है, टी के, यानी कि जो इसके बीच का गैप है तुमने इससे पूरा भर दिया है। मतलब क्या हुआ, मतलब क्या हुआ देखो, मतलब ये हुआ, मान लीजिए इस तरीके से ये तुमने एक ले ली, ठीक है, दूसरा यहां ले लिया, ठीक है, डन डन। अब तुमने क्या किया है मेरे भैया, तुमने यहां पे भर दिया है इसको पूरा, ये पूरा फुल भर दिया है, ये लो, ये तुम्हारी होती है फुल्ली फिल की कंडीशन, ठीक है, ये पूरा भर दिया है तुमने, इसको पूरा भर दिया, मैं इसमें फिल भी कर देता हूं, ये लो, ये पूरा भर दिया। तो ये होती है फुल्ली फिल की कंडीशन। क्यों? क्योंकि सर टी भी इतना ही है और डी भी इतना ही है, बोलो है ना। जब ऐसी कंडीशन होती है तो आप बोलोगे कैपेसिटेंस क्या होता है, C is equal to epsilon naught A divided by D minus, अब देखो टी और डी बराबर है, टी और डी बराबर है तो मैं क्या कर रहा हूं, डी टी की जगह डी रख रहा हूं, तो डी हो जाएगा वन माइनस वन अपॉन के, ठीक है जी। अब यहां पे देखो इसको अंदर मल्टीप्लाई कर लो, C is equal to epsilon naught A, epsilon naught A divided by क्या हो जाएगा, डी माइनस डी हो जाएगा, minus D by K, plus हो जाएगा ना, तो डी से डी गया, यहां पे क्या हो जाएगा, बोलो sir K epsilon naught A by D. जो तुम लोग फॉर्मूला लिखते हो ना वो यहां से आता है, वो फॉर्मूला यहां से आता है जब फुल्ली फिल की कंडीशन है। तो आप लोगों को थोड़ा सा इसको समझने की जरूरत पड़ेगी, अन्यथा दिक्कत आप लोगों को होने वाली होती। आगे चलिए, आगे आप सभी को बोला गया है कि सर एक और आपका होता है जिसके अंदर तुम लोग क्या करते हो बेटा, मेटलिक स्लैब होते हैं ना उसको इंट्रोड्यूस करते हो। क्या करते हो, मेटलिक स्लैब जो होती है ना बेटा उसको इंट्रोड्यूस करते हो। तो ये तुम्हारा तीसरा क्या होता है बेटा, मेटलिक, तुमने क्या किया देखो ये क्या किया है, मेटलिक स्लैब जो है ना उसको तुमने इंट्रोड्यूस कर दिया। तो मेटलिक स्लैब को तुमने क्या किया है बेटा जी, इंट्रोड्यूस कर दिया। अगर तुम मेटलिक स्लैब को इंट्रोड्यूस करते हो तो याद रखिएगा मेटलिक स्लैब के केस में क्या होता है, देखो यहां पर आप जानते हो सी is equal to क्या होता है, बोलो sir C is equal to क्या होता है, C is equal to epsilon naught A divided by D minus T है, वन माइनस वन अपॉन के है। बेटा याद रखना एक चीज, बोला सर क्या, बोला मेटलिक जब भी होगी ना चीजें उसके लिए के क्या होता है, इंफिनिटी होता है, और वन अपॉन के इंफिनिटी है तो ये क्या हो जाएगा, जीरो। बोलो हाँ है ना, जीरो है तो ये तो जीरो हो गया, तो यहाँ पे क्या हो जाता है, बोला सर सी C is equal to क्या हो जाएगा, epsilon naught A divided by हो जाएगा डी माइनस में टी, याद रखना। अब मेरे भाई अगर डी माइनस में टी हो रहा है तो अब बताओ ये तुम्हारा क्या होता है, मेटलिक का केस होता है। अब तुम लोग कमेंट सेक्शन के अंदर बता के जाना कौन सा तुम्हारा, देखो एक में थोड़ा कम हो रहा है, एक में बहुत सारा कम हो रहा है, तो कौन सा आपके लिए बेटर होगा? एक में कम हो रहा है, बताओ बताओ कौन सा तुम्हारे लिए बेटर होगा, बता दो भाई कौन सा बेटर होगा दूसरे केस में। In which case capacitance will be more और वाई, तो मैंने सबको बता दिया क्या चीजें हैं, ठीक है। तो सबसे ज्यादा किसमें होगा, बोलो सर देखो इसमें कुछ वैल्यू ज्यादा कम हो रही है, ज्यादा वैल्यू कम कर रहे हो, उसमें कम वैल्यू कम हो रही है, तो ऑब्वियसली बात है वो हमारे लिए बेटर रहेगा अगर मैं कैपेसिटेंस के पर्पज से बात करता हूं, अदरवाइज तो यही हम लोग यूज करते हैं। चलिए आगे चलते हैं और देखने की कोशिश करते हैं और चीजों को समझते हुए आगे बढ़ते हैं। देखो ये रहा, देखो क्या बोला गया कि draw a ray diagram for the formation of image of the Cassegrain's telescope. देखो यार बेसिकली आपको पता होना चाहिए, एक तो अब अगर मैं रिफ्लेक्टिंग टाइप की बात करता हूं तो आप जानते हो यहां पे दो तरीके से आप लोग देखते हो, एक तो जो न्यूटन जी ने दिया था, दूसरा इन्होंने दिया था। अब उसमें क्या किया गया था, थोड़ा सा इंप्रूवमेंट किया गया बस उसमें, क्योंकि वहां पे आपने क्या किया था, एक प्लेन मिरर को लगाया था, प्लेन मिरर लगाने के बाद में आप चीजों को देख रहे थे, यहां पे आप लोग क्या कर रहे हो, एक कॉन्वेक्स मिरर लगा रहे हो, यानी कि दो मिरर का कॉम्बिनेशन है, बस इतना सा आपको पता होना चाहिए। तो चलिए भैया पहले इसका पहले वाले का डायग्राम हम लोग देख लेते हैं। डायग्राम बहुत सिंपल सा है, चीजें इजीली आप लोग देख पाओगे, ठीक है। तो एक सेकंड मुझे दे दीजिए। तो ये देखो यहां से डायग्राम बनाइए फटाफट से, ठीक है, आ गया डायग्राम। थोड़ा सा मतलब देखो यार बेटा, देखो थोड़ा सा इसको बना लीजिएगा अच्छे से, आप लोग बना पाओगे। ये तो थोड़ा सा छोटा, हम्म, अबे यार, ठीक है ठीक है, डन, हाँ डन, ओके। यहां पे क्या है देखो, ये कौन सा है, पहला वाला कॉन्केव है, कॉन्केव है, ठीक है। आपने क्या किया है, यहीं पे आप क्या कर रहे हो, देखो बेटा एक आप लोग लगा रहे हो यहाँ पे, देखो इस तरीके से यहाँ पे, इससे क्या होगा, ये तुम्हारा क्या हो जाएगा, कॉन्वेक्स हो जाएगा। इससे क्या होगा, पूछो क्यों, क्यों लगाया जा रहा है ये, क्योंकि सर जैसे प्लेन मिरर आप लोग वहां पे यूज कर रहे थे, यहाँ पे लाइट टकरा के इससे बाहर की तरफ जाएगी और यहाँ पे आप लोग क्या करोगे, आई पीस आपका जो भी है वो लगा के रखोगे, तो इस तरीके से आप बोल दोगे, ठीक है। ये आपका क्या है, आई पीस है, ठीक है जी, आई पीस है, इसको बोलोगे आई पीस, ठीक है, डन। तो सबसे पहले देखो क्या हुआ, बोलो सर लाइट अगर यहाँ पे इंसिडेंट होती है, लाइट अगर यहाँ पे इंसिडेंट होएगी, मान लो यहाँ पे इंसिडेंट हुई, इंसिडेंट होने के बाद में टकराएगी और टकरा के यहाँ पे पहुंचेगी, ठीक है जी। उसके बाद में और लाइट इंसिडेंट होगी, थोड़ा सा इसको मैं सही से बना देता हूँ, एक सेकंड रुको, क्योंकि अबे भाई हट जा यार, एक सेकंड रुको, एक सेकंड, ठीक है, डन, ओके। देखो ठीक है, डन। अब यहाँ से देखो लाइट आई, इंसिडेंट हुई, ठीक है, यहाँ से टकराई, टकराने के बाद में यहाँ इंसिडेंट हुई, ठीक है जी, डन, ठीक है। इस तरीके से आपको देखना है, यहाँ इंसिडेंट हुई, इसी तरीके से क्या होगा, बोलो सर यहाँ से लाइट आई, ठीक है, यहाँ इंसिडेंट हुई, ठीक है, इंसिडेंट होने के बाद में क्या होगा, बोलो सर वहाँ जाके क्या होगा, सारा का सारा कनेक्ट होगा, सारा का सारा क्या हो जाएगा, वहाँ जाके आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है जी, ये रहा। तो यहाँ पे आप लोग बोलोगे कि ये क्या कर रही है, एक जगह जाके फोकस कर रही है, ठीक है, येलो येलो, ठीक है जी, बहुत बढ़िया। तो ये तुम्हारा क्या होता है, मेनली जो तुम्हें चाहिए कास्किरन्स टेलीस्कोप होता है। दूसरी चीज मैं एक चीज और बोलूँगा, वो क्या है, बोलो सर इसके अंदर क्या हुआ। देखो यार, अगर मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि इसको प्रीफर क्यों किया जा रहा है एज कंपेयर टू दूसरा, ठीक है, तो उसके पीछे का रीजन ये है कि सर देखो यहाँ पे आपकी जो लाइट है वो मैक्सिमम तुम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हो, मोर लाइट जो है ना वो आपके आएगी ऑब्जेक्टिव लेंस से यहाँ पे, और जिसकी वजह से जो इमेज होगी ना वो मुझे और ब्राइटर देखी, पहला ही हो। दूसरे की अगर मैं सिंपल बात करता हूँ तो जो आप लोगों के इसके अंदर पहले जो इश्यूज थे कि सर वहाँ पे क्या हो रहा है, कंप्लीट आप लोगों का वहाँ पे नहीं पहुँच पा रहा था, तो वो यहाँ पे क्या हो गया, थोड़ा सा अच्छे से चीजें होने लगी, जिसकी वजह से तुम्हें ब्राइटर मिलने लगा। और अगर एक और एग्जांपल लेने लगोगे तो बोल सकते हो कि जो आपका ऑब्जेक्टिव मिरर है ना वो हमारा क्या है, फ्री है, किससे, क्रोमेटिक और स्पेरिकल जो अब्रेशंस है ना उनसे ये फ्री है। तो इस तरीके से आप लोग उसके अंदर दो लिख सकते हो। अब आता है अगला, अगला इस सवाल को देखो क्या बोला गया है, draw the energy band diagram for the P के लिए दे रखा है। अगर मैं सिंपल बोलूं, ठीक है, पी के लिए दे रखा है, एनर्जी बैंड डायग्राम की बात करता हूँ तो ठीक है बेटा जी। तो यहाँ पे देखो एनर्जी बैंड डायग्राम की बात की गई है। देखो आगे बोला गया है, बोला फर्स्ट बोल रखा है T is equal to zero kelvin and room temperature, in which diagram consider an ideal diode in which conditions will be the bulb glow when the switch is open और when the switch is off. सबसे पहले मुझे बताइए, देखो दो चीज है, कंडीशन देखो आपको पता होनी चाहिए। आइए सबसे पहले देखो, अगर जीरो पे होगा, जीरो केल्विन पे होगा सर कोई मूवमेंट नहीं होगा, उनके बीच का एनर्जी बैंड गैप है वो बहुत ज्यादा होगा, और एनर्जी बैंड गैप ज्यादा होने की वजह से क्या होगा, बोले सर एनर्जी बैंड गैप ज्यादा होगा तो उसकी वजह से इलेक्ट्रॉन्स जो हमारे हैं वो बैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड के अंदर नहीं जा पाएँगे। बोलो बिल्कुल ठीक है, एक तो ये हो गया। सेकंड कंडीशन, अगर तुम रूम टेम्परेचर पे टेम्परेचर बढ़ाओगे तो टेम्परेचर बढ़ाने के बाद में क्या होगा कि इलेक्ट्रॉन्स जो है, अब देखो टेम्परेचर, देखो आपको पता है ना टेम्परेचर बढ़ेगा सेमीकंडक्टर्स के अंदर तो कंडक्टिविटी इंक्रीज होगी। क्यों? क्योंकि सर टेम्परेचर बढ़ा, रेजिस्टेंस कम हुआ, रेजिस्टेंस कम हुआ, रेजिस्टिविटी कम हुई, कंडक्टिविटी इंक्रीज हुई। क्यों? रेजिस्टिविटी और कंडक्टिविटी की बात करते हैं तो दोनों के बीच में क्या होता है? रेसिप्रोकल होता है। इस वजह से क्या होता है? दोनों के बीच में रेसिप्रोकल होता है, इस वजह से आप लोग कहोगे, ठीक है जी। तो वहां पे आप लोगों के लिए वो हो जाएगा। और एनर्जी बैंड डायग्राम है वो आप लोग उसको ड्रॉ कर लेंगे। अब यहां पे बोला गया है in given diagram consider an ideal diode in which condition will be bulb glow. पहला स्विच ओपन रहेगा या स्विच ऑफ रहेगा, बताओ कौन सी है, बोलो बोलो क्यों, बोलो सर ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ, बोलो सर स्विच क्लोज होना चाहिए या ओपन होना चाहिए तब बात बनेगी, बोलो। Because sir देखो आप मुझे एक चीज बताइए, बल्ब है यहां पे क्या है, बोलो सर डायोड लगा हुआ है। अगर मैं डायोड की बात करता हूं, डायोड किसमें वर्क करता है, फॉरवर्ड बायस में। अगर ये कनेक्टेड हुआ तो उस केस में क्या होगा कि सर करंट फ्लो होगा, करंट फ्लो होने की वजह से डायोड के थ्रू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सर इसके कंपैरिजन में उसके रेजिस्टेंस तो कम है, इस वजह से। तो कंडीशन कौन सी है जहां हमें ये जलाना है, बल्ब को ग्लो कराना है, तो वो हमारी होगी when the switch is open. Switch open अगर होगा तो उस केस की बात हम लोग यहां पे कर रहे हैं, ठीक है जी। बीच बीच में बेटा आपके वीआई कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हैं तो उनको आप लोग देख लीजिएगा, मैं आपको यहां पे कराता भी जा रहा हूं, बट थोड़ा सा देखते जाइएगा, ठीक है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। बोला गया ये देखो क्या है, ये आप लोगों को क्या बोला गया पढ़िए एक बार, बहुत अच्छा सवाल है, एकदम देखने वाला सवाल है, चलिए देख लेते हैं। बोला गया है a boy is holding a smooth and hollow and non conducting pipe, ठीक है, vertically with charge spherically ball of mass 10 gram, ठीक है जी। मास की बात है, मास कितना दे रखा है, अगर मैं गिवन डेटा की बात करता हूं, चलो गिवन डेटा देख लेते हैं, थोड़ा सा आइडिया लगेगा। तो गिवन डेटा की मैं यहाँ पे बात करता हूं, तो गिवन डेटा कितना दे रखा है, 10 ग्राम दे रखा है। मास की अगर मैं बात करता हूं, जो बॉल का मास है उसकी बात कर रहे हैं, तो 10 ग्राम हुआ बॉल का मास। किसकी बात कर रहे हो बेटा, बॉल का मास है, ठीक है जी। आगे बोला गया है carries a charge of 10 milli coulomb inside it, ठीक है। तो बॉल की बात कर रहे हैं, स्मॉल बॉल है जो स्फेरिकल, जो आप लोगों की बॉल है ऑफ मास, तो स्फेरिकल बॉल है, इसी के लिए चार्ज आपको गिवन है, कितना दे रखा है बेटा, 10 मिली कूलम है, यानी कि सर 10 into ten to power minus three coulomb आपका हो गया, ठीक है। आगे बोला गया inside it which is free to move along the axis of the pipe. अब तुमने पाइप को अगर वर्टिकली रख रखा है, अगर पाइप को वर्टिकली रख रखा है तो ऑब्वियसली बात है नीचे क्या लगेगा, एमजी, बोलो है ना। अगर तुम इसको देखोगे तो नीचे क्या लगेगा, एमजी, ओके बात है। The boy is moving the pipe from east to west, ठीक है जी, ईस्ट से वेस्ट की तरफ मूव कर रहा है in the presence of magnetic field 2 tesla. तो यार मैग्नेटिक फील्ड भी आपके पास आ गया है, अब कितना है, 2 टेस्ला की बात कर ली, ठीक है। आगे बोला गया है with What minimum velocity should the boy move the pipe such that the ball does not move along the axis? ऐसी मिनिमम वेलोसिटी बताइए जिसके वजह से जो आप लोगों का मिनिमम वेलोसिटी की वजह से जो बॉल है वो आपकी मूव ना कर पाए एक्सिस के अलोंग। बोला गया है also determine the direction of the magnetic field. यार देखो, आपको एक चीज पता होना चाहिए, अगर मैग्नेटिक फील्ड के अंदर कोई भी चार्ज, चार्ज पार्टिकल है और मूव कर रहा है तो आपको पता है कि मैग्नेटिक फील्ड क्या करता है, फोर्स लगाता है। कितना लगाता है, Q V B sine theta. अब इसने बोला है, इसने बोला है ball does not move along the axis, यानी कि एक्सिस के अलोंग ना घूमे, तो उसके लिए क्या जरूरत है, बोला सर एमजी को बैलेंस कर रहा होगा हमारा मैग्नेटिक फील्ड की वजह से लगने वाला फोर्स, तब जाके बात हो रही है। तो यार मैं बोलूंगा कि जो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से लगने वाला फोर्स है वो ग्रेविटेशनल फोर्स को क्या कर रहा है, बैलेंस कर रहा होगा। यहां पे आप बोलोगे Q V B sine theta आप सभी का हो जाएगा इक्वल्स टू क्या हो जाता है, बोलो सर ये हो जाएगा एम जी। अब मुझे यहां पे पता है कि साइन थीटा को मेरे को क्या करना है भैया, मैक्सिमम रखना है, वन है थीटा को, तो ये क्या हो जाएगा Q V B M G आप सभी का हो जाता है। और यहां से क्या हो जाएगा, बी की बात है, किसकी बात है बेटा, बी की। बी क्या, क्या पूछा है हमसे, डिटरमाइन the magnetic field, और मैग्नेटिक फील्ड तेरे पास है, वेलोसिटी की बात की है, तो v is equal to कितना हो जाएगा बेटा, एम जी डिवाइडेड बाई क्या हो जाता है, क्यू बी। देखो मास की बात है, मास कितना दे रखा है, अगर आपको पता है दस ग्राम है, ग्राम को किसमें कन्वर्ट करोगे पहले तुम लोग, बोलो सर ग्राम को मुझे किलोग्राम में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा ten into ten to power minus two. देखो दो कंडीशन है, अगर इस जी को तुम लोग लेना चाहो, सॉरी इसको नहीं, जो तुम्हारा है ना कि यहाँ पे एम जी है, ये जी है, इस जी की अगर बात करोगे तो इसको 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर लिया जाता है, और अगर तुम्हें, अ, न्यूमेरिकल्स में दे रखा है तो तुम लोग इसको 10 भी कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है ना भाई, इसलिए तो इसको मैं कंसीडर कर रहा हूं 9.8, ठीक है, डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा चार्ज, चार्ज कितना है 10 into ten to power minus three, ठीक है, और इंटू में क्या हो जाएगा, बोलो सर इंटू में क्या हो जाएगा, इंटू में आपका मैग्नेटिक फील्ड कितना दे रखा है 2, तो देखो क्या हो जाएगा, बोलो सर 10 से 10 गया, ठीक है, इस 2 से ये गया 4, देखो कितना हो जाएगा अट्ठानवे, four point nine, four point nine. अगर इसको ऊपर लेके जाओगे टेन टू पावर माइनस थ्री है तो ये कितना हो जाएगा, बोलो sir four point nine into ten to power one हो जाएगा। बोलो हाँ है ना, कितना हो जाएगा four point nine ten to power one. एक बार चेक करो, रुको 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 एक बार कि यहाँ पे क्या दे रखा है ten, ten into ten to power ये है, और ये क्या दे रखा है मिली है ना, मिली कुला में, ठीक है, तो ten into ten to power minus three हो जाएगा, और उसके बाद में 2 हो जाएगा, ऊपर जाएगा 1 हो जाएगा, ठीक है। कुछ और तो नहीं रह गया, कुछ और तो नहीं रह गया इसके अंदर, एक बार चेक करो, कुछ और तो नहीं रह गया है, हाँ भाई कुछ और तो नहीं रह गया है, क्योंकि मिली कुराम दे रखा है ना, तो ठीक है 4.9 इंटू वन आप सभी का आ रहा है, इंटू टेन पावर वन आ रहा है।
अगर मैं इसको देखूं तो थोड़ा सा और एक बार मुझे बताओ, देखो यहां पे क्या दे रखा है, मास आपको 10 ग्राम दे रखा है, 10 ग्राम को किलोग्राम में कन्वर्ट करोगे तो टेन टू पावर थ्री हो गया ना यार, ten into ten to power three होगा ना भाई, sorry ten into ten to power three होगा ना यार, ये ten into ten to power three, sorry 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 Shaktimaan, ten into ten to power three होगा ना, किलो में कन्वर्ट करना है ना, किसमें कन्वर्ट करना है, किलो में, तो ten into ten to power minus three हो गया, ठीक है, ये किलोग्राम में हो गया, ठीक है। अगर मैं इसको देख रहा हूं तो यहां से कितना हो जाएगा, बोलो सर ऊपर से भी ये देखो इस तीन से ये तीन गया तो भाई ऑब्वियसली बात है 4.9 ही आएगा, 4.9, 4.9 मीटर पर सेकंड आप सभी की है स्पीड इसकी, 4.9 मीटर पर सेकंड है, ठीक है। अब बात आती है सर क्या स्पीड की बात है, 4.9 मीटर पर सेकंड। अब मुझे एक चीज समझाओ तुम लोग, मैं पूछना चाहूंगा क्या है, तुमने यहां पे मिनिमम वेलोसिटी तो निकाल ली, अब बात आती है should boy move the pipe such that the ball does not move along the axis, तो ये तुमने बैलेंसिंग कंडीशन निकाल ली है। Also determine the direction of the magnetic field, यानी मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, सोच के बताओ। अगर मैं यहां पे बोलता हूं कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, बोलो सर अगर मैं मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन की बात करूंगा तो आप सभी को पता है अगर मैं फ्लेमिंग्स का लेफ्ट हैंड रूल यूज करता हूं तो उस केस में क्या हो जाएगी, बोलो सर नॉर्थ से साउथ की तरफ क्या हो जाएगी, नॉर्थ से साउथ की तरफ, तो ये क्या हो जाएगी, नॉर्थ टू साउथ आपकी डायरेक्शन हो जाएगी, नॉर्थ से साउथ की तरफ ये आपकी डायरेक्शन हो गई है, ठीक है जी। अगले सवाल की तरफ मूव ऑन करते हैं, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। फोर्स क्या अपवर्ड डायरेक्शन है इसकी वजह से। अगला सवाल ये, अगला सवाल है ये, ये बहुत प्यारा सवाल है यार, एकदम गजब सवाल है, एकदम कातिल सवाल है। इस सवाल में तो मजा आने वाला है भाई, मजा आने वाला है इस सवाल के अंदर। देखो पढ़ो सवाल को एक बार अच्छे से देखो क्या क्या दे रखा है, एक बार सवाल को ढंग से पढ़ते हैं जिससे हमें इसके चीजें और समझ में आए। और कुछ भी है इसके अंदर, हाँ ये भी है सवाल इसके अंदर, हाँ ठीक है डन। बोले गए हैं a light ray entered a right angle prism undergoes the refraction at the face AC। तो एसी के ऊपर रिफ्रैक्शन होना है, क्या होना है, एसी के ऊपर अगर रिफ्रैक्शन होना है तो आप मुझे बताइए एसी की बात करें तो एंगल किस पे आई है, 45 पे आई है, ठीक है। अगर एंगल 45 तो इंसिडेंट एंगल कितना है, 45 है, ठीक है। आगे बोला गया कि what is the refractive index of the material of the prism in figure 1। इस फिगर 1 के अंदर इस जो आपका ये है इसका बताइए क्या होगा। तो आप मुझे बताइए किस एंगल पे आई है, 45 डिग्री पे। आप लोग निकाल सकते हो, बोलो सर 45 डिग्री भी इसका क्या होगा, क्रिटिकल एंगल की फॉर्म में होगा, क्योंकि इसके बाद में अगर ये 45 से कम ज्यादा पे होती है तो चीजें अलग होने लगती हैं। तो यहां पे आप लोग बोलोगे क्या, बोलो सर इसका मुझे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालना क्या होगा मुझे नहीं पता, ठीक है। इंसिडेंट कितने पे हुई है, 45 डिग्री पे हुई है। इंसिडेंट कितने पे हुई है, 45 डिग्री पे। बस इंसिडेंट एंगल की अगर मैं यहाँ पे सिंपल बोलता हूं तो इंसिडेंस एंगल कितना हो जाएगा, अगर मैं सिर्फ इंसिडेंस एंगल की बात करता हूं, ठीक है, इंसिडेंस एंगल कितना है भैया, इंसिडेंट एंगल आपका है 45 डिग्री, ठीक है। अगर ये 45 डिग्री है तो आप मुझे बताओ एक बार ढंग से, मैंने बोला सर क्या, देखो आपने पढ़ा हुआ है ना कि सर साइन, अब आप बताओ 45 है तो 45 इसका एंगल दूसरा होगा, क्रिटिकल एंगल की बात करोगे तो 45 पे गई तो, तो ये 45 हुआ, अगर 45 है तो वन अपॉन म्यू हो गया। 45 पे क्या होता है, one upon under root two, और म्यू इज इक्वल टू क्या होता है, बोलो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, one upon under root two. इसको सॉल्व करोगे तो भैया टू अंडर रूट टू उधर जाएगा, म्यू उधर आ जाएगा, तो म्यू की वैल्यू कितनी आ गई, अंडर रूट टू। म्यू की वैल्यू कितनी आ गई, अंडर रूट टू। यानी कि जो भी आप मटेरियल यूज कर रहे हो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, बोला सर अंडर रूट टू है। अब यहां पे पढ़ो इस सवाल को क्या बोला गया, if the side AC of the above prism is now surrounded by a liquid of refractive index 2 by under root 3 as shown in the figure। भैया शो इन द फिगर यानी कि अगले फिगर के अंदर है, ऐसी है, तुमने क्या किया है, इसको लिक्विड के अंदर इमर्स्ड आउट कर दिया है। अब तुमसे पूछा गया बताओ क्या होगा, तो मेरे भाई अब क्या होगा, क्योंकि देखो मुझे म्यू निकालना पड़ेगा और म्यू निकाल के फिर मैं वापस जाऊंगा और वैल्यू निकालूंगा, ठीक है। यहां पे क्या बोला गया सुनो, बोला क्या है, if the prism in, uh, if the side AC of the above prism is now surrounded by the liquid, भाई तुमने इसको लिक्विड से सराउंडेड कर दिया, ठीक है, और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, टू बटे अंडर रूट थ्री है, ठीक है, as shown in the figure, ठीक है, determine if the ray continues to graze along the interface AC or undergoes total internal reflection or undergoes reflection into the light, uh, liquid। तो लिक्विड के अंदर ये आप लोगों का क्या हो रहा है, इसका टीआईआर की कंडीशन हो रही है। तो एंगल मुझसे पूछा गया, बताओ कितना एंगल होगा, एंगल पे जाना है। तो सबसे पहले मुझे बताइए अगर लिक्विड है तो भाई मेरे मुझे एक चीज बताओ, मैंने आपको बता रखा है, बोलो सर क्या, देखो अगर मैं म्यू की बात करता हूं तो आप जानते हो क्या हो जाएगा, बोलो sir mu g by mu liquid, बोलो हाँ है ना, याद है, याद करो लेंस मेकर्स फॉर्मूला, जिसको तुम पानी में डुबोते हो उसकी बात है, ठीक है जी। तो ये क्या हो जाएगा, mu g by mu liquid, बोलो राइट है। अगर mu g by mu liquid है तो म्यू जी की वैल्यू कितनी है, अंडर रूट टू है, इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, कितनी दी है इसके अंदर, two by under root three दी है, तो ये हो जाएगा two by under root three है, ठीक है जी। अगर मैं यहां से देखूं इसको, अगर मैं देखूं तो अंडर रूट से अंडर रूट कट जाएगा, one upon under root two बचेगा। क्यों, क्योंकि देखो टू को क्या लिख सकते हो, टू को लिख सकते हो अंडर रूट टू इंटू में अंडर रूट टू, बोलो है ना, under root two into under root two, तो ये क्या आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा, यहां से नीचे लिखोगे तो अंडर रूट टू इंटू में अंडर रूट टू है, और नीचे क्या आ जाएगा अंडर रूट थ्री है, ऊपर क्या आ जाएगा अंडर रूट टू, इससे ये गया, ये ऊपर जाएगा कितना हो जाएगा under root three by under root two हो जाएगा, बोलो ठीक है। अब बात आती है किसकी, बोलो सर ये तो तुमने म्यू निकाल लिया, अब वही अगर इसको टी आई आर से घुमाना है तो भैया क्या हो जाएगा, बोलो सर साइन, मैं इसको बोल देता हूं I C is equal to क्या हो जाएगा, बोलो सर ये हो जाएगा वन अपॉन में under root three by under root two, ऊपर जाएगा क्या हो जाएगा, बोला under root two by under root three, under root two by under root three आप सभी का ये है। अगर यहीं से अगर आई सी निकालते हो तो साइन इनवर्स में कितना आ जाएगा, साइन इनवर्स है under root two by under root three है बेटा, और इसको सॉल्व करोगे तो कितना आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली, देखो अब आप जानते हो यहां पे देखो कितना हो जाएगा, पावर हाफ है तो under root two one point four one four divided by one point six one six, यानी कि लगभग लगभग सात बटे आठ, मतलब लगभग लगभग ये मान के चलो 45 से तो बड़ा ही होगा। One upon under root two है तो one point one upon one point four one four one four है, under root three by T two से छोटा होगा, क्यों? क्योंकि सर 1.732 है, डिवाइडेड बाई 2 करोगे तो 0.866 के आसपास जाएगा, तो उससे तो छोटा आएगा, यानी कि अप्रोक्सीमेटली मान लो मैं इसको बस वैसे ही लिख रहा हूं, चौवन पॉइंट चौवन डिग्री के आसपास आएगा, ठीक है जी, चौवन डिग्री के आसपास आएगा, तो एक बार चेक भी कर लेना, ठीक है बेटा जी, चौवन डिग्री के आसपास ये आने वाला है। किसके आने वाला है? चौवन डिग्री के आसपास आएगा, जो भी आप लोगों को है देख लीजिए। और यहां पे दे रखा है, अरे वाह, यहां पे दे रखा है given sine inverse under root two by, अरे वाह भाई ठीक है, फिर तो काम बन गया, अरे फिर तो काम बन गया, 54.6। लो भाई, अब बोला गया कि draw the ray diagram represent, draw the represent, draw the ray diagram represent the path followed by the incident ray with the corresponding angle value, कि भैया कौन सा पाथ को ये फॉलो कर रहा है उसकी बात है। चलो आओ, तो सबसे पहले देखो आपको पता है कि यहां पे मुझे क्या बनाना पड़ेगा, बोलो सर नॉर्मल बनाना पड़ेगा, क्या बनाना पड़ेगा? नॉर्मल बनाना पड़ेगा। तो ये मेरा क्या हो गया? नॉर्मल, ठीक है जी। अगर ये नॉर्मल है तो अब मुझे एक चीज बताओ, बोलो सर अगर मैं यहां पे बोलूं तो देखो ये कितने पे आई है, 45 पे आई है। अब मुझे बताओ कि इसके कंपैरिजन में ये लिक्विड है, इसके कंपैरिजन में ये, तो ये क्या करेगा? बोलो सर ये जो ग्लास है उसके कंपैरिजन में लिक्विड का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो कम है। अगर कम है तो उस केस में आप बोलोगे कि ये क्या करेगी, अवे फ्रॉम the normal जाएगी। क्या करेगी? अवे फ्रॉम the normal जाने वाली है। क्या कर रही है? अवे फ्रॉम the normal, ये लो अवे फ्रॉम the normal, ठीक है जी, okay, away from the normal आप सभी की ये जा रही है। अब यहां पे सबसे बड़ी कहानी एक आती है, बोलो सर इसके लिए टू बाई थ्री है, इसके लिए क्या निकालोगे? यहां पे आईसी की वैल्यू क्या है बोलो, बोलो सर are की वैल्यू भी तो निकालनी पड़ेगी ना, कि ये ये तो तुमने इंसिडेंट की बात कर ली है कि इंसिडेंट कितने पे आया है, 45 पे आया है, कोई दिक्कत की बात नहीं, इंसिडेंट तुमने देख लिया 45, लेकिन आर क्या होगा, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, तो 45 तो ये है। अब मैं यहां पे बोलता हूं सुनो, यहां पे देखना क्या दे रखा है, बोलो sir sine R is equal, अरे यार sine R is equal to, बताओ two by under root three है, तो ये क्या हो जाएगा, बोलो sir one upon two by under root three, one upon mu ही तो होता है, तो ये हो जाएगा under root three by two है, और under root three by two कितने पे होती है, साठ डिग्री पे, ये लो, ठीक है जी, साठ डिग्री। तो इस तरीके से तुम्हें ये सवाल को सॉल्व करना था, ठीक है जी, इस तरीके से तुम्हें ये सवाल को सॉल्व करना था। अब इससे ज्यादा इसके अंदर कुछ नहीं करना आपको, ठीक है। और इसके अलावा बेटा we I very important questions भी आपको दे रखे हैं, तो उनको एक बार सॉल्व करके देख लीजिएगा। अगर नहीं आएंगे तो मैं किसी एक क्लास के अंदर आप सभी को वो करा दूंगा, वेरी इंपॉर्टेंट। चाहो तो इसका इसके साथ वाला देख लेते हैं, चलो एक है इसके साथ वाला, कौन सा सवाल था ये भाई, 27 नंबर है, तो 27 नंबर के आसपास वाला कोई सवाल है क्या, देखते आओ।
छब्बीस सत्ताईस, ये रहा लिक्विड, ये देखो डायग्राम तो पूरा बना ही हुआ है। हाँ ये रहा, देखो ये वेरी इंपॉर्टेंट कुछ सवाल दिया गया है, इसको देख लेते हैं। क्या बोला गया है, a ray of the light is incident on the equilateral prism. अगर इक्विलेटरल प्रिज्म की बात है तो देखो प्रिज्म का फॉर्मूला तुम्हारे दिमाग में झट से आना चाहिए। देखो वेरी इंपॉर्टेंट है, तो प्रिज्म का फॉर्मूला क्या कहता है, mu is equal to sine A plus del M divided by two divided by sine A by two. ठीक है जी, ये तुम्हारे दिमाग में आ गया है। बोला सर बिल्कुल ठीक है। अगर ये इक्विलेटरल प्रिज्म है तो इक्विलेटरल प्रिज्म के अंदर आप सभी जानते हो कि आप लोगों का जो एंगल ऑफ प्रिज्म जो होगा वो कितना हो जाएगा, साठ डिग्री का। ठीक है जी, अब बोला गया है सुनो, at an angle three by four prism of the, देखो light is incident on the equilateral prism at an angle of three by four, ठीक है, है ना, थ्री बाई फोर पे इंसिडेंट हुई है, अगर इंसिडेंट तुमने की है तो ठीक है। अब आगे बोला गया इंसिडेंट ऑफ द प्रिज्म, ठीक है, अगर मैं बात करता हूं एंगल ऑफ प्रिज्म की बात करते हैं तो देखो एक काम कर सकते हैं, मतलब देखो इक्विलेटरल प्रिज्म से ये तो कंफर्म है कि भैया साठ आएगा, लेकिन अब मेरे को दिखाना है डेल मिनिमम कितना होगा, डेल मिनिमम की तरफ मुझे जाना है और इंसिडेंट एंगल निकालना है। अब इसने बोला है इंसिडेंटल, इंसिडेंट एंगल जो है ना वो क्या है, एंगल ऑफ प्रिज्म का थ्री बाई फोर है, ये इसने बोला है। इसने बोला है कि इंसिडेंट एंगल जो है ना थ्री बाई फोर है तुम्हारा इसका, किसका, साठ का, तो चार से काटोगे कितना हो जाएगा, पंद्रह चौक साठ, यार तीन पंजे पंद्रह तीन पैंतालीस, पैंतालीस डिग्री हुआ। अब बोला if the ray passes symmetrical through the prism, find the angle of minimum deviation. Minimum deviation की कंडीशन आ गई है तो minimum deviation is equal to क्या हो जाएगा, बोला I plus E minus A. भैया मिनिमम डेविएशन पे तो ये दोनों बराबर होता है, तो कितना हो जाएगा 90 माइनस 60, सीधा सीधा कितना आ जाएगा भैया 30 डिग्री आप सभी का आ जाएगा। कितना आ जाएगा 30 डिग्री आप सभी का आ जाएगा। मिनिमम डेविएशन की बात करेंगे। अब आप बोला गया है refractive index of the material of the prism, तो बस ठीक है कुछ नहीं है। अब तो म्यू इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, बोला सर साइन कितना हो जाएगा, बोला सर 60 प्लस 30 डिवाइडेड बाई 2, और यहां पे कितना हो जाएगा, बोला सर साइन ए साठ बटे दो, तो सीधा सीधा कितना हो जाएगा नब्बे बटे दो पैंतालीस, और पैंतालीस है ये तीस हो जाएगा, तो साइन पैंतालीस डिग्री हो गया है, साइन पैंतालीस डिग्री डिवाइडेड बाई साइन तीस डिग्री हो गया है। साइन पैंतालीस कितना होता है one upon under root two होता है, और इंटू में वन अपॉन टू करोगे तो ये टू पर चला जाएगा, ऊपर टू वन बाई, तो ये आ जाएगा अंडर रूट टू। तो भैया तुम्हारा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, अंडर रूट टू है। तो इस तरीके से तुम्हें ये करना था। अब यहां से आगे देखो ये जो सवाल है ये, ये मैंने करा दिया है, ध्यान रखना बेटा, कोई अगर रह गया हो तो उसको ट्राई कर लेना, ठीक है। अब यहां पे आता है कि स्टेट, देखो क्या दे रखा है तुम्हें भाई, देखो आपको यहां पे बोला गया कि state Gaussian theorem in electrostatics, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर तो आपका क्या होता है, बोला phi is equal to summation of Q divided by epsilon naught होता है। बोला गया using the theorem derive an expression for the electric field due to infinitely long straight wire of the linear charge density की बात है, ठीक है। दूसरे में बोला गया कि flux and write is SI unit, ठीक है। Gauss the obtain the expression for the electric field due to the uniformly charge infinitely plane sheet की बात है। तो चलिए इन दोनों डेरिवेशंस को कर लेते हैं जिससे हमारा काम हो जाएगा। चलिए हमारा काम हो जाएगा। आइए तो देखिए अगला सवाल जो है उसको कर लेते हैं। ये सवाल के अंदर बोला गया क्या है, देखो इस सवाल के अंदर पहले वाले के अंदर जो बोला गया ना बेटा उसको हम लोग करते हैं। तो मैं यहाँ पे एक पेज ले लेता हूं जिससे हमारा काम हो जाएगा। तो सबसे पहले हमसे क्या बोला गया, हमसे बोला गया कि भैया गॉस लॉ को बताइए। तो गॉस लॉ क्या कहता है, बट सर टोटल जो फ्लक्स है उसकी बात अगर हम लोग करेंगे तो वो हो जाएगा summation of Q divided by epsilon naught आप सभी का हो जाता है, ठीक है जी। तो ये हम लोग बोलेंगे, क्या बोलेंगे, अगर मैं गॉस लॉ की स्टेटमेंट और इसकी बात करूंगा तो सबसे पहले आप लोग बोलोगे, देखो गॉस लॉ की बात करोगे तो आप लोग जानते हो क्या होगा, बोले सर गॉस लॉ के अंदर आप बोलोगे phi is equal to summation of Q divided by epsilon naught आप सभी का होता है। या आप लोग बोल सकते हो कि the total flux of the electric field through any close surface, या बोल सकते हो total flux, total flux through क्या है, total flux through any closed surface is surface is 1 upon epsilon naught times times total charge, total charge enclosed by the surface, 1 upon epsilon 9 times total charge enclosed by surface. अब ये सरफेस कौन सी होगी, क्लोज्ड सरफेस की बात कर रहे हो तो क्लोज्ड सरफेस, ठीक है जी। आओ अब बात आती है किसकी, इसकी जो दूसरी चीज क्या बोल रही है हमसे, ये हमसे बोल रहा है इसकी के अंदर कि using the theorem derive an expression for the electric field due to infinitely long straight wire. Straight wire की बात है ना, ठीक, शीट थोड़ी है, पहले क्या है वायर है, ठीक है। तो हम लोग लिखेंगे वायर का केस है तो इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर का केस हम लोग ले रहे हैं, वायर का केस है, ठीक है जी। देखो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, एक वायर बना लूंगा, ठीक है जी। अगर ये हमारा वायर है, ठीक है, अब ये क्या है, इनफाइनाइटली लॉन्ग है, चार्ज होगा, तो ऑब्वियसली बात है मैंने इसको क्या कर दिया, ये लो चार्ज वायर कर लिया, ठीक है। अगर चार्ज होगा तो आप जानते हो, बोलो क्या जानते हैं सर, बोलो सर इसके अंदर आप बोलोगे कि सर सारे के सारे जो हैं इससे चार्जेस है तो चारों तरफ फील्ड लाइंस होंगी, तो ऑब्वियसली बात है तो मैं इस तरीके से एक सिलेंड्रिकल फॉर्म बना लूं इसकी, किसी को दिक्कत नहीं आनी चाहिए, सिलेंड्रिकल फॉर्म बना लूं इसको, किसी को दिक्कत नहीं आनी चाहिए, बोलो ठीक है जी। अगर सिलेंड्रिकल फॉर्म है तो बोलो ठीक है, हाँ या ना, ठीक है जी, ओके है ये, ओके ठीक है। अब मैं कहता हूं, बोला सर क्या, इससे आर दूरी के ऊपर क्या कर रहा हूं मैं, ये कहता हूं कि इससे आर दूरी के ऊपर अगर मैं यहां पे निकालना चाहूं तो क्या होगा, उसको देखते हैं। सबसे पहले मैंने बोला कि मैं बोलता हूं कि अगर मेरा इनफाइनेटली लॉन्ग है तो मैंने बोला कि सर यहां से एक पॉइंट लिया और यहां पे मैंने बोला कि आर डिस्टेंस के ऊपर, मैंने क्या किया, आर डिस्टेंस के ऊपर। अब दो चीजें हैं सुनना, आर डिस्टेंस के ऊपर है, अब गॉसियन सरफेस है तो एक तरीके से गॉसियन सरफेस ही मान लो इसको, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहां से तुम बोलोगे तो एरिया वेक्टर कहां होगा, एरिया वेक्टर की बात करूंगा तो वो परपेंडिकुलर टू the surface होगा, और इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन की बात करूंगा तो पॉजिटिव है, इससे बाहर की तरफ होगी, बिल्कुल ठीक है। यानी कि थीटा एंगल कितना हो जाएगा बेटा, थीटा एंगल की बात करोगे जीरो डिग्री हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्यों? क्योंकि सर दोनों के दोनों एक ही डायरेक्शन के अंदर है। मैं बोलता हूं कि इसकी लेंथ मैं कंसीडर कर लेता हूं कि ये क्या है, एल लेंथ है, ठीक है जी। और आप जानते हो इसके एरिया की बात करोगे तो एरिया आपका हो जाएगा टू पाई आर एल। वैसे तो टू पाई आर एच होता है, लेकिन मैंने इसको क्या लिखा है, टू पाई आर एल लिखा है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए जब भी आप लोग गॉसियन सरफेस की एप्लीकेशंस की बात करोगे ना बेटा, तो एप्लीकेशंस के केस में आपको सिर्फ दो चीजों पे फोकस करना है। एक है आप लोगों को यहाँ पे फ्लक्स का फॉर्मूला लगाना है, फ्लक्स लगाना है। दूसरा आपको यहाँ पे गॉस लॉ को एप्लीकेबल करना है। बस ये दो काम कर लो, तुम्हारा काम बन जाएगा। तो सबसे पहले मैं बोलूंगा कि भैया देखो, आप मुझे बताइए, अगर मैंने ये छोटू सा एरिया लिया है तो ये कितना एरिया होगा? बोले सर डीए एरिया होगा। अगर डीए एरिया है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन भी यही है, तो डीए एरिया की वजह से डी फाइव फ्लक्स होगा, क्योंकि जब छोटा एरिया है तो उसकी वजह से छोटा फ्लक्स होगा, ऑब्वियसली बात है। तो यहां पे क्या हो जाएगा, बोले सर डी फाइव आप सभी का हो जाएगा, और D phi is equal to क्या हो जाएगा, E D A cos theta आप सभी का हो जाएगा। बोलो राइट है। अगर थीटा की बात करूंगा तो जीरो डिग्री है, यानी कि वन हो गया। बोलो ठीक है। तो D phi is equal to क्या हो जाएगा, ई डी ए आपका हो जाएगा। अब मुझे एक चीज बताइए, मैं ये करता हूं कि सर अगर डी फाइव छोटे की वजह से है तो मैं पूरा अगर निकालना चाहता हूं तो इंटीग्रेशन कर दूं इसका। अगर इंटीग्रेशन कर दूंगा तो मेरा काम बन गया, इंटीग्रेशन कर देता हूं तो मेरा वहां काम बन गया, कंप्लीट का इंटीग्रेशन की बात है। तो ये कितना हो जाएगा, phi is equal to close integration में कर रहा हूं तो फाई, ये क्या हो जाएगा, ई और ए। ए की बात क्यों, क्योंकि सर डी ए का क्या होता है, ए होता है। तो ए की बात करोगे तो कितना है, टू पाई आर एल है, सीधा सीधा लिखोगे ई इंटू में टू पाई आर एल आपका हो जाएगा, ठीक है। अब यहां से आपका फ्लक्स हो गया। अगर अकॉर्डिंग टू मैं किसकी तरफ जाता हूं, बोला सर अकॉर्डिंग टू अगर मैं गॉसियन सरफेस जाता हूं, अकॉर्डिंग टू अगर मैं गॉसियन सरफेस के लिए जाता हूं तो अगर अकॉर्डिंग टू गॉस लॉ बोल दीजिए, गॉस लॉ, तो क्या हो जाएगा, अगर मैं गॉस लॉ की बात करता हूं तो क्या हो जाएगा, बोला sir phi is equal to क्या हो जाएगा, summation of Q divided by epsilon naught, इसको मान लीजिए Q divided by epsilon naught, ठीक है। तो यहां से अगर मैं इसको इक्वेशन वन दे देता हूं, इसको इक्वेशन टू दे देता हूं, तो फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू क्या हो जाएगा, फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू की बात मैं यहां पे कर रहा हूं, तो क्या हो जाएगा, बोला sir E two pi R L is equal to Q upon में एप्सिलॉन not है, तो ई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, Q divided by two pi R L epsilon naught है, या इसी को लिख सकते हो Q divided by two pi R epsilon naught और एल। बोलो ठीक है जी, नहीं है, बोलो ठीक है सर, बोलो ठीक है नहीं है, बोलो टू पाई आर एल आपका है। बोलो सर ठीक है। अब मुझे बताइए अगर मैं इसको देखूं तो क्यू बाई ये लैम्डा है, क्यू बाई लैम्डा क्या होता है? बोला सर लैम्डा यानी कि लीनियर चार्ज डेंसिटी है, तो लैम्डा बोल सकते हो, तो लैम्डा डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, two pi r epsilon naught है, और आपको पता है ई क्या हो जाएगा, इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा आर के, इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा आर के। तो इस तरीके से आप लोग करोगे क्या हो जाएगा, lambda divided by two pi epsilon naught R. अब चाहो तो दो से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लो तो क्या हो जाएगा, बोलो sir E is equal to, आप लोग चाहो तो दो से मल्टीप्लाई करोगे तो लैम्डा डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, two pi epsilon naught R हो जाएगा, इंटू में करो टू से, टू से हो जाएगा तो ये हो जाएगा टू के लैम्डा अपॉन are, ये भी कर सकते हो, तो ये भी तुम्हारा सही है। तो यही तुमसे पूछा गया है दोनों के लिए, बस ठीक है, तुमने कर लिया, तुम्हारा काम बन गया, बोलो ठीक है। तो इस तरीके से तुम्हें करना था। फाइव इज इक्वल टू ये हो गया तुम्हारा टू पाई आर एल हो गया है, और इसके बाद में तुम लोग जानते हो क्यू इज इक्वल टू क्या होता है, लैम्डा इज इक्वल टू क्या होता है, वो तुमने रखा और उसको सॉल्व कर लिया। तो लैम्डा इज इक्वल टू कितना आ गया, two pi, lambda is equal to two, lambda divided by E की वैल्यू क्या होगी, lambda divided by two pi epsilon naught और आर आपका हो गया है। चलो आओ अब अगले सवाल की तरफ मूव ऑन करते हैं और उसको समझने की कोशिश करते हैं। चलिए अगला सवाल क्या कहता है, अगला सवाल ये इसी के अंदर वो क्या बोला गया, देखो यार ये बोला गया है कि फ्लक्स की एसआई यूनिट। देखो फ्लक्स इज इक्वल टू क्या होता है, बोला सर फ्लक्स का सीधा सीधा मतलब होता है कि सर कितनी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो पर्टिकुलर एरिया से होकर गुजर रही हैं, उसको उससे एसोसिएट हम लोग फ्लक्स कह देते हैं। ठीक है, दिमाग में आ गया होगा क्या कह देते हैं, उससे एसोसिएट हम लोग फ्लक्स कह देते हैं। अब आइए काम की बात, मैंने बोला सर क्या, अगर यहां पे तुम देखोगे फाई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, बोला सर ई ए, ठीक है, कॉस थीटा होता है, ई की बात करूंगा तो न्यूटन पर कुलम होता है, और इसकी बात करोगे तो ये क्या हो जाएगा मीटर स्क्वायर। तो एक तो यूनिट ये बन जाती है। और क्या लिख सकते हो, बोला सर ई को क्या लिख सकते हो, बोला सर ई को अगर मैं बात करता हूं, देखो आप जानते हो ई इज इक्वल टू क्या होता है, we by L होता है, we by L है तो इसको लिख सकते हो वोल्ट पर मीटर, तो इसको भी लिख सकते हो वोल्ट पर मीटर इंटू में मीटर स्क्वायर, एक से एक गया तो ये वोल्ट मीटर, ये दोनों की दोनों यूनिट्स इसी की हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आगे अगर तुम लोग जाते हो बोला गया है using the Gauss law to obtain the expression for the electric field due to infinitely charge plane sheet की बात है। अगर प्लेन शीट की बात है तो आप सभी जानते हो is equal to sigma upon में टू एप्सिलॉन not है, तो ये सीधा सीधा आप लोग कर लीजिएगा बेटा, बहुत सिंपल सा है, तो इसको आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा। तो ये तो एप्लीकेशन है तो इसको सॉल्व कर लीजिएगा, मैंने एक सॉल्व करके बता दिया है। तो एप्लीकेशन है गॉस लॉ की, ठीक है, एप्लीकेशन ऑफ गॉस लॉ की बात है, ठीक है, गॉस लॉ की एप्लीकेशन है। तो ये क्या आ जाएगा, बोला sir E is equal to sigma upon में टू एप्सिलॉन नॉट आप सभी का आएगा इसके द्वारा, एक प्लेट के द्वारा। अब इसके अंदर मैं एक एक्स्ट्रा चीज बताता हूं, सुन लेना। आपको पता है सवाल क्या दिया जाएगा, ये दिया जाएगा कि मान लो तुम्हारे पास दो प्लेट है, एक के ऊपर चार्ज क्या है प्लस सिग्मा है, एक के ऊपर माइनस सिग्मा है। तुमसे बोला जाएगा बताइए इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन वन टू और थ्री एरिया के अंदर क्या क्या होगी। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए यहाँ पे पॉजिटिव है तो फील्ड की डायरेक्शन, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन आउटसाइड होता है, यहाँ पे इनसाइड होगा, और दोनों केसेस में अपोजिट होगा तो electric field, net electric field कितना हो जाएगा, जीरो। अगर यहाँ बात करोगे तो पॉजिटिव से बाहर की तरफ, नेगेटिव की तरफ, तो दोनों केसेस में ये जुड़ जाता है और यहाँ पे हो जाता है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. याद रखिएगा, क्यों? क्योंकि एक की वजह से कितना होता है, बोलो सर एक की वजह से सिग्मा अपॉन में टू एप्सिलॉन not होता है, प्लस में दूसरे की वजह से सिग्मा अपॉन में टू एप्सिलॉन not, तो दोनों को जोड़ोगे सिग्मा अपॉन में एप्सिलॉन not आप सभी का हो जाता है। इसके बाद में थर्ड की बात करोगे तो यहाँ पे भी कितना हो जाता है, जीरो। तो ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है, इसके लिए मैंने आपको करा दिया। अब आते हैं केस बेस्ड स्टडी के क्वेश्चंस को करते हैं और चीजों को समझने की कोशिश करते हैं कि क्या-क्या केस बेस्ड स्टडी के अंदर आप सभी को गिवन है और किस तरीके से सारी चीजें हैं, उनको हम लोग देखते हुए आगे बढ़ते हैं। देखो क्या बोला गया, बोला गया कि an electron with the speed of, uh, V naught less than, बहुत छोटी है, c, moving in the circular orbit R naught in uniform magnetic field, this electron is able to transfer the, uh, circular path as the magnetic field. ये पूरी कहानी है, आप लोग पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा। आगे जो बोला गया उसको भी देख लेते हैं। तो इस सवाल को देखते हैं यार। देखो पहला सवाल इसके अंदर बोला गया है, if the speed of the electron is now double to two V naught, the radius of the circle will change to. देखो यार आपको मैं एक चीज बताता हूं, आप लोगों का जो ऑफिशियली रिलीज किया गया है उस डेटा के अंदर थोड़ा सा गड़बड़ है। गड़बड़ ये है क्योंकि देखो हमने फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, क्या पढ़ा हुआ है, R is equal to क्या होता है, M V by Q V होता है, ठीक है जी। अगर यही है, आपको पता है कि यार हमने ना तो मास को चेंज कर रहे हैं, ना क्यू को चेंज कर रहे हैं, ना वी को चेंज कर रहे हैं, तो आर क्या हो जाएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू we हो जाएगा। अब जितना हम वी को बढ़ाएंगे उतना ही आर बढ़ना चाहिए, ऑब्वियसली बात है। तो यहाँ पे क्या बोला है, if the speed of the electron is now double to two V naught, the radius of the circle will change to. तो बेटा अकॉर्डिंग टू मेरे क्या आना चाहिए, टू are not ही आना चाहिए, क्योंकि अगर इसको हम लोग डबल कर रहे हैं तो इसको भी, ये भी डबल होगा। बट आप लोगों को वहां पे चार दे रखा है, तो मैं एक बार फिर भी चेक कर लूंगा, बट मेरे अकॉर्डिंग, मेरी नॉलेज के अकॉर्डिंग तो ये सेकंड ही होना चाहिए। फिर भी हम लोग इसको देख लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगले सवाल में बोला गया है, क्या बोला गया पढ़ो। अगले सवाल में बोला गया है, if v is equal to 2v naught, then the time required for one revolution of the electron will change to. देखो टाइम की अगर आप लोग बात करते हो तो टाइम is equal to क्या आता है, बोलो sir 2 pi r divided by क्या जाएगा v, बोलो राइट है, अगर है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बोलो sir 2 pi divided by v है, इनटू में क्या हो जाएगा m v by q v, बोलो है ना, यहां से ये कट गया, क्या आ जाएगा 2 pi m divided by q v. यानी कि सर टाइम पीरियड की बात करेंगे तो टाइम पीरियड यहाँ पे डिपेंड नहीं कर रहा है वेलोसिटी के ऊपर, तो आप लोग बोलोगे सीधा जो पहले था वही अब होगा, ठीक है, पहले था वही अब होने वाला है। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगले सवाल में बोला गया है a charged particle is projected in a magnetic field, the acceleration of the particle is found to be.
फाइंड। बेटा देखो यहाँ पे ये क्वेश्चन इनकम्प्लीट है, ठीक है जी। इनकम्प्लीट क्यों है? क्योंकि देखो आपको पता है इसने क्या बोला, the acceleration of the particle is found to be. अब यहाँ पे इसने ना तो हमें कोई चीज की वैल्यू दी है, और जब वैल्यू ही नहीं गिवन है तो हम x की वैल्यू कैसे निकालने की, x की वैल्यू कहाँ से निकालने, जबकि आपको पता है ना यहाँ पे कोई डेटा हम लोगों को गिवन है, तो इस वजह से ये आपका इनकम्प्लीट है। आगे बोला गया है if the given electron has a velocity not perpendicular to the B then the trajectory. देखो परपेंडिकुलर नहीं है तो ऑब्वियसली बात है हेलिकल पाथ के अंदर वो हमारा क्या करता है, मूव करता है। किसके अंदर मूव करता है बेटा? हेलिकल पाथ के अंदर मूव करता है। अगला सवाल है ये बोला गया है कि if the electron of the charge is moving parallel to the uniform magnetic field with velocity v then the force acting on the electron. तो बताइए फोर्स क्या होगा? यहां पे बात आ गई है कि फोर्स की बात आप लोग यहां पे कर रहे हो, तो आप जानते हो क्या क्या हो सकता है। बोलो सर अगर इसकी मैं सिंपली बात करता हूं तो आपका क्या आ जाएगा, इसका सेकंड ऑप्शन बिल्कुल ठीक है, क्या बी बाई we आप सभी का आ जाएगा, ठीक है जी। आगे चलते हैं, अगले इस पे आते हैं। ये जो है इंपॉर्टेंट है। अगर मैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की बात करता हूं, बेसिकली फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है, अगर मैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की बात करता हूं तो सिंपली आपको पता होना चाहिए सर एक मेटेलिक सरफेस है मेरे पास, उस सरफेस के ऊपर जब लाइट इंसिडेंट होगी, इंसिडेंट होने के बाद में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उससे बाहर निकल जाएंगे। एक सेकंड बेटा, यहाँ पे लाइट बंद हो गई है तो मैं इस लाइट को ऑन कर देता हूं, ठीक है, एक सेकंड मेरे को दे दीजिए। चलो डन, अब सही हो गया। देखो क्या बोला गया है, अगर मैं फोटो इलेक्ट्रिक जो इफेक्ट है इसकी बात कर रहा हूं कि भैया मेरे पास क्या है, मेटलिक सरफेस है सर, मेटलिक सरफेस है, तो मेटलिक सरफेस के अंदर क्या होगा कि सर जैसे ही लाइट इंसिडेंट होगी, अगर इलेक्ट्रॉन्स जो उसके अंदर है उनको जितने अमाउंट में उसको एनर्जी चाहिए उतनी अगर उसको मिल रही है तो उसके बाद में वो क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा, उसको लेके क्या हो जाएगा, बाहर निकल जाएगा। चलो ठीक है, अब बस यही पूरी कहानी है। इसके अंदर दो तीन टर्म्स होती हैं कि सर जब मिनिमम एनर्जी रिक्वायर्ड होती है उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, वर्क फंक्शन की बात करते हैं। उसके अलावा जो फ्रीक्वेंसी रिक्वायर्ड होती है मिनिमम, उसको थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या देते हैं। इसी तरीके से पूरी कंडीशंस होती हैं। और फॉर्मूला क्या होता है, kinetic energy is equal to E minus work function आप सभी कर लेते हो, या फिर कई बार आप लोगों को लिखा मिल जाता है E is equal to kinetic energy plus work function, जो आप लोगों का सही नहीं होता है। आइए चलिए सवालों का सिलसिला शुरू करते हैं। बोला गया सवाल के अंदर, बोलो सर क्या बोला गया सवाल के अंदर, सवाल एक बार हम लोग देख लेते हैं। तो आइए सवाल के अंदर बोला गया है कि in an photo electric experiment plate current is plotted against the anode potential. ठीक है, अब बोला गया है देखो यहाँ पे आप सभी को पता है, देखो दोनों का स्टॉपिंग पोटेंशियल अलग है। अगर स्टॉपिंग पोटेंशियल अलग है और उसके अलावा आप जानते हो जैसे ही आप लोग यहाँ पे वैल्यू को इंक्रीज करोगे, वैल्यू को इंक्रीज का मतलब क्या होता है, देखो आपने देखा था कि सर मेटल सरफेस की बात करते हैं, स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होता है, वो पोटेंशियल जिसके ऊपर करंट की वैल्यू जीरो हो जाए, राइट है। अब हम लोग क्या करते हैं, उधर से उसके ऊपर लाइट इंसिडेंट होगी, उसके बाद में इलेक्ट्रॉन्स उससे बाहर निकलेंगे, इलेक्ट्रॉन्स जब मूवमेंट करेंगे तो करंट की वैल्यू बढ़ेगी, और जब एकदम से जब उसका क्लाउड पूरा होता है वो क्लाउड ब्रेक होता है, क्यों? क्योंकि सर जब बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं, जब तक उनके पास सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एनर्जी नहीं रहेगी तो हम लोग क्या करते हैं, इधर से जो पॉजिटिव पोटेंशियल है उसको इंक्रीज करते हैं, जिसकी वजह से सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स वहां पे आ जाते हैं। और जब सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स वहां पे आ जाते हैं तो उस केस के अंदर आप लोगों की करंट की वैल्यू सडनली बढ़ जाती है और उसके बाद में वो सेचुरेट हो जाती है। तो आपको पता है कि यहाँ पे केस इंटेंसिटी का है और उसके अलावा किसका है बेटा, आपका फ्रीक्वेंसी का है। अब यहां पे अगर ये सेम है तो ऑब्वियसली बात है यहां पे क्या हो जाएगी, बोले सर अगर मैं बी और सी की बात करता हूं तो दोनों की इंटेंसिटी सेम है, बट यहां पे अगर मैं ए और बी की बात करता हूं तो उनके लिए क्या हो जाएगी, उनकी फ्रीक्वेंसी सेम है, यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी। आगे चलिए, इस सवाल में बोला गया कि photo electrons are emitted when a zinc plate is, क्या होगी, हीटेड होगी, हार्म्ड होगी। भैया देखो हार्म्ड का तो नहीं हो गया, subjected to high pressure, pressure की तो बात ही नहीं, या तो हीटेड की बात है या radiated by the ultraviolet light. भाई लाइट की बात आती है तो लाइट के थ्रू ही हम लोग, क्योंकि हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की बात हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी। आगे बोला गया क्या, देखो the threshold frequency for the photo electric effect on the sodium corresponding to the wavelength, wavelength इतनी दे रखी है, वर्क फंक्शन पूछा गया, तो वर्क फंक्शन क्या होता है, phi naught is equal to H F naught होता है। इसको आप लोग लिखोगे H C by lambda naught लिखोगे, एच की वैल्यू क्या होती है six point six three into ten to power minus thirty four है, और सी की बात करोगे तो three into ten to power eight है, डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, डिवाइडेड बाई हो जाएगा लैम्डा नॉट। लैम्डा नॉट की वैल्यू क्या है, बोलो सर लैम्डा नॉट की वैल्यू क्या है, पांच सौ नैनोमीटर, यानी कि टेन टू पावर माइनस नाइन। तो चलो देख लेते हैं कितना हो जाएगा। बोलो सर इसको ऊपर लेके जाओगे सत्रह हो जाएगा, तो इंटू हो जाएगा टेन टू पावर माइनस सत्रह, ठीक है जी। अब देखो क्या हो जाएगा, बोलो सर ये पांच है, ये तीन से मल्टीप्लाई करो, तीन तिया नौ, ठीक है जी। देखो कितना हो जाएगा, नौ दूनी अठारह, एक सत्रह हो गया, और ये चौंतीस है तो माइनस का कितना हो जाएगा चौंतीस, ठीक है। आगे बोला गया six point six three into three, तो थ्री से मल्टीप्लाई करोगे तीन तिया नौ, अठारह एक नौ, अठारह और एक उन्नीस, ठीक है। डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा यहाँ पे पाँच सौ। अगर ये पाँच सौ है बेटा तो दो जीरो के ऊपर लेके जाओगे, दो जीरो माइनस के प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा nineteen point eight nine divided by क्या हो जाएगा फाइव। देखो कितना हो जाएगा, तीन तीन नौ, तीन छह अठारह, एक उन्नीस आ गया, डिवाइडेड बाई पांच, ठीक है। डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा पांच, इंटू में कितना आ जाएगा बेटा, इंटू में आपका आ जाएगा ten to power minus nineteen, और ten to power minus nineteen आ रहा है, तीन से तो बड़ा है तो चार से छोटा है, क्योंकि पांच चौक बीस होता है तो चार के आसपास जाएगा, चार के आसपास जाएगा तो ए ऑप्शन आप सभी का हो जाएगा, चार के आसपास जाएगा तो ए ऑप्शन आप सभी का हो जाएगा इस सवाल के अंदर। अगले सवाल में बोला गया है कि the maximum kinetic energy of the photo electron emitted from a surface when photons of the energy six electron volt fall on it four electron volt, ठीक है, the stopping potential. तो देखो अगर मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी आपको फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट दे रखी है तो आपको पता है काइनेटिक एनर्जी को ही क्या लिखते हो, ईवी नॉट की फॉर्म में लिखते हो, ई से ही गया तो कितना आ जाएगा, V naught is equal to four volt आप सभी का आ जाता है, फोर वोल्ट आप सभी का आ जाएगा।
यानी कि ऑप्शन नंबर क्या आ जाएगा बेटा, बी आप लोगों का बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल है, बोला गया the minimum energy required to remove an electron from the substance is called. तो क्या बोलते हैं उसको, वर्क फंक्शन तो बोलते हैं हम लोग, क्या बोल देते हैं, वर्क फंक्शन। तो देखो दूसरा जो है ये बहुत सिंपल थी केस बेस्ड स्टडी, अगर मैं सिंपल इसकी बात करूं बहुत सिंपल थी। अब आते हैं काम की बात करते हैं और चीजों को समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। आइए यहां पे अब आ गए कुछ सवाल आप सभी के सामने, इन सवालों को हम लोग करना है और ये हमारा क्या सेक्शन ई है और सेक्शन ई को आगे करते हुए हम लोगों को बढ़ना है, चीजों को समझने की कोशिश करनी है। तो देखो बोला है write two limitations of the Ohm's law, plot their IV characteristics. तो आईवी कैरेक्टरिस्टिक तो आप लोग निकाल दोगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दो लिमिटेशंस हैं, देखो आप लोगों को पता है non applicable for the unilateral networks की बात कर लेते हैं, दूसरा नॉन लीनियर ऑब्जेक्ट्स के लिए वैलिड नहीं है, और सबसे बड़ी आप लोगों ने पता ही है कि जैसे आप लोग डायोड वगैरह के ग्राफ निकालते हो तो उसके अंदर भी आप सभी को इसका आइडिया लग जाता है। अब सबसे जो इंपॉर्टेंट है वो न्यूमेरिकल की बात करते हैं। न्यूमेरिकल आप लोगों की देखो मेरा मेनली फोकस जो है ना बेटा वो सिर्फ ये है कि आप लोग न्यूमेरिकल्स को बहुत अच्छे से कर जाएं। सबसे पहले देखिए इसके अंदर क्या बोला गया, चलिए आइए सेकंड न्यूमेरिकल की जब बात करते हैं तो देखो बी बोला गया है कि heating element connected across a battery of 100 volt. तो बैटरी है, बैटरी यानी कि ई की बात कर रहा है तो 100 वोल्ट है, ठीक है जी। आगे बोला गया है having an internal resistance of 1 ohm. तो भैया इंटरनल रेजिस्टेंस की बात करते हैं, आर कितना दे रखा है, 1 ओम दे रखा है। आगे बोला कि drawn an initial current of, तो आई आपको दे रखा है, आई कितना दे रखा है बेटा, 10 एम्पियर दे रखा है। अब आपको बोला गया है कि रूम टेम्परेचर 20 डिग्री सेल्सियस है, यानी कि टेम्परेचर T1 आपको कितना दे रखा है, 20 डिग्री सेल्सियस दे रखा है, ओके है। आगे क्या बोला गया है कि what which settles after a few seconds at steady value. What is the power consumption by the battery itself after the steady temperature of 320 degree Celsius attained? यानी कि 320 डिग्री तुम लोग क्या कर रहे हो, यहां पे टेम्परेचर लेके जा रहे हो, तो T2 की वैल्यू क्या हो जाएगी, 320 डिग्री हो जाएगी सेल्सियस, ठीक है। अब सबसे पहले मुझे बताइए अब क्या क्या है, बोला गया कि the temperature coefficient of the ये, ये इतना है, तो आप जानते हो कि भैया R2 is equal to क्या हो जाएगा, बोला सर R1 और यहाँ पे हो जाएगा one plus alpha del T आप सभी का हो जाता है। अल्फा हमारा क्या होता है, टेम्परेचर कोफिशिएंट है, जिसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, three point seven into ten to power minus four है, डिग्री माइनस वन है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो सबसे पहले मुझे क्या निकालना पड़ेगा, आर निकालना पड़ेगा पहले वाला रेजिस्टेंस। तो आर वन कहाँ से निकलेगा, बोलो सर आप जानते हो E is equal to निकालना चाहते हो तो E is equal to क्या हो जाएगा, आई पहले वाले में आर वन प्लस में क्या हो जाएगा, इंटरनल रेजिस्टेंस। तो भैया यहां से देखो आई से डिवाइड कर दो और माइनस ये कर दो, तो ये क्या हो जाएगा, ई बाई आई माइनस में क्या हो जाएगा आर। तो सीधा सीधा बोलोगे ई, ई की वैल्यू क्या है, 100 है, डिवाइडेड बाई आई कितना है, 10 है, माइनस वन है, तो कितना आ जाएगा भैया, ये आ जाएगा दस और एक नाइन ओम।
कितना है भैया, नाइन ओम तेरा पहला वाला आ गया। अगर नाइन ओम पहले वाला आ गया तो अब करो सॉल्व इसको। नाइन ओम पहला वाला आ गया तो यहाँ पे are to निकाल लीजिए, R two is equal to कितना आ जाएगा, बोलो सर नाइन, ठीक है, one plus alpha three point seven into ten S to power minus four है इंटू में डेल, दोनों के बीच का डिफरेंस कितना है थ्री हंड्रेड है, तो इसको सॉल्व कर लीजिए। तो थ्री हंड्रेड को सॉल्व करोगे तो तीन सौ से करोगे तो देखो सात या इक्कीस, एक पॉइंट एक, नौ और एक दस, तो दस पॉइंट एक तो ये आ जाएगा, ठीक है, into ten power minus two आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ से वन पॉइंट इसको करोगे तो are to कितना आ जाएगा अप्रोक्सीमेटली, are to को अगर मैं सॉल्व करता हूँ कितना आ जाएगा, एक बार करो कैलकुलेट करता हूँ, एक बार मैं कैलकुलेट कर देता हूँ, अप्रोक्सीमेटली रफली लिख लो, लगभग लगभग दस ओम के आसपास आ जाएगा। कितना आ जाएगा, दस ओम के आसपास आ जाएगा। अब तुमसे पूछा गया पावर कंजम्पशन बताइए, तो आई स्क्वायर आर होता है, क्या होता है पावर कंजम्पशन की बात करते हैं तो क्या होता है, आई स्क्वायर आर है और आई स्क्वायर आर है तो सॉल्व कर दीजिए और निकाल दीजिए। क्या होता है पावर कंजम्पशन की बात अगर आप लोग करते हो तो ये हो जाएगा आई स्क्वायर आर। तो भैया आई हमारे पास करंट की वैल्यू कितनी दे रखी है हमने, करंट की वैल्यू कितनी है, थोड़ा सोच के बताओ करंट की वैल्यू कितनी है भैया इसके अंदर। हाँ भाई करंट की वैल्यू कितनी है, बोलो सर करंट को हमें देखना पड़ेगा, बस आई स्क्वायर आर है ना, तो देखो करंट कितना हो जाएगा, करंट है हमारे पास दस, ठीक है, और ईएमएफ है आर। देखो अब क्या करना पड़ेगा, आर प्लस आर कर लो ना, आई है, आई को लिख लो ना, क्या हो जाएगा, बोलो सर ये हो जाएगा E divided by R one plus small R और इंटू में आर, ठीक है, यही है। ई कितना हो जाएगा हंड्रेड है, डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, देखो अभी कब का पूछ रहा है ये, बाद वाला पूछ रहा है ना, तो बाद वाला है तो उसको are to कर दो, बाद वाला पूछ रहा है ना तो इसको क्या कर दो are to, और स्मॉल are यहां पे आ जाएगा, स्मॉल are बोला है ना इसने, क्या बोला है, what is the power consumption by the battery self after the steady temperature, यानी कि आफ्टर की बात है तो बाद वाला आएगा, ठीक है, कितना आ जाएगा दस और एक ग्यारह, इसका स्क्वायर इंटू वन कितना आ जाएगा वन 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 ग्यारह एक सौ इक्कीस, तो एक सौ इक्कीस से काटोगे लगभग लगभग कितना आ जाएगा हंड्रेड, एक सौ इक्कीस से करते हंड्रेड टाइम्स जाते हो तो बारह हजार पे जाएगा, दस हजार नहीं होगा, नौ से करते तो बारह नब्बे एक सौ आठ नहीं जाएगा, नौ बार भी, यानी कि लगभग अस्सी के आसपास जाएगा, यानी कि अप्रोक्सीमेटली बयासी पॉइंट सिक्स फोर के आसपास समझ लो आप लोग, ठीक है, ओके डन। अब आइए अगले सवाल की तरफ मूव ऑन करते हैं, और ये सवाल बहुत प्यारा था, आगे चलते हैं और जानने की कोशिश करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप लोग बोलोगे क्या है, देखो यहाँ पे आपको बोला गया कि using the Kirchhoff law obtain the equation of, uh, balanced state in Wheatstone bridge. तो व्हीटस्टोन ब्रिज के लिए निकालना है तो आप लोग इसको सॉल्व कर लीजिएगा, बहुत सिंपल सा है कि भैया आप लोग इसकी जो बैलेंसिंग कंडीशन है वो निकाल लोगे कि भैया P by Q is equal to R by S बोल दीजिए, या P by R is equal to Q by S है, तो इसको डायरेक्ट आप लोग निकाल लोगे। इसके अंदर आप लोगों को क्या करना है बेटा, सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे आपको आपको के के सी एल और के वी एल लगाना है, ठीक है जी, के सी एल और के वी एल आप सभी को लगाना है। जैसे आप लोग निकाल सकते हो पोटेंशियल के रिस्पेक्ट में, जैसे मान लो यहाँ से बोल दोगे कि I one current इधर जा रहा है, आई टू इधर जा रहा है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, तो उस तरीके से इसको सॉल्व कर लेना और इसकी बैलेंसिंग कंडीशन आप लोगों को निकाल लेनी है। दूसरा न्यूमेरिकल जो है ना ये इंपॉर्टेंट है, आइए इस न्यूमेरिकल को भी समझने की कोशिश करते हैं। पढ़ो सवाल में क्या दे रखा है, बोलो sir a wire of uniform, क्या दे रखा है, अ वायर जो है आपको दे रखा है यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शनल एरिया, ठीक है जी, आ जाओ चलो देख लेते हैं। अगर वायर की बात की गई है, चलो ठीक है, वायर की बात यहाँ पे की गई है, तो यहाँ पे देखो क्या बोला गया, uniformly cross sectional area and resistance of 12 ohm is bend into the shape of circle. अगर तुमने सर्कल की फॉर्म में बेंड किया है किसको, 12 ओम को, ठीक है, as show in the figure, ठीक है, 12 ओम को कर दिया है। अगर 12 ओम को किया है तो किस तरीके से होगा उसको भी हम लोग देख लेते हैं। और इसने बोला है कि show resistance of the 10 ohm is connected directly opposite ends, a battery of 8 volt is connected to A B and determine the current. अब देखो अगर आप लोग इसको थोड़ा सा देखोगे तो आप सभी को समझ में आएगा कि मैक्सिमम अगर मैं इसकी बात करता हूं तो इसका पोर्शन क्या है, सारा का सारा ऊपर की तरफ है। अगर ऊपर की तरफ है तो मैं एक काम कर सकता हूं ना, बोलो सर क्या, बोलो सर 4 का यहाँ पे दे देता हूं, 4 का यहाँ पे दे देता हूं, 4 ओम 4 ओम का 2 ओम का इधर दे देता हूं, 2 ओम का इधर दे देता हूं। किसी को प्रॉब्लम आएगी नहीं आएगी, क्योंकि बैलेंसिंग तो होगी ना यार। चार बटे दो, दो आएगा, चार बटे दो, दो, बैलेंसिंग कंडीशन है, बीच वाले में से नहीं जाएगा। अब बोला है करंट निकाल दो, करंट क्या हो जाएगा, करंट निकालना है किसमें से, एडी वाले आर्म के अंदर करंट कितना होगा वो तुम्हें निकालना है। तो सबसे पहले करंट निकाल लेते हैं और करंट से हम लोगों को पता लग जाएगा। सबसे पहले मुझे बताओ करंट क्या होगा। देखो करंट की अगर हम लोग बात करते हैं एडी वाले आर्म में, तो सबसे पहले एक बार मुझे बताओ, देखो बैलेंसिंग कंडीशन लो, अगर बैलेंसिंग कंडीशन है तो 10 से कोई करंट नहीं जाएगा, अगर ये बैलेंसिंग कंडीशन है, बोलो ठीक है। अगर मैं यहाँ पे वीएवी की बात करता हूं तो क्या होगा, सबसे पहले मुझे एक चीज समझाओ, थोड़ा सा मैं आप सभी से जानना चाहूंगा कि अगर इसको थोड़ा रिस्ट्रक्चर्ड करना चाहूंगा तो रिस्ट्रक्चर्ड करने के बाद में इस तरीके का कुछ ये बन जाएगा, रिस्ट्रक्चर्ड करने के बाद में कुछ इस तरीके का बन जाएगा, बोलो हाँ ना, रिस्ट्रक्चर्ड कर दिया है मैंने, रिस्ट्रक्चर्ड कर दिया, ठीक है। ये 4 ओम है, ये 4 ओम है, ये 3 ओम है, ये ती-, सॉरी ये 2 ओम है, ये 2 ओम है। अब मुझे आप चीज बताओ यहां से, ठीक है, बोलो राइट है, ये कितना आ जाएगा, बोलो सर 8 वोल्ट आपने यहाँ पे कर रखा है, ठीक है जी, मान लिए 8 वोल्ट आपका है, क्या है, 8 वोल्ट है, 8 वोल्ट, अरे यार 8 वोल्ट है, ठीक है। अगर ये 8 वोल्ट है तो देखो ये कितना हो जाएगा 8, ये कितना हो जाएगा 4, तो 4 गुणे में 8, 4 प्लस 8 कितना हो जाएगा बारह चौतालीस बारह, तो ये 4 तुम्हारा आ जाएगा। अगर ये 4 है तो आप जानते हो, बोलो सर क्या जानते हैं, बोलो सर अगर इसका मैं आर इक्विवेलेंट की बात करता हूं तो 4 आ जाएगा, अगर आर इक्विवेलेंट 4 है तो करंट कितना आ जाएगा, बोलो sir I is equal to एट बाई फोर सीधा सीधा कितना आ जाएगा, two ampere, two ampere current आएगा। यानी कि अगर मैं करंट की बात करूंगा टू एम्पियर करंट जाएगा। और सबसे बड़ी बात टू, टू एम्पियर करंट इसके अंदर आ रहा है, ठीक है। तो फिर क्या करें सर, टू एम्पियर करंट आ रहा है तो अब मुझसे पूछा क्या गया है, उसने बोला है देखो एट वोल्ट बैटरी है, determine the current flowing through the AD, यानी कि ए से डी की तरफ। तो ये एडी जो पार्ट है ना इधर वाला, इसके अंदर करंट कितना फ्लो कर रहा है इधर वाले पार्ट के अंदर, तो बस ठीक है दो एम्पियर तो करेगा, दो एम्पियर करेगा क्योंकि आठ है। इधर अगर बात करोगे पोटेंशियल तो सेम रहेगा ना भाई, पोटेंशियल आपका सेम रहता है, और पोटेंशियल अगर सेम है तो ऑब्वियसली बात है दो दूनी चार, चार से डिवाइड कर दो इसका आ जाएगा, और इधर कितना आएगा अब देखो खुद देखना तुम, टोटल कितना है हमारा दो आ रहा है, तो यहाँ पे देखो चार दूनी दो आ गया, और यहाँ पे देखो चार दूनी आठ, एक आ गया, ठीक है जी। तो इस तरीके से आप लोग इसको निकाल पाओगे। बहुत अच्छा सवाल था और आपने निकाल लिया है, क्योंकि देखो चार है, इधर वाले में आप करंट पोटेंशियल क्या रहेगा सेम रहेगा, और पोटेंशियल सेम रहता है तो ऑब्वियसली बात है इजीली आप, क्योंकि देखो आप जानते हो ना कि पोटेंशियल पैरेलल के अंदर जो वी है वो सेम रहेगा, ठीक है, क्योंकि घरों के अंदर भी हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, रेजिस्टेंस दो प्लस दो है तो ये कितना हो जाएगा आठ प्लस चार डिवाइडेड बाई दो है, सीधा सीधा है। अब यहाँ पे देखो क्या बोला गया कि बोला Kirchhoff law obtain the equation of balance, ये मैंने करा दिया है। What is the susceptive, देखो ये रहा सेंसिटिविटी, ये है what is the sensitivity of Wheatstone bridge can be increase, तो सेंसिटिविटी का है तो तुम लोग इसको कर लीजिएगा, इजीली है, सिंपल है। और ये मैंने आपको बैलेंसिंग कंडीशन के बारे में बता ही दिया है। आगे अगर हम लोग जाते हैं तो अब यहाँ पे देखो क्या बोला गया है, ये क्या बोला गया है, जनरेटर की बात की है, तो जनरेटर का डायग्राम आप लोग बना लीजिएगा, ठीक है। जनरेटर का डायग्राम है और तुम्हें सिंपली इसकी क्या करनी है, वैल्यूज को निकालना है। तो इसका ई क्या होता है उसकी बात करनी है। तो देखो आप जानते हो इसकी जो इक्वेशन आती है, फाइनल इक्वेशन आती है, वो क्या आ जाती है, E is equal to E naught sine omega T आप सभी का आता है, और ई नॉट की बात करते हो तो ये आ जाता है एन बी ए ओमेगा, ये तुम्हारा होता है। ये क्या होती है, तुम्हारी मैक्सिमम वैल्यू होती है। तो इसको आप लोग कर लीजिएगा। जनरेटर का पूरा का पूरा ये है, क्या है, जनरेटर के बारे में है, तो जनरेटर का डायग्राम बनाना है और उसको सॉल्व करना है बस। क्योंकि आप देखो सॉल्व भी कर सकते हो, आप जानते हो ना ई is equal to क्या होता है, माइनस का D phi by D T आप सभी का होता है, बोलो हाँ है ना, D phi by D T होता है। और फाई is equal to क्या होता है, बोलो sir E A cos theta आप सभी का होता है, ठीक है, ई ए कॉस थीटा। लेकिन अभी हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, मैग्नेटिक फील्ड की, तो इसको क्या करेंगे मैग्नेटिक फील्ड के अंदर कि फाई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, बी ए कॉस थीटा आप सभी का। थीटा की जगह आप लोग क्या ले सकते हो, बोलो phi is equal to B A cos omega T लोगे, इसको आप लोग डिफ्रेंशिएट कर दोगे, आपकी वैल्यू यही आ जाएगी। डिफ्रेंशिएट करने में नंबर ऑफ टर्न्स एन और ले लो इसके अंदर, minus N D phi by D T आप सभी की हो जाएगी, ठीक है जी, क्लियर है। वही पूरा पूरा एंगुलर वेलोसिटी और ये है, तो इसको पूरा सॉल्व करना है, आप सभी के सामने आ जाएगा, बहुत सिंपल सा है जो आपको मैंने बता दिया, ठीक है जी। यहां से आप लोग इसको कर पाओगे। तो E is equal to N B A cos omega T है, और जब इसको सॉल्व कर लोगे तो तुम्हारे सामने आ जाएगा। चलिए आइए, अगर मैं आगे चलता हूं तो आगे आपको क्या दे रखा है, ये दे रखा है with the help of diagram the principle of the change lower voltage. Transformer की बात है, ट्रांसफार्मर की बात है भैया, ठीक है। तो ये तुम्हारा क्या है, ट्रांसफार्मर तुम्हारे पास है और ट्रांसफार्मर को आपको करना है। तो मैं ट्रांसफार्मर के बारे में थोड़ा सा आपको बता देता हूं जिससे चीजें आपके लिए समझ में आ जाए।
देखो जैसे अगर मैं ट्रांसफार्मर की बात करता हूं तो आप लोग जानते हो ट्रांसफार्मर की स्ट्रक्चर किस तरीके से होता है। बोला सर ये स्ट्रक्चर इस तरीके से हम लोग ले सकते हैं। मैंने बोला किस तरीके से, इस तरीके से। देखो यार ये स्ट्रक्चर इस तरीके से ले सकते हैं, बिल्कुल ठीक है, मान लिया है मैंने, ठीक है, ठीक है, ठीक है भाई, ओके। यहां से आप लोग कर सकते हो, ठीक है भाई, ठीक है, डन। अब यहाँ पे आप लोग बोल सकते हो कि सर इसके अक्रॉस जो करंट है वो I one है, यहाँ पे वोल्टेज जो है वो we one है, नंबर ऑफ टर्न है एन वन है, यहाँ पे नंबर ऑफ टर्न्स है एन टू है, यहाँ पे आउटपुट वोल्टेज है वो we to है। क्या है बेटा, we to बोल दीजिए, ई टू बोल दीजिए, बात बराबर है, we to है, करंट कितना है आई टू है। याद रखिएगा इसके अंदर देखो, इसके अंदर क्या होता है कि अगर आप लोग स्टेप अप स्टेप डाउन कर रहे हो तो ऑब्वियसली बात है इसके अंदर जो आपका वोल्टेज है ना आउटपुट में, अगर तुम वोल्टेज को बढ़ाओगे तो करंट कम होगा, करंट को बढ़ाओगे तो वोल्टेज कम होने वाला है। तो ये दिमाग में आप सभी को रख लेना है, बहुत जरूरी है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, यहां से दो तीन फॉर्मूले आते हैं, उनको लिख लीजिए। तो रिजल्ट क्या आता है इसका, उन रिजल्ट्स को आप लोग निकाल लोगे आराम से। तो रिजल्ट आ जाएगा भैया V one by V two is equal to क्या हो जाता है, N one by N two है, is equal to हो जाता है I two by I one है। तो ये तुम्हारे पास आ गया। ये कब लगाते हैं तुम लोग, ये लगाया करो आइडियल कंडीशन में। आइडियल यानी कि जब तक आप लोगों को, कब तक की बात कर रहा हूँ, आइडियल कंडीशन की बात कर रहा हूँ, जब तक आप लोगों को नहीं बोला जाएगा किसके बारे में बेटा, आइडियल कंडीशन है, जब तक आपको नहीं बोला जाएगा कि भाई आपकी इफिशियंसी दे रखी है। अगर इफिशियंसी की बात आ जाती है तो यहाँ पे लिख लोगे eta percentage is equal to output power divided by कितना हो जाएगा भैया, इनपुट पावर, और इनटू में क्या हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट आप सभी का हो जाता है। इसी को आप लोग बोलते हो। तो ठीक है भाई, ये तुम लोग यहाँ पे निकाल लोगे। तो ये तुम्हारा है पूरा का पूरा इसका वैल्यू। तो ठीक है, और दूसरा क्या बोला, write and two sources of the energy losses which occur in actual transformer. तो दो लॉसेस आप देखो, लीकेज, लिंकेज का हो सकता है, ठीक है, फ्लक्स लॉसेस हो सकते हैं, उसके अलावा हैमिंग लॉसेस हो सकते हैं। अब यहाँ बोला एक step down transfer converter low, वो क्या है, a step up transfer convert low input voltage into a high voltage, does it law of conservation of energy. तो भाई वायलेट करता है ना, आपको पता होना चाहिए। देखो आपको पता होना चाहिए, बोलो सर क्या, देखो आपकी जो पावर होती है ना, अल्टीमेटली पावर हमेशा क्या रहेगी, इनपुट पावर जो होती है ना वो आउटपुट के बराबर ही रहती है, ठीक है जी। अब आपको याद रखना है क्या, अगर V1 I1 की बात कर रहे हो ना और ये V2 I2 है, तो इस केस में क्या होगा कि अगर तुम लोग इसको स्टेप अप कर रहे हो, स्टेप अप कर रहे हो तो ये ऑब्वियसली बात है करंट डाउन होगा, जिससे इनका जो मल्टीप्लिकेशन है वो हमेशा सेम आएगा, यानी कि कभी भी वायलेट नहीं करते हैं उनको, हमेशा सेम रहता है कंजर्वेशन पे, कंजर्वेशन पे आप लोगों का रहता है ये, ठीक है। आगे आइए ट्रांसफार्मर पे बेस्ड, सॉरी ट्रांसफार्मर के बाद में अब आपको दे रखा है आइए गैल, इसकी बात हम लोग अब यहाँ पे कर लेते हैं।
चलिए आइए देखो क्या बोल रखा है, जेंट रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप क्या है, telescope at an observatory as has an objective lens of focal length. भैया ऑब्जेक्टिव लेंस है उसकी फोकल लेंथ क्या दे रखी है, लिखते जाओ डेटा। लास्ट सवाल है ये, डेटा हम लोग लिखते जाते हैं, आंसर क्या कहता है। देखो ये तुम्हें क्या दे रखा है, बोला सर एफ नौ एफ फोकल लेंथ किसकी बात है, ऑब्जेक्टिव फोकल लेंथ की बात है, कितना दे रखा है बेटा, ये तुम्हें दे रखा है पंद्रह मीटर का, ठीक है। आगे बोल रखा है if an eyepiece of the focal length, अगर आईपीस की बात कर रहे हो तो एफ ई कितना दे रखा है बेटा, ये तुम्हें दे रखा है वन पॉइंट सेंटीमीटर, ठीक है। अब बोला use what is the angular magnification of the telescope normal adjustment. भैया नॉर्मल एडजस्टमेंट की बात है, नॉर्मल एडजस्टमेंट का मतलब ये होता है कि सर जब तुम्हारी आंखों को कोई दिक्कत ना हो देखने में, तो ये नॉर्मल एडजस्टमेंट की बात है, ठीक है जी। तो नॉर्मल एडजस्टमेंट की बात हम लोग कर लेते हैं, ठीक है। नॉर्मल एडजस्टमेंट की बात अगर हम लोग यहाँ पे करते हैं तो क्या आ जाएगा, बोले सर ये सीधा सीधा डिवाइड कर दो, क्या हो जाएगा, बोले sir M is equal to F naught divided by F E, यहाँ से कितना आ जाएगा पंद्रह divided by one into ten to power minus two, सीधा सीधा आ जाएगा पंद्रह सौ, यानी कि मैग्नीफाइंग कितना कर रहा है, पंद्रह सौ मैग्नीफाइंग कर रहा है। आगे बोला गया कि if the telescope is used to view the moon, what is the diameter of the image of the moon formed by the objective lens, the diameter of moon इतना है एंड पूरा ये तो कितना आ जाएगा, सॉल्व कर लो इसको फटाफट से। तो इसको जब तुम सॉल्व करोगे तो आपको पता होना चाहिए कि अगर मैं यहाँ पे निकालना चाहता हूँ एंगल, अल्फाज की बात करता हूँ तो मेरे को दो निकालना पड़ेगा, एक तो है angle subtended by the moon निकालना पड़ेगा ऑब्जेक्टिव लेंस पे, और एक हमें देखना है कि मून की इमेज का क्या होगा। तो यहां पे आप लोग देखोगे दो आपकी इक्वेशंस निकलेंगी, दोनों इक्वेशंस को सॉल्व कर लोगे। जैसे एंगल सस्पेंडेड बाई की बात करोगे आ, आई के उसके ऊपर ऑब्जेक्टिव लेंस के ऊपर किसके द्वारा, मून के द्वारा, तो वो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा 3.48 इंटू में ten to power six divided by कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा तुम्हारा लूनार का 3.8 point eight into ten to power eight, और ये किसके बराबर होगा, बोले सर ये बराबर होगा डी बाई फिफ्टीन के, किसके हो जाएगा डी बाई फिफ्टीन के आप लोगों का हो जाएगा डी बाई फिफ्टीन। बोलो सर डी बाई फिफ्टीन कहाँ से आ गया, बोलो सर इमेज जो मैंने मानी है वो डी मान ली है और इसकी एफ नॉट जो है वो कितना है, फोकल लेंथ जो है वो पंद्रह है। अगर आपको दिख रहा हो तो फोकल लेंथ कितनी है, पंद्रह है। तो अब इसको सॉल्व कर लीजिए, डी की वैल्यू आपके सामने आ जाएगी। तो डी इज इक्वल टू कितना आ जाएगा, बोलो सर ये हो जाएगा तीन पॉइंट चार आठ into ten to power six divided by कितना आ जाएगा तीन eight into ten to power eight into में कितना हो जाएगा पंद्रह, ठीक है भाई। तो इसको देख लो पंद्रह है, टेन टू पावर टू है, माइनस ऊपर जाएगा, तो सॉल्व कर लीजिए, अप्रोक्सीमेटली कितनी आएगी, जीरो पॉइंट वन थ्री सेवन के आसपास आने वाली है, zero point one three seven metre. तो ये तुम्हारा आंसर हो गया इस वाले सवाल का, जीरो पॉइंट वन थ्री सेवन। आइए आगे चलते हैं। आगे बोला गया ये कंपाउंड माइक्रोस्कोप की बात की है। यार देखो कंपाउंड माइक्रोस्कोप की जब भी बात की जाती है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मैं कंपाउंड माइक्रोस्कोप की बात करता हूं, बोला सर देखो Compound microscope consist of an objective lens of focal length. देखो ऑब्जेक्टिव लेंस की बात की तो मैं यहाँ पे लिखता जाता हूँ, यहाँ पे कंसिस्टिंग फोकल लेंथ कितनी है भैया, ऑब्जेक्टिव फोकल लेंथ कितनी दे रखी है, ये हमें दे रखी है टू सेंटीमीटर। किसकी है फोकल लेंथ ऑब्जेक्टिव लेंस की, टू सेंटीमीटर, ठीक है। तो टू सेंटीमीटर। एफ ई कितना दे रखा है वो भी देख लेते हैं। एफ ई आपको दे रखा है eyepiece of the focal length six point two five, तो ये आ जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। आगे क्या दे रखा है, आगे बोला गया है separated by the distance of fifteen centimetre, तो डिस्टेंस कितनी है भैया, फिफ्टीन सेंटीमीटर की डिस्टेंस है, ठीक है। आगे बोला गया है how far of from the object should an object be placed in order to obtain final image at the least distance of the vision and final जो है ना माइक्रो ईच केस इनफाइनाइट। तो भाई दोनों केसेस की बात की है, देखो दोनों केसेस हैं, आपको इनके फॉर्मूले मैंने सिखा रखे हैं। एक तो है जब आपकी इमेज कहाँ बन रही है डी के ऊपर, आपकी इमेज कहाँ बन रही है इन्फिनिटी के ऊपर। तो यहाँ से आप लोग पहले वाले में लगा लो, क्या हो जाएगा, बोले सर we not के फॉर्म में लिख लीजिए, क्या आ जाएगा भैया V naught by one upon U E आप लोग लिखोगे, यू ई आप लोग लिखते हो, देखो V naught by U naught, हाँ सॉरी सॉरी ये भी लिख सकते हो ना, मोड के अंदर भी लिख सकते हो, तो V naught by U naught, तो वन प्लस में डी अपॉन में एफ ई आपका हो जाएगा। ये तो ये वाला फॉर्मूला है, इसके अंदर रख लीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। अगर दूसरे वाले में बात करते हो इन्फिनिटी के केस में, तो डी अपॉन एफ ई आप सभी का आ जाता है। क्या आ जाता है इन्फिनिटी के केस में आप लोग क्या लिखोगे, डी अपॉन एफ ई। तो इसके अंदर वैल्यूज को रख के सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है बेटा। We not upon में you not D upon में एफ ई, बस ये सॉल्व कर लेना, ठीक है जी, ओके है, ठीक है। We not और you not निकाल के आप लोग सॉल्व कर लीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे यू ई है उसको भी निकाल सकते हो, वो क्या होती है ट्यूब लेंथ के रिस्पेक्ट में होती है। I hope कि आपको समझ में आ गया, दोनों मैंने बता दिया। इसको आप लोग बोल सकते हो नॉर्मल एडजस्टमेंट के केस में भी आप लोग इसको निकाल सकते हो। तो इस तरीके से हमने पूरा का पूरा है उसको देख लिया। आप चाहो तो मैं चलो इसको सॉल्व भी कर देता हूँ, अन्यथा फिर आपको लगेगा कि गजेंद्र सर ने तो छोड़ दिया, कैसे करेंगे हम लोग इसको। भाई बहुत सारे बच्चों को लग सकता है, तो इसलिए हम लोग करते हैं, चलो देख लेते हैं और देख के समझने की कोशिश करते हुए आगे बढ़ते हैं। चलिए भाई आ जाइए। तो सबसे पहले देखिए मैं पहला केस ही उठा लेता हूँ। देखो आपको पता है अगर मुझे यहाँ पे देखना है तो मैं क्या करूंगा, देखो सबसे पहले देखो मैग्निफिकेशन की बात करनी है, उससे पहले देखो एक काम करो, मैंने बोला सर क्या, देखो यार आप जानते हो one upon F E is equal to क्या होता है one upon V E minus में क्या होता है वन अपॉन यू ई, बोलो हाँ है ना। अब तुम क्या कर रहे हो यहाँ पे, बोलो सर यहाँ पे मुझे वन अपॉन यू ई की वैल्यू निकालनी है, तो one upon U E is equal to क्या हो जाएगा one upon V E minus one upon F E, बोलो ठीक है जी। अब यहाँ पे देखो one upon V E, V E यानी कि आई पीस के लिए जो आपकी फाइनल इमेज बन रही है कहाँ बन रही है पच्चीस के ऊपर, तो माइनस पच्चीस के ऊपर बनेगी, क्यों पच्चीस सेंटीमीटर ही तो होती है, और माइनस की ये आएगा कितना आ जाएगा माइनस, और एफ ई है वो कितना है one upon six, one upon minus का सिक्स पॉइंट टू फाइव, ये तुम्हारे सामने। जब इसको सिक्स पॉइंट टू फाइव है इसको सॉल्व करोगे, और ये तो ऑलरेडी माइनस का ही है ना, माइनस का ही है सिक्स पॉइंट टू फाइव, अब इसको सॉल्व करोगे कितना आ जाएगा छः चार पच्चीस ही ले लो एलसीएम, माइनस एक आ जाएगा, माइनस का कितना आ जाएगा छह दूनी बारह पॉइंट पाँच चार माइनस पाँच बेटे, माइनस कितना आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस होगा, कितना होगा देखो माइनस है माइनस, एक काम करो देखो एफ ही है ना, माइनस ले लो, माइनस ही आएगा यार, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये प्लस में जाएगा। और यहाँ पे देखो कितना आएगा, एक मिनट रुको, देखो एक मिनट रुको, गड़बड़ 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 हो रही है, गड़बड़ हो रही है। देखो यहाँ से कितना हो जाएगा, माइनस का एक बटे पच्चीस, ठीक है। और क्या है, माइनस का एफ ई आपका आएगा, तो माइनस के अगर मैं एफ ई की बात करता हूँ, माइनस का कितना आ जाएगा एफ ई, यानी कि one upon six point two five है, ठीक है, ओके है। तो करिए सॉल्व, ये कितना आ जाएगा नीचे पच्चीस आ जाएगा, माइनस एक माइनस चार हो जाएगा, माइनस का पाँच बटे पच्चीस आ जाएगा, पाँच से काटोगे माइनस का एक बटे पाँच आ जाएगा, तो ठीक है माइनस का एक बटे पाँच। तो यू ई कितना आ गया, माइनस का पाँच सेंटीमीटर, ये यू ही है, यू ई माइनस का पाँच सेंटीमीटर है। एफ ई तेरे पास है, एफ ई तेरे पास है, और अब आपको सॉल्व करना पड़ेगा। बोलो सर इसको सॉल्व कर लीजिए, बोलो कैसे करोगे सॉल्व आप, one upon U naught is equal to one upon V naught minus F naught है, तो भाई मेरे कैसे निकाल सकते हो, बोलो we not कैसे निकाल सकते हो, थोड़ा सोचिए बताओ। बोलो सर फाइनल इमेज की रिस्पेक्ट में आप लोग इसको निकाल सकते हो। देखो मेरे को एक चीज सिंपली मैं आप सभी से पूछना चाहूंगा मेरे भाई, देखो आप जानते हो फाइनल इमेज है वो ऑब्जेक्टिव लेंस है, उससे 10 सेंटीमीटर की दूरी के ऊपर बनेगी और आई पीस की तरफ बनेगी। क्यों ऐसा क्यों बोल रहे हो, उसके पीछे का रीजन देखो, आओ यहाँ पे देखो क्या बोला गया है, सेपरेटेड बाय डिस्टेंस 15 सेंटीमीटर, यानी कि उसने बोला है कि आप लोगों ने इन दोनों को सेपरेट किया हुआ है 15 डिस्टेंस पे, 15, 15 पे क्या क्या है डिस्टेंस, यार देखो खुद सोचना, एक तुम्हारा क्या ऑब्जेक्टिव लेंस है, एक आई है, इन दोनों को तुमने क्या, अरे बड़ा छोटा बना दिया, ये छोटा है ये बड़ा है, इन दोनों के बीच की दूरी उसने क्या बोली है 15 सेंटीमीटर। अगर ये 15 सेंटीमीटर है, माइनस पांच यहाँ यूज हो गई है, तो ऑब्वियसली बात है 10, तो इमेज कहाँ बन रही होगी, we not कहीं यहाँ 10 पे बन रही होगी, ऑब्वियसली बात है। अगर 10 पे बन रही है तो तेरे पास एफ नॉट भी है, तेरे पास we not भी है, तेरे को you not निकालना है। तो वन अपॉन you not क्या हो जाता है, one upon U naught is equal to क्या हो जाएगा, one upon U naught is equal to one upon V naught minus में वन अपॉन एफ नॉट. ये तो प्लस में ही आएगा तो वन अपॉन टेन आ जाएगा। माइनस की बात करोगे तो फोकल लेंथ है, तो ये किस में आएगी, बोलो सर फोकल लेंथ है, ये भी माइनस में आएगी, कितनी आएगी वन अपॉन टू, तो वन अपॉन टू है तो कितना आ जाएगा, बोलो दस ले लो, एक माइनस का क्या हो जाएगा पांच, तो माइनस का चार बटे दस, माइनस के चार बटे दस आ रहा है, और माइनस का चार बटे दस को क्या बोल दोगे, U naught is equal to दस माइनस का चार, तो माइनस का two point two five, two point two five centimetre, बस ठीक है, माइनस का two point two five centimetre है तो रख दो, ये आपका क्या हो जाएगा we not, we not कितना है दस है, ये मोड़ ले लो टू पॉइंट टू फाइव आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा one plus D twenty five divided by कितना आ जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव, सिक्स पॉइंट टू फाइव तो कितनी बार जाएगा, ये जाएगा तुम्हारे पास चार बार, पाँच हो गया, ये कितना जाएगा चार बार, तो चार इंटू पाँच कितना आ जाएगा, बीस आपका मैग्निफिकेशन आ जाएगा। यानी कि मैग्निफिकेशन कितना आया इस केस में, बीस आपका मैग्निफिकेशन आ गया है। बाकी दूसरे वाले में भी आप लोग कर लो, अब तो सेम है, सारी वैल्यूज आ गई है। तो m is equal to कितना हो जाएगा, वही दस divided by two point two five into twenty five divided by कितना हो जाएगा, डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा सिक्स पॉइंट टू फाइव। तो भैया यहाँ से काटोगे चार बार, चार से काटोगे चालीस, चालीस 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 बटे दो पॉइंट दो पाँच है, पॉइंट हटाओगे दो जीरो गई, तो कितने से काट सकते हो, पच्चीस से काटोगे, पच्चीस से कम पच्चीस और पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस से कम डेढ़ सौ, पच्चीस से काटोगे पच्चीस से कम पच्चीस, आठ और एक नौ, नौ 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 नौ, और किससे काट सकते हो एक सौ साठ बटे नौ, तो काट सकते हो क्या एक सौ साठ बटे नौ को, कितना जा सकता है एक सौ साठ बटे नौ में, तो नौ दूनी अठारह, बीस से कम जाएगा, नौ दूनी अट्ठारह, देखो एक बार, एक बार रुको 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 रुको, देखो ये तो तुम्हें समझ में आ गया होगा, इसको एक बार देखते हैं, रुको, मैग्निफिकेशन की बात है। यहाँ पे बोला गया है देखो m is equal to V naught by U naught D by F E. यहाँ पे देखो कुछ और थोड़ी दे रखा है इसमें, क्या बोला गया, what is the magnification power of the microscope in each case, each case की बात है, इन्फिनिटी की बात है, और यहाँ पे हम लोग इसको सॉल्व कर चुके हैं। तो अप्रोक्सीमेटली बेटा ये तुम्हारा आ जाएगा तेरह पॉइंट पाँच के आसपास है, एक बार सॉल्व कर लेना, ठीक है, इसको सॉल्व कर लेना क्योंकि काफी टाइम हो गया है, तो एक बार इसको सॉल्व कर लेना, ठीक है, सॉल्व कर लेना, आपको, आपको ही मैंने टास्क दिया है, ठीक है, एक बार सॉल्व कर लेना, ठीक है जी। एक तो कर सकते हो आई थिंक, इसके अलावा तो मैंने सारी चीजें आपको करा दी हैं। ओके बेटा जी, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों को, आप हमारे साथ जुड़ना है, अपनी प्रिपरेशन को जबरदस्त तरीके से करना है, तो आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हो। ऊपर दिया गया कोड है, इसको अप्लाई करके हमारे जो लेटेस्ट बैचेज हैं उसके अंदर एनरोल कर सकते हो, क्योंकि देखो आप सभी को पता है तैयारी जबरदस्त तरीके से करनी पड़ेगी जब भी जाके सिलेक्शन होता है बेटा, ऐसे सिलेक्शन नहीं होता है, ठीक है जी। So thank you and bye bye to all. इसके अलावा आप लोग चाहो तो हमारे साथ हमारे बैचेस के अंदर जुड़ सकते हो। कैसे जुड़ना है तो उसके लिए मैं सिंपल आपको बोलना चाहूंगा, आपको क्या करना है, अड्डा 24/7 पे जाना है। अड्डा 24/7 पे जाने के बाद में पहले लिंक पे क्लिक करना है, इसके बाद में आपको ऑल कोर्सेज पे जाना है, ऑल कोर्सेज के बाद में यूजी एंड पीजी पे आना है। यहाँ पे आओगे यूजी के ऊपर और देखिए साइंस कॉमर्स आर्ट्स जिस भी स्ट्रीम में जाना चाहते हो जा सकते हो, और अगर क्लास ट्वेल्थ के बैचेस चाहिए तो आप लोग क्लास ट्वेल्थ स्पेसिफिक भी जा सकते हो। देखो यार यहाँ पे सारे के सारे लेटेस्ट बैचेस हैं आपके, जैसे साइंस का चाहिए तो ये रहा साइंस का बैच है, तो आप लोग इसके अंदर एनरोल कर सकते हो। बाई नाउ पे जाना है और यहाँ पे एंटर करना है वाई फोर एट फाइव, जिसमें आपको सी यू टी की प्रिपरेशन भी कराई जाएगी। तो ये आपका है कितने का, लगभग 6000 को आप सभी को पड़ने वाला है। So thank you and bye bye to all, God bless you. Comment section के अंदर जरूर बताइएगा कैसा लगा आप सभी को ये देखने के बाद में। Thank you and bye bye to all, God bless you.